हलो बच्चु कैसे हैं आप आप अच्छे होंगी आपने पेपर बहुत अच्छा किया होगा चलिए तो हम दंगल नाइन जो है उसके फिजिक्स पेपर को हम सॉलिशन यहां पर करने जा रहे है तो फिर्स्ट क्योशन है तो आइट जो इस पेरिकल गाउशियन सर्फिस एंड सार्ज डिस्टिबिशन वेन गाउशियन सर्फिस यहां पर देखो विटा यह जो है फ्लक्स ओफ ए एलेक्रिक फिल्ट तूगाउशियन सर्फिस इन एलेक्रिक फिल्ट विल बी दू तो हम केवल यह चार्ज और यह चार्ज लेते ठीक लेके लेक्रिक फिल्ट तो तीनो चार्ज की वजह से होगा तो अपना अंसर जो होगा तो क्रेक्ट हो जाएगा और अंसर क्रेक्ट हो जाएगा क्यू वन और अनृट ट्री और माइनस क्यू और बीνस क्यू तो तीनो चार्ज की कीओए लिपात हो जार लोग यहां पर दो आप यहां पर यह जोड हैग तो आप जूआ ता जोड़ की बात कि पुझे तो तीनो चार्ज में आटा खाद सरह ho दिगा थे लिल्यक्रिक फिल्ट की भात Всеन » ча बचा म sebenиях का संदी नेएक्सट justice second number question पर चलते हैं, question number second क्या क्या रहा है, electric field is in a system is given by, e vector is equal to kya है, x square i kf, ठीके, where x is in meter and is in newton per kilogram, a dipole, p vector is equal to kya हो गया, 2j climb into meter, is placed in field, then potential energy, u is equal to kya होता है, minus p e cos theta नहीं होता है, क्या, यहां पर देखो, e vector और a, p vector दोनों की बीच का angle क्या है, theta 90 degree है, इसका मतलब u की value क्या रहेगी, 0 रहेगी, ठीके, तो, u potential energy 0 हो जाएगी, ऐसा answer अपना, second answer correct है, ठीके, चलो, next, question number 3, पर अपन चलते है, question number 3, क्या कह रहा है, charge given to any conductor reside on its outer surface, charge जो है वो conductor की surface पर क्यों रहता है, क्योंकि वो अपनी potential energy को minimize करके, stable form में रहना चलता है, तो, the free charge tends to, be in its minimum potential energy state, ठीके, तो, इसके according अपना answer, जो है, वो कौन सा correct हो जाएगा, ठीके, तो, अपना answer रहेगा, first, next, अपन चलते हैं, question number 4, पर अपन चलते है, question number 4, वो अच्छा question और conceptual question है, देखने में ऐसे लगता है, डरा होना सा question है, लेकिन है, बिल्बुल simple and logical question, the capacity of capacitor of plate area, देखू, यह plate है, इसका area है, a1, और इसका area है, a2, और इन दोनों के बीच की distance जो है, separation जो है, वो क्या है, डी है, generally अगर इन दोनों का area सेम होता है, तो c is equal to क्या होता है, epsilon note a by d हो जाता है, लेकिन दो unequal area की जब plate से capacitor बनाया जाता है, तो हम common जो area रहेगा, वो लेंगे, तो common area, यह इतना area दोनों के अंदर आ रहा है, तो यह area किसके equal हो जाएगा, a1 के, तो c is equal to क्या हो जाएगा, epsilon note into common area a1 by d, तो इसके according अपना answer कोण से correct रहेगा, first answer correct हो जाएगा, ठीके, तो इसके according अपन, first answer दे देंगे, next is, क्योंसे number 5 पे अपन चलते हैं, क्योंसे number 5 क्या कह रहा है, देखो, 5 capacitor, each of capacitance value C are connected as shown in figure, the ratio of capacity, capacitance between P and R, यह P है और यह R है, ठीक है, तो यह P point अपन ले लेते हैं यहाँ पे, और यह point ले लेते हैं, R point, यह दोनों series में है, तो series में है, तो cc, दो series में है, तो यह क्या हो जाएगा, c by 2, और इधर क्या है, तीन series में है, तो इनका क्या हो जाएगा, c by 3, ठीक है, यह दोनों क्या है, पेरलल में है, तो C P R is equal to क्या हो जाएगा C Y 2 plus C Y 3 is equal to 5 A C Y 6 हो जाएगा 5 A C Y 6 अब उसके बाद में the capacitance between P and Q P और Q के बीच में अगर अपन देखें तो ये P माल लो और ये माल लो Q ये एक capacitor है तो C और इसके बाद में ये 4 capacitor series में है तो C Y 4 हो जाएगा ये दोनों parallel में हैं इसका मतलब C P Q is equal to क्या हो जाएगा C plus C Y 4 हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा 5 C Y 4 अब अपने को ratio क्या चाहिए C P R upon में C P Q is equal to क्या हो जाएगा 5 C Y 6 upon में 5 C Y 4 तो देखो यहां से ये 2 से cancel हो जाएगा ये 2 हो जाएगा ये 3 हो गया ठीके ये 5 C से 5 C गया ये 2 उपर आ जाएगा 2 by 3 हो जाएगा तो इसके अकोर्डिंग अपना अंसर कौन सा 3rd answer correct हो जाएगा 2 by 3 ठीके चलो next question number 6 पे चलता है पर बच्चे question number 6 क्या कह रहा है in following figure the reading of ideal voltmeter is 0 देखो इसकी reading क्या है जीरो है और ideal voltmeter जो होता है उसके अंदर current जो है वो जीरो होगा ideal voltmeter से कोई current पास ही नहीं हो रहा है ठीक है तो इस condition में अगर आपन देखें ideal voltmeter का effective resistance होता है वो infinite होता है तो यहां पर अगर आपन देखें तो इसमें मानलो current है IE IE is equal to क्या हो जाएगा total यह जो voltage है वो क्या हो जाएगा 2E upon minute resistance R plus R1 plus R2 नहीं हो जाएगा क्या ठीक है very good अब देखो यहां पर जो potential है V वो V is equal to क्या हो जाएगा E minus IE into R नहीं हो जाएगा क्या R1 हाँ तो बच्चो देखो voltmeter की जो reading है वो क्या हो जाएगी 0 तो E minus R1 की value 0 है इसका मतलब E is equal to क्या हो जाएगा IE into R1 तो E is equal to यहां पर क्या हो जाएगा E upon में R1 हो जाएगा ठीक है तो यहां से अगर अपन इस equation को और इस equation को compare करें तो E upon में R1 is equal to 2E by R plus R1 plus R2 हो जाएगा E से E क्या हो जाएगा cancel ही इदर आजाएगा R plus R1 plus R2 is equal to क्या हो जाएगा 2 R1 हो जाएगा इस term को इदर ले जाओ तो R is equal to क्या हो जाएगा 2 R2 minus R1 minus R2 तो यह R1 एक plus का बचेगा minus R2 तो R is equal to R1 minus R2 हो जाएगा तो यह अपना इसके according अपना answer कौन से correct करेंगा जाएगा जाएगा ठीक है next number seven पे अपन चलते हैं देखो पिटा क्योसर number seven क्या कह रहा है if we heat produce in four ohm is h then in six ohm it is heat की value six ohm में कितना होगा देखा जाएगे तो यह और यह जो नो जो है वो क्या है एक दूसरे के parallel में connected है और इनके साथ जो बैटरी है वो कितनी है 10 volt की है तो इन दोनों पर voltage V जो रहेगा वो 10 volt रहेगा और constant रहेगा दोनों पर same रहेगा ठीक है तो h is equal to क्या होता है V square upon में आर महीं होता है क्या rate of heat production जो रहेगा वो क्या रहेगा V square upon में आर तो यहां से देखा जाए तो 4 h जो है वो क्या हो जाएगी 10 square upon में आर की value कितनी है 4 very good और इसके उपर h देख है वो कितनी हो जाएगी 10 square by 6 ठीक है इसको आप क्या लिखेंगे 10 square by 2 into 3 into 2 और उपर भी आप 2 से multiply कर दो ठीक है तो यह क्या हो गया 2 into 2 4 तो 2 into 10 square by 4 into 3 हो जाएगा इसको 10 square by 4 को क्या लिख सकते है h तो h days is equal to क्या हो जाएगा 2 h by 3 नहीं हो जाएगा क्या तो इसके according अपना answer जो रहेगा वो second answer correct हो जाएगा ठीक है बीटा नेक्स्टी क्योसर नमबर 7 पर 8 पर चलते है अपन क्योसर नमबर 8 क्या कह रहा है a beam of electron moving in positive jkf तो V vector is equal to kya है V into jkf हो गया ठीक है यूनिफर्म एलेक्ट्रिक फिल्ट एंड माग्नेटिक फिल्ट इस रीजन देन फिल्ट भी एंड एर डिरेक्टेड रेस्पेक्टिवली देखो एक चीज हो सकती है अगर मैं बात करूं डिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है इसका मतलब velocity के perpendicular direction में कोई भी force नहीं लगा है बात समझ में आई तो या तो magnetic field और electric field दोनों electric field की direction में होने चाहिए ताकि वो deflected नहीं हो तो y x के along दोनों तो नहीं दे रखें लेकिन अगर आपन बात करें magnetic force की fm वैक्टर इस इक्वल टू क्या होता है qv वैक्टर नहीं होता है क्या सही बात है तो यहां पर देखो यह qv magnitude हो गया और इसकी जे क्रॉस के केप मान लेते हैं मान लो magnetic field जे के अलोंग है तो जे क्रोस के की direction क्या आजाएगी आई आजाएगी लेकिन यहां चार्ज माइनस होने की वज़े से माइनस आई के अलोंग ही force लगेगा fm वैक्टर माइनस आई के अलोंग ठीके अब देखो इलेक्ट्रिक फिल्ड की वज़े से qe वैक्टर फोर्स लगेगा f e वैक्टर इक्टर इक्वल टो ठीके तो यह जो फोर्स है वो इसके अपोजिट डिरेक्शन में लगना चाहिए ना अपोजिट डिरेक्शन में लगेगा तब इ listen, i cape चीए आई के यह लोंग और अप जिए लेक्ट्रों नेगेटीव ए एलेक्ट्रों जो है वह क्या है विटा negative है तो यह से हम यह कह सकते है कि q is negative, negative होगा, तो f e जो रहेगा, वो क्या रहेगा, opposite to e vector, ठीके, तो अपने को force किदर, positive x x के यलोंग चाहिए न, positive x x के यलोंग चाहिए, तो positive x x के यलोंग कब रहेगा, जब e किदर रहेगा, negative x की तरब, कभी ये force किदर रहेगा, positive x, x के यलोंग रहेगा, तो e किदर रहना है चाहिए, minus x के यलोंग, तो इसके according अपना answer कोंड से हो जाएगा, second answer correct हो जाएगा, ठीके, इसके बाद में अपने बात करेंगे, next question की, question number 9, question number 9 क्या कह रहे है, देखो, question number 9, an electron charge q is equal to कितना है, 1.6 into 10s to power minus 19 Coulomb, moving in a circle of radius, इस circle में चल रहा है, इसकी radius r आपको given है, ठीके, एक ये frequency f की value कितनी दे रहे है, 6.8 into 10s to power 15 revolution per second, ठीके, तो ये frequency हो गई, तो यहाँ से अगर अपने देखें, चकर पर second, ठीके, तो i is equal to क्या होता है बेटा, q upon में t होता है, 1 by t को आप क्या लिख सकते हैं, q into f, 1 by f, t को क्या लिख सकते हैं, q into f हो जाएगा, q की value 1.6 into 10s to power minus 19 into f की value क्या है, 6.8 into 10s to power 15, तो इसको अगर आपने देखेंगे, तो i की value कितनी हो जाएगी, 1.6 into 6.8 into 10s to power minus 4, इसको अगर आपने देखेंगे, तो लगवग अपना answer को रहेगा, थर्ड answer अपना correct हो जाएगा, ठीके, 6.8 को 1.6 से multiply करेंगे, 10.88 आएगा, जिसको आपने 11, लगवग लगवग रख सकते हैं, तो 10s to power minus 4 है, तो इसको 1.1 into 10s to power minus 3 लेख सकते हैं, तो i की value कितनी हो जाएगी, 1.1 into 10s to power minus 3 ampere हो जाएगा, तो इसके according अपना answer, थर्ड answer correct हो जाएगा, ठीके पीटा, next question number 10 पे चलते हैं, question number 10 क्या कह रहा है, इवाइब्रेशनल मेगनेटो मिटर, इवाइब्रेशनल मेगनेटो मिटर, इवाइब्रेशनल मेगनेटो मिटर, वो तो कितना हो जाएगा, एक का आई है, तो 2i, और देखो, ये नॉर्थ पोल है, और ये क्या है, साउथ पोल है, ये क्या है, नॉर्थ पोल है, तो इसकी वज़े से, साउथ टू नॉर्थ, ऐसे m हो जाएगा, और इसकी वज़े से, ऐसे m हो जाएगा, इन दोनों का resultant क्या जाएगा root 2m नहीं हो जाएगा क्या m net की value क्या रखेंगे आफे root 2 into m तो पहले जो t होगा वो क्या हो जाएगा t1 is equal to 2 pi root of i net upon m net into dh ठीक है तो t1 is equal to 2 pi root of 2i upon me root 2m into bh हो जाएगा ठीक है बेटा तो यहां से देखो t1 की value क्या दे रहिए 2 की power 5 by 4 is equal to 2 pi root i by m into bh ठीक है यह root 2 से root 2 cancel हो जाएगा तो into root 2 और root 2 देखो नए condition में क्या कह रहा है one of the magnet is removed एक ही magnet बचेगी उस condition में t2 क्या हो जाएगा 2 pi root of i upon me m into bh हो जाएगा इसको आप t2 रखोगे तो देखो यह 2 की power 5 by 4 is equal to इसको आप t2 रख सकते हो नए यहां से तो यह क्या हो जाएगा into 2 की power 1 by 2 into 1 by 2 1 by 4 तो t2 is equal to क्या हो जाएगा 2 की power 5 by 4 upon me 2 की power 1 by 4 तो क्या हो जाएगा 2 की power 5 by 4 minus 1 by 4 is equal to 4 by 4 मतलब क्या आ गया टी टू जो होगा वो 2 second आ जाएगा तो इसके according अपना answer कोण सा correct हो जाएगा जाएगा थर्ड आंसर correct हो जाएगा ठीके हाँ तो बच्चो next question number 11 हम देखते हैं question number 11 क्या कह रहा है अनुचुम्ब की पदारतों के लिए क्यूरी का नियम लागू होता है क्यूरी लॉफ पैरा मेगनेटिक सब्स्टेंस इस वैलिड पैरा मेगनेटिक सब्स्टेंस के लिए अगर आपन बात करें विटा तो पैरा मेगनेटिक सब्स्टेंस के लिए क्यूरी लो तभी होगा जब भी बिलों मेगनेटिक सेच्चुरेशन रहेगा ठीक है चुम्बक्ल की संतरपता के नीची कि वैसे जनरल आगर आपना वात करें पार मेगनेटिक के लिए क्यों हम define नहीं कर रहे हैं तो इस्तिती में कर सकते हैं बेलों magnetic saturation के अंदर इसके लिए हम define कर सकते हैं तो अपना पूर्थ answer correct हो जाएगा ठीके next question number 12 है अपने देखते देखो question number 12 है क्या कह रहा है एक road है conducting road है of length L is rotating with the constant angular velocity omega की साथ ही rotate कर रही है, तो magnetic field as shown, देखो ये cross perpendicular magnetic field है, B is directed into plane of perpendicular, तो EMF induced across the ends of road, देखो यहाँ पर इसके अंदर rotate करेगी, ऐसे, तो ये flux को कट करेगी, flux को कट करेगी, इसका मतला road के अंदर EMF induced होगा, तो यहाँ पर देखा जाए, तो एक road तो यहाँ से यहाँ तक कि यह road मानलो आफ और एक road यह मानलो आफ ठीक है, तो देखो इस वाले road के एक element की बात करें, तो velocity इसकी इदर की तरफ है, और magnetic field अंदर की तरफ तो polarity की तरफ रहेगी, positive इदर की तरफ, तो यह एक battery ऐसे होगी, इसकी battery का quality कुछ इस प्रकार रहेगा, positive इदर, negative इदर और even हो जाएगा, तो even is equal to क्या हो जाएगा, यह potential difference, इस point को आप a माल लो, इसको आप b माल लो, तो यह क्या हो जाएगा, va minus bb, क्या हो जाएगा, b omega l square by 2, तो b omega l की value क्या है, ly4 का square by 2 हो जाएगा, तो यह 16, लिकिन b omega l square by, यह capital L है न, capital L by 32, यह va minus vb हो गया है, ठीके, ऐसे ही, इसकी अगर बात करें, यहां से यहां तक की, l2d, तो इसके अंदर देखो, इदर की तर polarity रहेगी, तो यह एक चोटी बैटरी की तरह वेवार करेगा, वो कैसे रहेगा, कुछ ऐसा रहेगा, ठीके, तो यह e2 induced emf होगा, वो यहां पे माल लो point c है, तो vc high पे रहेगा, minus vb is equal to क्या हो जाएगा, b omega l, इसकी small l2 है, इसका square कर दो भाई, 2 कर दो, तो b omega 3 l y 4 का square upon में क्या करना पड़ेगा, आपको 2 करना पड़ेगा, ठीके, यह यहां पे देखो, यह 3 नहीं है, यह कितना हो जाएगा, 32 हो जाएगा, ठीके, अब देखो, आगे अगर अपन चलें, यह equation number 2 डाल दो, और यह equation number क्या है, 1 है, ठीके, तो vc, आप 2 में से, माइनस करो 1 को, तो क्या हो जाएगा, vc, माइनस, vb, माइनस, va, प्लस, vb, इसको माइनस करेंगे, यह प्लस हो जाएगा, इस इक्वल टू यह क्या हो जाएगा, 9, b, ओमेगा, l, स्कॉयर, बाई, 32, माइनस, vb, ओमेगा, l, स्कॉयर, y, 32, ठीके, तो यह a, t, यह से, कैंसल हो जाएगा, vc, माइनस, vb, v, a, क्या हो जाएगा, a, t, b, ओमेगा, l, स्कॉयर, y, क्या हो जाएगा, 32, 32, 32, चीए, एट, कैंसल हो जाएगा, 1, by, 4, b, ओमेगा, l, स्कॉयर, हो जाएगा, 1, by, 4, b, ओमेगा, l, स्कॉयर, इसके अकोरण अपना अंसर, क्योर सा क्रेक्ट हो रहा है, 4th, आंसर, क्रेक्ट हो रहा है, क्या हो जाएगा, इंडियो, gmf, e, is equal to, क्या होता है, b, ओमेगा, l, स्कॉयर, by, 2, होता है, तो यहां पर, l, जो रहेगा, इसके लिए, l, by, 4, हो जाएगा, क्या है, चलो, इसके एकोरण अपना अंसर, जो है, वो 4th, आंसर, क्रेक्ट हो जाएगा, next question number 33, पे चलते हैं, देखो, next question number 30, नमबर देखते है, an ideal coil of 10 henry, देखो, l की value कितने है, 10 h है, is joined, in series with a resistance of r is equal to kya है, 5 है, और, वैटरी is equal to kya है, 5 volt है, ठीक है, after 2 second, t equal to 2 second पे अपने को क्या देखना है, current flowing in mpf, will be, तो देखो, i is equal to kya होता है, i naught, 1 minus e की power, minus r, t y, kya होता है, l होता है, ठीक है, यहाँ देखो, i note को हम क्या रखते है, i note होता है, वो e upon में r होता है, e की value 5 है, और यह r की value कितनी है, 5, तो i note की value कितनी हो जाएगी, 1, तो i is equal to kya हो जाएगा, 1 into 1 minus e की power r की value क्या है, minus 5 into t की value 2, अब उन में, l की value 10 है, 10 से यह 10 cancel हो जाएगा, minus 1 बचेगा, i की value कितनी हो जाएगा, 1 into 1 minus e की power minus 1 आ जाएगा, तो अबना answer, second answer correct हो जाएगा, ठीक है, next question number 14 पे चलते हैं, question number 14 बड़ा अच्छा question है, for an emw wave, e is equal to kya है, यह है, तो देखो e is equal to e naught sin kx minus omega t से आप इसको compare करें, तो k की value क्या हो जाएगा, k is equal to 12 into 10 is to power 6, ठीक है, और omega की value क्या हो जाएगा, इसको अंदर multiply करेंगे, तो 12 है, into 10 is to power 6, into 2 into 10 is to power 10, यह क्या हो जाएगा, 12 into 2, 24 into 10 is to power, यह क्या है, 8 है, तो 8 है न, तो 8 और 6, 20, sorry 14 हो जाएगा, यह, omega की value आगई, speed of wave, v is equal to kya होता है, omega आप अन में की, ठीक है की नहीं है, तो refractory index, music equal to kya होता है, c by v नहीं होता है क्या, तो c अप उन में, v की value क्या रखेंगे, omega into k रखेंगे, तो c की value क्या होती है, 3 into 10 is to power 8, meter per second, into k की value क्या है विटा, k की value हमारे पास है, 12 into 10 is to power 6, अप उन में, omega की value कितनी है, 24 into 10 is to power 14, ठीक है, तो देखो 10 is to power 14 है, ये 8 or 6, 14 cancel हो गया, ठीक है, ये कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा, तो क्या आगया, 3 by 2, तो आगया, mu की value कितनी हो जाएगी, 3 by 2, second answer correct हो जाएगा, ठीक है, next question number 15 पे चलते हैं, देखो, question number 15 क्या कहे रहा है, in LC circuit, the capacitor has maximum charge q0, max charge कितना है, q0 है, ठीक है, the value of di by dt maximum is, देखो, अगर आपन बात करें, यह दोनों एक दूसरे के साथ parallel में connected है, तो इस पे जो potential होगा, वो ही इसके उपर potential रहेगा, तो vL पे जो maximum है, वो ही किसके equal हो जाएगा, vC के उपर maximum हो जाएगा, ठीक है, q is equal to क्या होता है, cv होता है, तो maximum voltage कब होगा, जब charge maximum होगा, तो q not upon में c हो जाएगा, यह maximum है, इस condition में यह q not by c लिख सकते हैं, और यह क्या हो जाएगा, l di upon में dt, ठीक है, यह maximum कब होगा, l तो constant है, यह maximum होगा, di by dt, तभी vL जो होगा, वो maximum होगा, तो यहाँ से di by dt की value maximum क्या होगी वेटा, q not upon में l into c हो जाएगा, तो q not upon में l c, first answer correct हो जाएगा, हाँ तो बच्चू, next week question number 16 आपना देखते है, question number 16, in figure f is position of a fish in water, the fish is at a rest, at a depth 6 meter from the water-air interface, a point source of light is in air and moving vertically downward with constant speed 3 meter per second, speed of point source as seen by the fish, when point source is passing a height is 6 meter from the interface, देखो यहाँ पे mu1 है, इसको 1 माल लो, air and, और यहाँ पे mu2 है, वो क्या हो जाएगा, 4y3 हो जाएगा, इसमें speed जो लगेगा, वो v2 है, और वैसे यहाँ पे speed क्या है, तो देखो यहाँ से अपन, v1 upon me, mu1 is equal to, v2 upon me, mu2 हो जाएगा, तो यह इदर आजाएगा, mu2 upon me, mu1 into v1 is equal to, क्या हो जाएगा, v2, तो यह क्या हो जाएगा, 4 by 3, और यह 1 है, into 3, 3 से 3 cancel हो गया, तो v2 की value कितनी आजाएगी, 4 आजाएगी, अपना answer कौन से correct हो जाएगा, थर्ड answer correct हो जाएगा, ठीके, next, question number 17, अपन चलते हैं, question number 17 क्या कह रहा है, बच्चे, the angle of incidence of ray, of a light at a reflecting surface of a prism is 45, i की value कितनी है, 45 degree दे रखा है, angle of prism a is equal to कितना दे रखा है, as 60, if ray surface, sorry, ray suffer minimum deviation through the prism, the angle of minimum deviation and refractive index of the material of prism is, देखो, angle of deviation, del m is equal to क्या होता है, 2 i e minus a नहीं होता है, तो 2 into 45 minus 60, कितना हो जाएगा ये, 90 minus 30, del m is equal to minimum deviation आजाएगा, 30 degree, ठीक है, अब refractive index, material का mu is equal to क्या होता है, sine, del m, plus a by 2 upon में, sine a by 2 हो जाएगा, तो sine, 30 plus a 60 by 2 upon में, sine a की value है, 60 by 2, तो ये क्या हो जाएगा, mu is equal to sine 45 upon में, sine 30 degree, mu is equal to 1 by root 2 upon में 1 by 2, तो ये 2 से 2 से 2 cancel होगा है, root 2 बचेगा, root 2 बचेगा, root 2 उपर आजाएगा, तो ये root 2 आजाएगा, mu की value, ठीक है, तो 31 root 2, second answer correct हो जाएगा, ठीक है, next, question number 18 पे चलते हैं, देखो, next 18 क्या कहा रहा है, in YDSC, the central bright fringe can be identified, ठीक है, ठीक है, अगर आपन white light यूज़ करेंगे, तो जो 0 ओडर का, जो maxima होगा, central maxima, उसकी intensity क्या रहेगी, maximum रहेगी, क्योंकि उस central position पे, सारी जो wavelength है, उन सब के लिए, जो face difference जो रहेगा, वो 0 रहेगा, सब के लिए, maxima बनेगा, तो intensity maximum रहेगी, तो by using white light instant of single wavelength, हर एक wavelength के लिए, maxima होगा, जबकि 0 ओडर के अलावा, जो maxima होंगे, उनकी position, अलग-अलग के लिए, wavelength के लिए, अलग-अलग रहेगी, ठीके, तो central maxima, आपको maximum intensity का मिलेगा, white light के लिए, ठीके ने, चलो, तो इसके according fourth option हो जाएगा, correct, next question number 19, अपन देखते हैं, find the half angular width of the central bright maxima in front of diffraction pattern of slit width, width की value दे रखिये, when slit is eliminated by monochromatic, light of wavelength ते, तो यहाँ पर देखो, sine, theta is equal to क्या हो जाएगा, lambda by d हो जाएगा, तो lambda की value क्या है, 600 nanometre angstrom, 10s to power minus 10 करना पड़ेगा, अपन में d की value कितनी है, 12 into 10s to power minus 5, minus 5 से, minus 5 centimeter है, into 10s to power minus 2 करना पड़ेगा, तो minus 2 और 5 कितना हो गया, 7, 1 तो minus 3 बचा, minus 3 से यह 3 0 कैंसिल हो जाएगे, तो यह क्या हो जाएगा, 1 by 2 बचेगा, तो sine theta is equal to क्या हो जाएगा, 1 by 2 तो theta की value क्या हो जाएगी, 30 degree हो जाएगी, तो इसका according अपना answer कुण सा, third answer correct हो जाएगा, ठीक है बटा, next question number 20 की बच्वर बात करें, question number 20 क्या कह रहा है, two polarides, P1 and P2, दो polarides है, एक polarides यह है, P1 है और यह दूसरा क्या है, P2 है, ठीक है, with there, yes, axis parallel to each other, इन दोनों के axis क्या है पेटा, parallel है, अन पोलराइड लाइट आई नोट, इसके उपर आई नोट इंटेंसिटी आपे, incident कर रहे है, ठीक है, on P1, ए थर्ड पोलराइड P2, P3 is kept in between P1, P2 such as there, axis make an angle 90 degree with P1, इसका axis यह है मालो, तो कुछ ऐसा axis वाला यहाँ पी, यह पॉलराइड आपने P3 रख दिया, तो इस condition में यहाँ पे देखो, यह इसके perpendicular है, और यह भी एक दूसरे के perpendicular है, perpendicular है, तो यहाँ से intensity जो आएगी, वो क्या आएगी, 0 आएगी, balance के law से, हाँ calculate करेंगे, तो ठीक है, तो दोनों mutually perpendicular है, तो intensity of transmitted light through P2, विल भी 0, तो अपना answer कोण सा हो जाएगा, second answer हो जाएगा, next question number 21 पे चलते हैं, question number 21 क्या कह रहा है, देखो, to identical photo cathode, receive light of frequency F1 and F2, if velocity of photo electron of mass M coming out are respectively V1 and V2, तो देखो, Einstein का equation क्या कहता है, E जो होगी photo electron की, photon की, वो कहाँ पे जाएगी, flux, sorry, work function, plus a kinetic energy, Ke max, इन दोनों का sum किसके equal रहेगा, K equal, ये क्या हो जाएगा, H into frequency F, is equal to क्या हो जाएगा, phi plus Ke max, हो जाएगा, ठीक है, तो देखो, जब frequency F1 आती है, उस condition में, H F1 is equal to 5, तो जो है, वो क्या रहेगा, identical photo, photo cathode है, तो वाक्ष वाक्ष उनका, दोनों का क्या रहेगा, सेम रहेगा, 5 plus 1 by 2, M V1 square, ठीक है, next condition में, H F2 हो जाएगा, जब frequency F2 है, तो 5 जो रहेगा, वो तो सेम ही रहेगा, क्योंकि photo cathode क्या है, सेम है, plus 1 by 2, M V2 square, ठीक है, तो इस condition में, हमारे पास, ये relation आपने को देखना है, तो ये equation number 1 है, और ये equation number 2 है, एक में से 2 को minus कर दो, तो ये क्या हो जाएगा, H F1 minus F2 is equal to, 5 से 5 cancel हो जाएगा, 1 by 2, M V1 square minus V2 square हो जाएगा, ठीक है, ये 2 इदर आजाएगा, M इसके नीचे आजाएगा, तो V1 square minus V2 square is equal to, क्या हो जाएगा, 2 H by M F1 minus F2 हो जाएगा, तो इसके according अपना answer कुण सा, second answer correct हो जाएगा, ठीक है, next question number 22, अपन देखते हैं, question number 22 क्या कह रहा है, the velocity at which the mass of particle, become twice of its rest mass, rest mass का क्या हो जाता है बिटा, twice हो जाता है, तो देखो, moving mass जो होगा, वो क्या हो जाएगा, अपन बात करते हैं, M, moving mass, M is equal to, M not upon में, root of, one minus, V square by, C square होता है, M not क्या है, rest mass, तो V velocity भी ये, two M not हो जाता है, तो M not upon में, root of, one minus, V square by, C square, M से M गया, अपन दोनों तरफ क्या करतेते हैं, square करते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, four is equal to, one by, one minus, V square by, C square, ये इदर आके, multiply हो जाएगा, four minus four, V square by, C square is equal to, one, तो four V square by, C square is equal to, क्या हो जाएगा, three, तो, ये C square इदर चला जाएगा, V is equal to, क्या हो गया, root three, C by two हो जाएगा, तो root three, C by two, क्योंस आंसर, third answer, correct हो जाएगा, ठीके, rest mass M note है, और V velocity से चल रहा है, तो उसका mass, effective mass हो जो है, वो ये रहेगा, चलो next, question number 23 पे अपन चलते हैं, देखो, question number 23 क्या कहा रहा है, mixer consists of two radioactive material, A1 and A2, with the half life, पहले का T1 जो है, वो क्या 20 है, और दूसरे का 10 second है, initially mixer है, 40 gram of A1, and 140 gram of A2, the amount of A2, in the mixer, will become equal to 2, तो देखो, T time पे, N1 number of, जो होगा, remaining radioactive substance की बात कर रहा हूँ, वो N1 होगा, वो क्या हो जाएगा, पहले N1, N node था 1 का, और अपन में 2 की पावर T, अपन में पहले का time period कितना है, 20, ठीक है, और N2 is equal to क्या हो जाएगा वेटा, N0 2 upon में 2, इंटू T की पावर, 10, इसका half life time क्या है, 10 है, ये दोनों क्या करें, T time पे मानलों बराबर है, एटे, टाइम, T, N1 is equal to क्या हो जाएगा, N2 हो जाएगा, तो यहां से, N0 1 upon में 2, T की, 2 की पावर T upon में 20, T is equal to N0 2 upon में 2, T की पावर T by 10, देखो, यहां पर 40 upon में 2, T by 20, is equal to 160 upon में 2 की पावर T by 10, ये क्या हो जाएगा, 4, तो ये इदर आजाएगा, 2 की पावर T by 10, upon में, 2 की पावर T by 20, is equal to 2 की पावर 2 लिख लाता है, ये उपर जाएगे पावर माइनस हो जाएगी, T by 10 में से T by 20 माइनस हो गा, तो क्या बचेगा, 2 की पावर T by 20 बचेगा, is equal to 2 की पावर 2 हो गया, पावर, देखो, बेस दोनों की सेम है, तो पावर सेम रहेगा, तो T by 20 is equal to 2 हो जाएगा, तो T is equal to क्या हो जाएगा, 40 सेकेंड अपना अंसर आजाएगा, तो इसके अपना फूर्थ आंसर क्रेक्ट हो जाएगा, नेक्स्ट क्योंसर नमबर 24 दिखते हैं, वेन दपी एंजंक्शन इस इन फूर्वर्ड बाइस, देन दा डिप्लेशन रेयर, एको फूर्वर्ड बाइस में होता है ना, तो उस कंडिशन में डिप्लेशन लेयर की जो, ठिकने से वो भी रिडियूस होगी, और बेरियर पोटेंशल जो है, वो भी क्या होता है, अगो कि पहुता है, तो इसके अगोडिंग इंज्जर अरे णे टिकने आरे बेहर है आरे रेगी स्टीके, दोनों पोडेउस हो जायेंगी, था territory どलो हई पर प्रोंडो सकते हैं यहां पर अगर जी रोड है जी रहा है जी रहा कि जीर है जीरो फिरो आएगा jeder है एक जीरो है गया जिरो है यह जीरो है जीरो आएगा 11 पर है तौई टो मिए एक मालो लो पर है तो अ Bay ऐसा किस Там हा रहा है end gate में तो second answer correct हो जाएगा नेक्स्ट क्योंसर नमबर 26 पे अपन चलते हैं देखो पार्टिकल स्यल एस्य जरह बढ़र के बाद में उसकी वेलोंसर यह स्क्वार क्लस तू एस कलेट करते हैं यह जीयोऌ दो जाएगा यह 0 रकेंगे root 2 as हो जाएगा ठीक है वी एवरेज क्या होता है वी एवरेज होता है u ख्लस वी वाई 2 यह 0 और यह root 2 as upon me to i root 2 से root 2 cancel हो जाएगा तो यह क्या हो जाएगा root as by 2 हो जाएगा रुट आपना answer first answer correct हो जाएगा next question number 27 पर चलते हैं अपना देखो क्योंसे नमबर 27 क्या कह रहा है बड़ा लोजिकल क्योंसे ने कि बोल इस टोन इडिफरेंट एंगल विट सेम स्पीड यू सेम है तोम दा सेम पॉइंट एंड एड हैस दा सेम रेंज रेंज सेम है आर विल भी सेम वेंट टीटा वान इस टीटा है ठीटा टू दूसरे को आ पे 90 माइनस टीटा पे आपके थो करेंगे तब क्या रहेगा आर सेम रहेगा ठीक है वाई वन और वाई टू विल बी दे हाइट अटेंड वाई टू किया हो जाएगा तो देखो वाई वन इस इक्वल टू क्या ह हो जाएगा दूसरे के लिए यु स्कॉा viral को साइन स्कॉ boug एड नाइन्टी माइनस टीटा पे थे तोटो क्या हो जाएगा तो इन डोनों Κो ठीके हां तो बच्छु नेक्स्ट क्यूशन नमर 28 देखते हैं तू मैन A and B of masses 60 kg 40 kg are standing on plank of mass 100 kg which is kept on smooth horizontal plane, smooth है इसका मतलब friction 0 है तो net force on system in horizontal direction direction 0 है इसका मतलब xx के लोग cm का जो displacement होगा xcm dal xcm वो क्या रहेगा dear 0 है center of mass का displacement नहीं होगा center of mass का displacement आप होता जब यह कोई force होता external xx के लोग ठीके इसका मतलब देल x1 पहले का m1 plus m2 देल x2 plus m3 देल x3 is equal to क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा ठीके तो यहां से m1 जो है वो माल लो 100 kg है बोट का यह प्लांक का सोरी तो यह माल लो x position से तो रहा है दूसरा है 60 तो यह कितना हो जाएगा यह यहां से यहां तक जाएगा यह यहां तक जाएगा इस position पर इसका मतलब इस प्लांक की respect में 10 गया और प्लांक कितना से प्लांक की तरफ 10 आएगा तो यह कितना हो जाएगा 10 plus x हो जाएगा ठीके और क्योंसरा आजाएगी इसमोल जोची अप्लांक की तरफ को एपना अंसर कौन मतलब इसवालडर की तरफ समूथ और होरीजोंटल सब्सक्राइब फिसे क्विट इस पीडियु तो आप सब्सक्राइट इस कोफिशियन उब्सक्राइट देखो coefficient of restitution आपको given है कितना है e की value 1 by 2 है ठीक है then its xy component vx vy after collision r become तो देखो यहां पे यह जो component है वो तो क्या है perpendicular component है ठीक है और यह क्या है v parallel component है collision की वजए से यह component तो क्या रहेगा unchanged रहेगा यह तो क्या रहेगा तो यह तो क्या रहेगा और यह जो component होगा v y जो रहेगा वो क्या हो जाएगा e times हो जाएगा u y का और minus direction हो जाएगी ठीक है तो minus तो opposite direction बता रहे है तो इसका मतलब e की value 1 by 2 और velocity कितनी थी 4 यह क्या हो जाएग उपर की तरफ ओर ये भी 2 तो इसका अपना 3rd answer correct हो जाएगा ठीक है बड़ा अच्छा और logical question था next question number 30 पे चलते हैं देखो बिटा question number 30 क्या कह रहा है the velocity of a particle V vector is equal to kya है 6ik plus 2jk minus k2kf है the component of velocity parallel to the vector this इस vector के parallel component क्या होगा तो component of V vector along A vector in A vector form क्या हो जाएगा V vector का dot product करना है A cape के साथ और उसके बाद में A cape से multiply करेंगे तो इसके लिए सबसे पहले A cape चीए तो A cape क्या हो जाएगा i cape plus jk plus k cape और इसमें root 3 से आपको divide करना पड़ेगा magnitude से इसका magnitude क्या हो जाएगा root 3 ठीक है तो पहले अगर आपन देखें तो V vector dot A cape क्या हो जाएगा यह 1 by root 3 into V vector का i component क्या है 6 into 1 by root 3 plus 2 into 1 by root 3 ठीक है minus 2 into 1 by root 3 यह से cancel हो गया 6 by root 3 तो यह क्या हो जाएगा 2 root 3 नहीं हो जाएगा क्या ठीक है नहीं है 2 root 3 आ गया अब देखो यहां पर इसकी value और a cape की value रखते हैं आपड तो क्या आ जाएगा 2 root 3 into 1 by root 3 into i k plus jk plus k cape यह क्या हो गया a cape हो गया root 3 से root 3 cancel हो गया 2 i k plus 2 jk plus 2 k cape यह answer आ जाएगा इसके according अपना answer कोण सा second answer correct हो जाएगा ठीक है बच्चे next question number 31 पर चलते हैं 31 भी एक अच्छा question है force f is equal to this is तो यहां पर देखो यह जो होता है वो क्या होता है dimensionless होता है मैसा तो b into t square की dimension होगी वो क्या हो जाएगी m0 l0 t0 हो जाएगी तो यहां से b की जो dimension होगी वो क्या हो जाएगी tk power minus 2 हो जाएगी इदर नीचे आ जाएगा t square तो tk power minus 2 अब देखो यह पूरा जो होता है वो भी क्या होता है यह और यह भी दोनों क्या है dimensionless है ठीक है तो यहां से अगर आपन देखें तो alpha की जो अब देखें जो हो जाएगी फोर्ष की dimension के क्योंकि यह equal का sign आ रहा है इसके left side की और right hand side की dimension equal रहेंगी तो यह तो dimensionless है तो इसकी dimension इसके equal हो जाएगी तो alpha की dimension क्या हो जाएगी f की dimension f की dimension क्या होती है m1 l1 t-2 तो यह क्या हो जाएगा m1 l1 t-2 और beta की t-2 इसके according third answer अपना correct हो रहा है next question number 32 अपन देखें देखो देखो इस range and maximum height both are same both are same दोनों same है तो देखो r is equal to क्या होता है 2 u square sine theta into cos theta upon में क्या होता है g होता है और h is equal to क्या होता है u square sine square theta upon में 2g होता है यह दोनों क्या है same है तो 2 u square sine theta cos theta upon में g is equal to u square sine square theta को sine theta into sine theta upon में 2g रखेंगे G से G गया, U square से U square गया, sin theta से sin theta गया, ये 2 to 4, 4 is equal to क्या हो गया, 10 theta, तो यहां से अगर देखें तो theta is equal to क्या हो जाएगा, 10 inverse 4 आजाएगा theta की value, ठीक है, तो इसके according अपना 4, 4th answer अपना correct हो जाएगा, ठीक है बच्चे, next question number 33, अपन देखते हैं, A gun is fitted on top of a moving car, ये देखो, ये कोई कार है, ये कोई कार है, ये कोई कार है, ये इदर की तरफ चल रही है, कुछ, I mean, car is aiming in backward direction at an angle, 60 degree with horizontal, if muzzle velocity of bullet fired from the gun is 8 meter per second, then the speed of a car for which bullet comes out vertically with respect to ground, देखो, आपने यहां यहां यह मजल रख, यह gun है, यहां से इदर की तरफ वी speed से horizontal के साथ 60 degree पर फेगा, ये speed क्या है, यू है, ठीक है, तो इदर की तरफ वी कोई से 60 हो जाएगा, और इदर की तरफ क्या रहेगा, वी sign 60 degree रहेगा, ठीक है, तो देखो, इसके respect में केवल ये velocity बसनी चाहिए, इसका मतलब ये velocity इससे minus करेंगे, तो इन दोनों का magnitude क्या होना चाहिए, same होना चाहिए, same होना चाहिए, तो ये cancel कर देंगे, तो वी कोई से 60 की value जो है, वो यू के equal होनी चाहिए, वी कितना है, मजल वेलोसिटी और बुलेट इस एट, तो एट इंटू, पोसिक्टी की value 1 by 2, तो यू की value क्या हो जाएगी, 4 हो जाएगी, तो 4 अपना second answer correct हो जाएगा, ठीक है, next question number 34 देखते है, mass 40 kg and 30 kg are connected by a wet less string passing or a frictionless school, only as shown figure, the tension in string is, tension अपने को calculate करना है, इसमें tension की direction जो है, वो क्या है विटा, यहाँ पर माल लो tension है T, यह ठीक है, यह कुछ ऐसे a acceleration से चल रहा है, ठीक है, तो a is equal to क्या हो जाएगा, net cooling force m1 minus m2 into g sin theta, अपन में क्या हो जाएगा, m1 plus m2 हो जाएगा, तो a की value कितनी हो गई विटा, 10 g sin 30 की value कितनी हो जाएगी, 1 by 2 अपन में total mass कितना हो जाएगा, 70, 0 से 0 हो गया, तो यह क्या हो जाएगा, g y 14 हो जाएगा, a की value g y 14 हो गया, अब देखो इसका equation of motion बनाते हैं, तो f net क्या हो जाएगा, mg sin, m1g sin theta minus t, तो यह क्या हो जाएगा, m a is equal to mg, m1g sin theta minus t हो जाएगा, तो यहाँ से t is equal to क्या हो जाएगा, यह 40 into g into 1 by 2 minus m1 कितना है, 40 into g y 14, ठीक है, तो यह देखो यह, 2 से यह 20 हो जाएगा, तो t is equal to क्या हो जाएगा, और यह 2 से cancel हो जाएगा, यह 7 बचेगा और यह क्या हो जाएगा, 20 हो जाएगा, ठीक है, तो यह आपान क्या करते हैं, तो उसे cancel कर दिया, तो यह 20g हो गया, 20g minus 20gy7, अपन क्या कर रहे हैं, यहाँ पर 7 lcm ले लेते हैं, तो यह क्या हो जाएगा, 140g minus 20g अपन में 7, तो यह क्या हो जाएगा, 120gy7, ठीक है, अब देखो, 120 into 9.8 अपन में 7 करेंगे, तो यह कितना आजाएगा, से 1 से मल्टिप्लाइ करेंगे, यह लगवा कि अपना आणसर आएगा, 168, 168, फूर्ट आणसर अपना क्रेक्ट हो जाएगा, ठीक है, नेक्स्ट है, हातवत्चो, नेक्स्ट है, क्योंसे नंबर 35 पे देखते हैं, पोटेंशियल एनरजी आफ एवन के जी पार्टिकल, फी तो मूव अलोंग दा एक्स एक्स एस गेवन भाई, देखो, यह जो है, एक्स एक्स का फंक्शन आपको दे रख का है, the mechanical energy of particle is two joule, तो देखो, ई is equal to kya होता है, total mechanical energy, u potential energy, plus kinetic energy, दोनों का sum होता है, then maximum speed in meter per second is, speed maximum होगी, उस condition में k'e maximum होगा, और k'e maximum होगा, उस condition में u क्या होगा, minimum होगा, ठीक है, यह तो ई तो जो है, वो क्या रहेगा constant रहेगा तो यह minimum क्या होगा उसकी बात करते हैं पन तो देखो for minimum potential energy हम क्या करते हैं पहले यह किस position पर minimum होगा वो हम देखते हैं तो du by dx हम करेंगे तो यह क्या हो जाएगा 4x की power 3 upon में 4 minus 2 x by 2 x 2 से 2 cancel 4 से 4 cancel क्या हो गया x की power 3 minus x यह हो जाएगा तो maximum minimum के उपर अगर आपने देखें तो इसकी value क्या हो जाएगी यह मैक्स्रीमा and minima du by dx क्या रहेगा दियर 0 रहेगा this implies x की power 3 minus x is equal to 0 इसका मतलब x common लेंगे x minus 1 बचेगा is equal to 0 या तो x is equal to 0 होगा या x is equal to plus minus 1 होगा ठीक है तो देखो x is equal to 0 पे और plus minus 1 पे potential energy या तो minimum होगी या maximum होगी तो d2u by dx2 आपने चेक करते हैं d2u by dx2 क्या हो जाएगा 3 x square minus 1 x is equal to 0 पे क्या रहे है नेगेटिव आएगा 80 x is equal to 0 पे d2u by dx2 क्या हैगा नेगेटिव आएगा नेगेटिव आएगा इसका मतलब ये तो क्या है maxima है इसका मतलब x is equal to plus minus x is equal to plus minus 1 पर क्या होगा u minimum होगा तो u minimum कितनी हो जाएगी u minimum हो जाएगी 1 चाहे plus हम यहाँ पे रखते हैं चाहे minus हम यहाँ पे रखते हैं तो क्या हैगा 1 by 4 minus 1 by 2 is equal to क्या आजाएगा minus का 1 by 4 आजाएगा ठीके तो यहाँ से अगर आपन देखें total energy mechanical energy कितनी है 2 जूले 2 is equal to u minimum की value हमारे पास कितनी है minus 1 by 4 आगया और plus का ke max को हम क्या रखेंगे 1 by 2 m v max से square आपन रख देंगे यह इदर आके add हो जाएगा तो 2 plus 1 by 4 is equal to 1 by 2 into m की value 1 into v max का square कर देंगे यह क्या हो जाएगा 4 lcm लेंगे 9 by 4 is equal to 1 by 2 v max square 2 से 2 cancel हो जाएगा root करेंगे तो v max की value हमारे पास क्या आजाएगी 3 by root 2 आजाएगी तो इसके अपना अंसर क्रेक्ट हो जाएगा फर्स आंसर क्रेक्ट हो जाएगा ठीक है बच्छे next question number 36 वे अपन चलते है question number 36 क्या कह रहा है देखो और पार्टिकल ओफ फाइफ केजी रोटेटेड इन होरीजोंटल सेर्किल आफ रेडियस फाइफ मीटर फाइंड दा मैक्सिमुम एंगलर वेलोसिटी इसका मास कितना है 5 kg ठीक है यह होरीजोंटल प्लेइन में क्या कर रहा है सर्कुलर मोशन कर रहा है और इसकी रेडियस कितनी है फाइफ मीटर है ठीक है तो मैक्सिमम एंगुलर वेलोसिटी इसकी ओमेगा क्या होगी ताकि यह रषी ना तूट सेके और रषी कितना ट्रेंसट्टंड बेर कर सकती है 400, तो T max जो है, वो कितना है, 400 दे रखा है, तो T max कितना हो जाएगा, M omega max square into R, ठीक है, ये centrifugal force की equal हम करेंगे, maximum tension को, 400 newton is equal to M की value 5 into radius 5 into omega max का square करेंगे, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, 80 हो जाएगा, अब ये cancel होगा, तो ये कितना हो जाएगा, 16, तो omega max का square क्या हो जाएगा, 16, तो omega max कितना हो जाएगा, 4 आजाएगा, हम root कर देंगे, 4 radian per second, कोण सा answer है, 4th answer अपना correct answer हो जाएगा, ठीक है बच्चे, next, question number 37 पे चलते हैं, 37 क्या कहे रहा है, इन नोन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, दा वेलोसिटी वैक्टर एंड असलरेशन वैक्टर, देखो नोन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है, इसका मतलब जो वेलोसिटी का मैगनिटूड है, वो भी क्या कर रहा है, वेरी कर रहा है, और सर्कुलर मोशन में डारेक्शन तो कंटिनिउस्ली क्या, चेंज हो ही रही है, तो देखो इसके दो केस हो सकते हैं, देखो, ये सर्कुलर मोशन है, पहले केस को हम ले रहे हैं, कि डारेक्शन की चेंज की वज़े से एक तो ये सेंट्रिपिटल असलरेशन होगा, और इसका मैगनिटूड हो सकता है, या फिर इसकी स्पीड बोल सकते हैं आप, स्पीड क्या कर रही है, स्पीड इंक्रीज हो रही है, तो टेंजेंटियल असलरेशन भी होगा, एटी टेंजेंटियल, ठीक है, ये दोनों असलरेशन होगे, तो रिजल्टेंट असलरेशन कहां आएगा, एसा आएगा, ठीक है, और अगर मान लो, ऐसा भी हो सकता है, ये नोन उनिफॉर्म असलरेशन है, उनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है, तो एसी तो हो गई होगा, ड्यू टू चेंज इन डिरेक्शन, और इसका मैगनिट्यूड क्या हो सकता है, मान लो, डिक्रीज हो रहा है, तो वेलोसिटी क्या है, ऐसे है वी, तो वी के अपोजिट डिरेक्शन में, टेंजेंटियल असलरेशन रहेगा, एटी, इन दोनों का रिजल्टेंट कुछ ऐसा हैगा, ठीक है, तो यहाँ पर देखा जाए, तो वेलोसिटी, जो है, उसके लिए, अगर आपन देखें, तो यहाँ पर देखो, वेलोसिटी वेक्टर है, इसके साथ में, और इसके साथ में, यहाँ पर वेलोसिटी वेक्टर क्या रहेगी, टेंजेंटियल रहेगी, तो यह एंगल क्या रहेगा, ठीटा रहेगा, यहाँ पर वेलोसिटी और असलरेशन, A net का अए यहाँ पर है तो इन दोनों के वीच का एंगल क्या है ठीटा है यह ठीटा लेस दें 90 degree है और यह यह वाला ठीटा जो रहेगा वो greater than 90 degree रहेगा तो अब इसके according आपन दोनों केस दे रख हो सकते हैं, दोनों के according अपना answer कौन सा correct हो सकता है वो देखते हैं perpendicular to each other नहीं यह बिल्कुल नहीं हो सकता same direction यह भी नहीं हो सकता opposite direction यह भी नहीं हो सकता inclined at a certain angle theta which follows यह ऐसा हो सकता है इस case के अंदर ऐसा हो सकता है ठीक है न अपने को non uniform बोला है अपने पास ऐसा कोई condition नहीं दे रखा कि वी का magnitude increasing है decreasing है तो increasing magnitude वाले condition में यह अपना correct answer को सकता है ठीक है तो अपना answer कौन सा हो जाएगा fourth option correct हो जाएगा ठीक है चलो next question number 38 पे चलते हैं देखो a will of moment of inertia i is equal to क्या है i is equal to क्या दे रखा है हमारे पास 5 into 10 is to power minus 3 kg into meter per second square दे रखा है kg into meter square execute 20 revolution on one second execute 20 revolution on one second one second में 20 revolution कर रहा है तो omega is equal to क्या हो जाएगा 20 into 2 pi radian per second नहीं हो जाएगा क्या यह radian per second में आ गया दा required dot in newton to stop it in 10 second 10 second में रोकना है तो final omega क्या हो जाएगा omega यह तो omega note है omega is equal to omega note minus alpha into t यह 0 हो गया यह 40 pi minus alpha into t की value कितनी है 10 तो alpha is equal to क्या हो जाएगा 4 pi नहीं हो जाएगा क्या ठीक है अलफा की value आ गई अब इतना angular acceleration produce करने के लिए टाउर के अपने को कितना required होगा तो is equal to हम क्या रख सकते है आई alpha रख सकते है तो i की value क्या है 5 इंटो 10 इस टू पावर minus 3 into 4 5 ठीक है यह कितना हो जाएगा 20 pi into 10 इस टू पावर minus 3 तो यहां से अगर अपने देखें तो क्या हो जाएगा देखो एक 0 इस cancel करते है तो पावर minus 2 हो जाएगा तो 2 pi into 10 इस टू पावर minus 2 हो जाएगा ठीक है तो इसके according अपना answer कौन सा correct हो रहा है 10 इस टू पावर minus 2 तो first answer correct हो जाएगा ठीक है 38 में कौन सा answer correct हो रहा है थीक है तो बच्चू next question number 39 देखते है a solid sphere is rotating in free space if the radius of sphere is increased by keeping mass same which one of the following will not be affected देखो यहां पे tau external क्या है जीरो है इसका मतलग rate of change rate of change in momentum जो रहेगा वो क्या रहेगा एंगुलर momentum जीरो रहेगा तो एल क्या रहेगा constant रहेगा इसका मतलग एंगुलर momentum constant हो जाएगा second option correct हो जाएगा ठीक है next question number 40 अपनों देखते है question number 40 क्या कह रहे रिशिया ओफ रोडेशनल and translational kinetic energy of sphere देखो के रोडेशनल क्या होता है 1 by 2 mv square k square by e r square होता है ठीक है और के रोडेशनलेटरी क्या होती है 1 by 2 mv square देखो 1 by 2 mv square से 1 by 2 mv square cancel कर देते हैं तो दोनों का ratio जो रहेगा वो क्या हो जाएगा k square by r square और k square by r square की value जो रहेगी वो solid sphere के लिए क्या हो जाती है 2 by 5 होती है तो इसका according अपना answer हो जाएगा third next question number 41 देखते हैं अपना देखो question number 41 क्या कर रहा है acceleration due to gravity on the planet A is 9 times of acceleration due to gravity on planet B acceleration of planet A is equal to 9 times of gravitational acceleration on B तो हम G B को क्या मान लेते हैं मान लो G मान लेते हैं तो G A क्या हो जाएगा 9 into G हो जाएगा अब देखो a man jump to a height of 2 meter from surface A A की surface से जब यह maximum velocity V से jump करने start करता है तो यह height कितने H is equal to 2 meter height तक jump करता है A पर ठीक है maximum height तो V is equal to क्या हो जाएगा root 2 G H अब यह दूसरे planet B पर अगर same velocity V से jump करेगा तो V is equal to क्या हो जाएगा root of 2 G B into H B हो जाएगा देखो velocity दोनों पर same है तो root of G A into H A is equal to क्या हो जाएगा root of G B into H B root से cancel कर दो आप G A की value क्या है 9 G H की value क्या है 2 is equal to G है into H B अपने को calculate करना है G से G को cancel कर दो क्या हो जाएगा H V height will be 18 meter तो अपना answer कोन सा correct हो जाएगा second answer correct हो जाएगा ठीके next question number 41 पर अपन चलते हैं देखो question number 41 क्या कह रहा है in adjoining figure motion of planet around the sun in elliptical path is sawn with sun 81 focus sun कहा है इस lips के focus पे है if time taken by a planet to go from A to B and C to D are T1 and T2 देखो A से B तक time लग रहा है T1 और C से D तक T2 लग रहा है तो यह area A1 और यह A2 क्या है same है इसका मतलब यह जो time area same है area velocity same है इसका मतलब time जो रहेगा T1 वो भी क्या रहेगा T2 के same रहेगा ठीक है तभी तो area same हो सकता है तो इसके बाद में अपर next question number 43 पे चलते हैं the ratio of length of two wire A and B is 1 by 2 देखो question number 43 क्या के रहा है दो wire है दोनों wire की length का ratio L1 upon L2 जो है वो 1 by 2 दे रखा है और दोनों की diameter जो है diameter का ratio D1 by D2 यही ratio radius करेगा R1 upon R2 वो क्या है 2 by 1 हो जाएगा ठीक है दोनों को same force मतलब F1 is equal to F2 है तो K1 X1 is equal to क्या हो जाएगा K2 X2 हो जाएगा ठीक है तो यह क्या हो जाएगा तो X1 upon में X2 is equal to क्या हो जाएगा L1 upon में L2 into R2 upon में R1 का square हो जाएगा तो L1 upon में L2 1 by 2 और R2 upon में R1 क्या हो जाएगा 1 by 2 हो जाएगा तो 1 by 2 का square करेंगे यह 1 by 8 आ जाएगा तो इसके according third answer correct हो जाएगा नेक्स्ट क्योंसे नमबर 44 आपन देखते हैं वोटर एंड मर्करी और फिल्ड इन टू चलेंडिकल वेजल अप्टू सेम आइट देखो यहां पर दो वेजल है इसमें water वरा हुआ है और इसमें क्या वरा हुआ है mercury hz बरा हुआ है दोनों को same level तक फिल्ड किया है h की value से मैं इसके उपर यहां पर एक hole किया यहां पर एक hole किया ठीके तो efflex velocity v जो रहेगी वो क्या होती है है root of 2 g x होती है मतलब height जहां तक आप लिकविड फिल कर रहे हो तो लिकविड का level जो है उसके उपर डिपेंड करता है और gravity पेंड करता है बांकी liquid की density पेंड नहीं करता है तो दोनों में level क्या है सेम सेम लेवल तक लिक्विड बरावा इसका मतलों वेरोल सिटी दोनों की क्या रहेगी सेम रहेगी ठीक है चलू नेक्स्ट क्योसे नमबर 45 पर पन चलते देखो क्योसे नमबर 45 क्या कह रहा है यह थर्मोमेट्रिक का है क्योसे तो देखो टेंपरेजर इसकेल डिजाइन करने के लिए आपको पता है क्या प्रिंसिपल हम रखते हैं टेंपरेजर इन सकेल टी माइनस लौवर टेंपरेजर अपर फिक्स पॉइंट और लौवर फिक्स पॉइंट ठीक है यह क्या रहेगा कॉस्टेंट रहेगा तो ए इसकेल में टेंपरेजर टी माइनस लौवर टेंपरेजर कितना हो जायेगा ठ़टी कंउट फ़ चटी है ऑर लौवर कितना है देखो यह नटे ये 150 यह तक है ठीक है ठीक कितना बचे हैं यहां पर नीचे तक आ रहा है जब कि यह यहीं तक है ठीक है कि इतना बचेगा 30 हो जाएगा यहां पर तो लॉवर कितना हो गया 30 is equal to b के अंदर tb minus b का lower temperature के minimum 0 है अपन में high temperature 100 minus 0 तो यह क्या हो जाएगा t a minus 30 upon में 150 is equal to क्या हो जाएगा tb upon में 100 हो जाएगा इसके according अपना answer second answer crack हो जाएगा next question number six ता पन देखते है consider two insulating seat with thermal resistance r1 and r2 as on in figure the temperature theta is देखो यह road और यह road दोनों क्या है एक दूसरे के साथ series में connected है तो series में heat current क्या रहेगा same रहेगा तो इसमें current हम माल लेते हैं heat current h2 है और इसमें heat current है h1 तो series में heat current h2 जो रहेगा वो h1 के equal रहेगा heat current क्या होता है temperature difference delta theta 2 upon my radius r2 is equal to इसके across temperature difference delta theta 1 by resistance r1 देखो इसके across temperature difference delta theta 2 क्या हो जाएगा theta 2 minus theta upon my r2 is equal to इसके across temperature difference क्या हो जाएगा theta minus theta 1 by r1 अब क्या करता है अपन cross multiply कर देते हैं cross multiply करेंगे तो r1 theta 2 minus r1 theta is equal to r2 theta minus r2 theta 1 हो जाएगा देखो इस वाली term को और इस वाली term को एक साथ ले लो तो यह क्या हो जाएगा r1 theta 2 plus r2 theta 1 is equal to हम theta इन दोनों में से common ले लेते हैं और इसको इदर लेग जाते हैं तो theta को मल लेंगे अंदर क्या हो जाएगा r1 plus r2 हो जाएगा यहां से theta की value क्या हो जाएगी r1 theta 2 plus r2 theta 1 अपोन में r1 plus r2 हो जाएगा तो इसके according r1 theta 2 plus theta 1 r2 अपोन में r1 plus r2 यह temperature fourth option बता रहा है इसका मतलब अपना answer correct होगा fourth next question number 47 पे अपन चलते हैं देखो यह बहुत simple question winds displacement low winds displacement low क्या कहता है lambda m और t temperature absolute temperature दोनों का product क्या होता है constant होता है और वो किसके equal होता है winds से constant b के equal होता है तो इसके according अपना answer कोण से correct हो जाएगा first answer correct हो जाएगा next question number 48 देखते है two mole of an ideal mono atomic gas undergoes a cyclic process as shown in figure the temperature in different state are given by this this देखो यहां से अगर अपना देखें t1 की value क्या हो जाएगी 6 t1 is equal to 1800 है तो 1800 by 6 मतलब 300 हो गया Kelvin t2 is equal to kya हो जाएगा 1800 by 3 t4 is equal to kya हो जाएगा by 2 1800 by 2 is equal to 900 Kelvin हो जाएगा ठीक है यह एक cyclic process है देखो यहां पर यह जो arrow है वह ऐसे लगना है और यह cyclic process रहेगा ऐसे ठीक है ना तो यह arrow की direction आप है यहां पर यहां से cyclic process के अंदर work done अपने calculate करना है तो work done is equal to kya हो जाएगा 122 plus a 223 plus work done from 324 plus work done from 421 तो देखो 421 और 321 इन दोनों के लिए work done क्या रहेगा 0 रहेगा ठीक है ने और यह तो रख देंगे अपन direct 0 और यह भी क्या रख देंगे 0 plus देखो new r final t2 minus t1 हो जाएगा तो t2 minus t1 plus और यहां यहां पर देखो new number of moles आपको दे रखा है 2 दे रखा है तो 2 r t2 कितना है t2 और पास 600 है तो 600 minus 300 कर दो क्या आफ t1 plus 2 r into t4 कितना है डियर 900 minus 1800 ठीक है तो आपको reverse रखनी है तो इसके according अपना answer first answer correct हो जाएगा next question number 49 देखते है two simple harmonic motion with same frequency act यह r जो है वो नहीं है यह by mistake है यहां पर यह क्या हो जाएगा acts on a particle at right angle that is along x-axis and y-axis देखो एक तो है x is equal to a sin omega t ठीक है और दूसरी SHM जो है दोनों का amplitude same है और phase difference क्या है pi by 2 का है तो वो a sin omega t plus a pi by 2 हो जाएगा तो इसको आप क्या लिख सकते हो y is equal to a cos omega t लिख सकते हो हम क्या करते हैं इसको equation number one देते हैं इसको equation number two one square plus two square करेंगे अपन तो क्या हो जाएगा x square plus y square is equal to a square हो जाएगा ठीक है तो the resultant motion will be a circle देखो equation of trajectory circle का equation आ रहे ना इसका मतलाब circle रहेगा अपना answer हो जाएगा fourth ठीक है next question number 50 अपन देखते हैं echo is due to echo जब कोई sound जो है वो sound produce कर रहा है वो किसी large reflecting surface से reflect होके वापस अपने को सुनाई देता है तो उसको हम क्या बोलते है इको तो इस due to reflection of sound तो इसके according अपना answer दो अनिका प्रावर्तन फूट अंसर क्रेक्ट हो जाएगा ठीक है बच्ची थैंक्यू hello class good morning कैसे हो भाई सब लोग बढ़िया बटा आपका दंगल 9 में स्वागत है मेरा नाम संजय अगरवाल आज आपन बटा chemistry का दंगल 9 का जो portion है वो देखने जा रहे हैं उसमें physical inorganic वाले question बटा मैं आपसे discuss करूँगा बटा question 51 क्या कह रहा है देखेगा in the electrolysis of aqueous solution of NaOH 2.8 liter oxygen at NTP was liberated at the anode how much hydrogen was liberated at cathode NaOH के जलिये विलियन के व्यद्युत अबटन में NTP पर anode पर 2.8 liter oxygen मुक्त होती है तब cathode पर मुक्त होने वाली hydrogen होगी तो यहां से अपन simple जो दौनों के लिए बात कर रहा है दौनों के equivalent equal कलने दौनों के तुल्यांक equal कलने तो अपना इसमें easily answer हो जाएगा यहां से अपने oxygen और hydrogen की बात की है तो मैं बोलूं gram equivalent of oxygen is equal to gram equivalent of hydrogen यही बात हुई है यहां से इन दौनों के देखें gram equivalent क्या होता है mole into n factor तो यहां से mole into n factor दौनों के देखें तो अपन बोल सकते हैं mole 1 n1 is equal to mole 2 n2 यहां से अपन mole देखें कितना दिया है oxygen का 2.8 liter NTP या STP पर volume दिया हुआ हो तो उसे कैसे solve करते है mole के लिए given volume upon 22.4 इसका n factor 4 यह आपको पता होना चाहिए echo 2 के लिए 4 होता है यह important भी रहता है यहां पे इधर अपन को volume लिकाना है upon 22.4 और H2 के लिए n factor 2 इससे यह चला जाएगा 2 से यह 2 जाएगा तो यहां से solve करोगे तो भीटा hydrogen के लिए आपके पास में आएगा जो 5.6 liter volume आएगा तो यहां से अपन बोल सकते हैं फर्स्ट option भीटा आपका यहां पे correct होगा कैसे इससे related अपने यहां पे बात कर लिए दौनों के simple gram equivalent को अपन ने equal किया है इसके बाद भीटा next question के अपन बात कर लेते हैं question number 52 अपन को क्या कह रहा है question number 52 बोल रहा है बिटा अपन को the correct statement regarding solid is ठोस के संधर्ब में सही कथन है first cation generally occupies more space than anion in crystal packing second graphite is an example of monoclonic crystal third metal deficiency defect can be seen in feo बिटा ही सही है यह अपनने पढ़ा भी है defects में कि metal deficiency defect धातु नियून दोष जो बात किया जाता है वो अपन को feo में मिलता है तो यहां से बेटा आपका third option correct हो जाएगा तो 52 का simple direct ncrt based question था third option बेटा इसका अपना answer होगा इसके बाद बेटा अपन इसमें next question की बात कर लेते है next question अपन को क्या कह रहा है question number 53 की बात करते है in if half life of first order reaction is two minute then ratio of final rate to rate after two half life is ratio किसका पूछा है initial rate to rate after two half life तो rate initial को यह माल लो और कुछ time बाद मतलब after two half life की बात कर रहा ही है बेटा मैं बात कर लू starting में माल लो अपने पास में one था mole अपनने क्या बोला two half life के बाद में तो बेटा first half life होगी one by two रह जाएगा एक और half life होगी one by four रहेगा बोलिया सही बात है अपनको rate law first order reaction के according में बात करूँ तो r is equal to k a to the power one रहेगा तो अपन initial to final की बात करें तो यहाँ पे इस case से यह case cancel out initially a one था तो after two half life कितना रह गया one by four तो यहाँ से कितना आएगा four denominator denominator numerator हो जाएगा तो अपनको मिलेगा four ratio one तो यहाँ से आपका fifty three का fourth option बेटा c is equal to eight a upon twenty seven r b क्रांतिक ताप की बात कर रहे है गैसों के लिए वह निश्षित आप जिससे उपर उसको द्रवित नहीं किया जा सकता the temperature at which gas cannot be liquefied above this temperature चाहे आप कितना भी pressure क्यों ना लगाओ तो बेटा इधर अपनको पता लग रहा है जो अपना critical temperature है वो आपके e के अंस a के proportional है a आपका wonderful gas constant है जो attraction forces के लिए responsible है और अपन बोलते हैं जितना ज्यादा a होता है उतना gases का liquification easy होता है liquification of gases उतना easy होता जाता है सही बात है तो जितना ज्यादा liquification of gases का होगा उतना ज्यादा a होगा उतना ज्यादा critical temperature होगा यहाँ पर अपन बात करें तो इंदो के लिए तो बात अठा दीजी इंदो में बात करें क्योंकि attraction होगा जितना जादा molecules के बीच में, वहीं पर molecules पास पास आएंगे, उनका liquification easy होगा, तो यहां से इन दोनों में हैं, इन दोनों में भी attraction के लिए बात करें, तो यहां पर बोलते हैं यह dipole dipole, यह अपना wonder wall attraction hydrogen bonding के लिए बात कर रहे हैं, तो यहां पर आपन बोल सकते ह हैं, कि इसमें attraction ज्यादा होगा, जिसमें attraction ज्यादा, यह अपन बोलें, इस gas के molecules का liquification easily किया जा सकता है, comparatively इसके, और जिसका liquification easily हो सकता है, उसके लिए यह ज्यादा, और जिसका यह ज्यादा, उसका critical temperature भी ज्यादा, तो यहां से आपका fourth option, बेटा, correct होगा, next question की बात करते हैं, question number 55, positively charged salt among the following is, बेटा, directly NCRT based अपन बात करते हैं, तो आपको पता है, arsenic sulfide हुआ, copper salt, gelatin, यह आपके negatively salt है, यहां से hemoglobin, आपका positively charged salt होगा, धनावेशित salt होगा, जिसकी बेटा, आपन ने यहाँ पे बात की है, किस तरीके से direct values put करनी है, वो मैंने आपको यहाँ बेटा value का ही नहीं, direct NCRT के line से related है, यह आपको पता होने चाहिए, कौन सा salt positive है, कौन सा salt negative है, इसके बाद next question की बेटा, बात कर लेते हैं, next question क्या कह रहा है, question number 56, which of the following set of quantum numbers is possible, possible पूछ रहा है, तो बेटा, जब भी इस type का question आजाता है, तो कुछ इसके basic point आपको पता होने चाहिए कि principal quantum number N की value L से जादा होती है, ना तो NL के equal हो सकता है और NL से less हो सकता है, यह ध्यान रखिएगा, ऐसा दौनों possible नहीं है, हमेशा NL से जादा होना चाहिए, उसके बाद में यदि आपन बात करें, इधर N और L equal है, इसलिए यह रॉंग, इधर बात करें, L N से बड़ा है, यह रॉंग, यह N और L equal है, यह रॉंग, तो यह correct है, N4, L इससे कम होगा, M की value आपको पता है, minus L से 0 से plus L के बीच में होती है, और S आपको पता है, या तो plus half, या minus half होगा, depend clockwise और anticlockwise किसकी बात कर रहे हैं, तो यहां से आपका second option correct होगा, किस तरीके से simple सा question है, उसकी बटा अपने यहां पे बात कर ली है, इसके बाद बेटा question number 57 की बात करें, 2 liquid A and B, PA0 और PB0 इनके ratio में बताया है, 1 upon 1 ratio 3, ratio of number of moles of A and B in liquid phase, बेटा राउल्टनियम से related question है, यहां पे आपको कि द्रव प्रावस्ता है, या बाश प्रावस्ता है, liquid phase है, या वैपर phase है, इसका आपको ध बातने हैं, तो mole fraction of A in वैपर phase, बेटा ये वैपर phase वाश्प प्रावस्ता में mole से related question important होता है, यह पूछ लिया जाता है, बेटा राउल्ट के according मैं बोल सकता हूं, PS is equal to PA plus PB, यह आपन और आगे बात करें, तो यहां से बोल सकते हैं, PS is equal to XAPA0 plus XBPB0, बेटा यह जो मैंने यह वो लिक्विड फेस में बात कर रहा हूं, कि लिक्विड फेस में क्या होगा, यहां से अपन बात करें, PS की, मिटाए, मोल्स दिया है, इसके corresponding अपनको X से X भी लिकालना है, तो X से क्या होंगे, खुद के मोल upon total मोल, तो यह 1 by 4 आएगा, और XB क्या हो जाएगा, 3 by 4 हो समझ में आगई बात, मोल फ्रेक्शन है, अंश मोल मिन्न की बात कर रहा है, तो यह आएगा, 1 by 4 into 1, plus 3 by 4 into 3, यहां से बात करें, PS क्या रहेगा, 1 by 4 plus 9 by 4, तो यह आपका आएगा, 10 by 4, समझ में आती है बात, बेटा, वहीं पर अपन जब इसकी बेटा, वेपर फेस में बात करेगा, उसके according, partial pressure is equal to total pressure into mole fraction होता है, अंशिक दाब is equal to कुल दाब गुणा मोल भिन, डॉल्टन के अंशिक दाब नियम की बात कर रहा हूं, जो आपन को वाश्प प्रावस्ता में काम में लेना है, यहां से मैं बोल सकता हूँ, A के लिए बात करूँ, तो A का partial pressure जो होगा, A का total pressure, जो आपने P बात कर रखी, into mole fraction, पेटा, XA, XB आपका liquid phase में mole fraction है, जबकि YA, YB आपका vapor phase में mole fraction है, वाश्प प्रावस्ता में mole भिन है, तो यहां से YA क्या आजाएगा आपका, PA upon PS, PA आपको कितना दिया है, 1 by 4, PS आपको कितना दिया है, 10 by 4, यहां से अपन बात करें, 4 से 4 चला गया, तो यह आपका आएगा, 1 upon 10 मतलब 0.1, समझ में आ रही है बात बेटा, तो यहां से simple आपका first option correct होगा, अच्छा question है, important है, इस type के question पूछे जाते हैं, liquid phase और vapor phase दौनों के साथ में, इसके बात बेटा, नेक्स्ट question क्या बोलता है, वो देख लेते हैं, question number 58 बोल रहा है, which has the maximum number of molecules, तो बेटाई देखे सारे molecules में ही बात की, molecule देखे number of molecules पूछे, तो mole into avagadro number करेंगे, बेटाई यहां पर first option दिया है अपनको 8 gram H2, तो यहां से moles लिका लू बेटा मैं, mole क्या आएगा, gram weight upon molecular weight, 4, और यहां से molecules लिका लेंगे, तो molecules क्या आएगा, total number of molecules जो आपके होंगे, वो आपके हो जाएंगे 4 Na, इसके बाद बेटा, second बात कर रहे हैं आपन, 64 gram O2, यहां से mole देखें बेटा, mole क्या आएंगे, gram weight upon molecular weight, तो यहां से 2 आया, और यहां से यदि आपन total number of molecules की बात करेंगे, तो total number of molecules क्या हो जाएंगे आपके, 2 Na, total number of molecules, तो आएंगे 2 Na, इसके बाद आपनको H2O का 3 mole direct दिया है, तो इसके लिए मैं direct molecules बता सकता हूँ, 3 Na होंगे, जबकि इसमें mole कितने हो जाएंगे 0.5, तो इसके respect में molecules कितने आएंगे 0.5 Na, तो सबसे ज़्यादा आपके आ रहे है first option में, तो यहां से आपका 58 का, बेटा, कौन सा option correct होगा, first option correct होगा, कैसे, यह मैंने आपको solve करवा दिया है, पहले mole लिकाला, अगे बात कर लेते हैं, आपको क्या कह रहा है, conjugate acid of SCO3-, तो conjugate acid के लिए आपको simple पता है, क्या करना है, add H+, SCO3- में H+, add करोगे, तो H2CO3 आ जाएगा, इसमें ज्यादा सोचना ही नहीं है, सीधे सीधे आपको यहां से पता लग गया, third option आपका correct होगा, ठीक है बेटा, इसके बाद इसमें आगे और बात कर लेते हैं, question number 60 क्या कह रहा है, 60 बेटा, आपके chemical kinetics से related है, एक chemical reaction है, जिसका rate constant double हो जाता है 10 degree पर, मतलब temperature coefficient की बात कर रहा है, ताप गुणा की, जो प्रते एक 10 degree में अपने को दुगुना करता है, अपने जनरली पढ़ते है, two times करता है, इसके लिए temperature coefficient को mu से बताते हैं, जिसकी value जनरली 2 से 3 के बीच में vary करती है, तो बोल रहा है, जब इसका temperature 25 से 55 कर यहाँ पर double, यहाँ पर double, यहाँ पर double, कितनी बार double हुआ है, three times हुआ है, तो यहाँ पर आएगा two the power three times double होगा, तो यहाँ से यदि पहले था r, और two the power three times double होगा, तो यह कितना आ जाएगा, eight r, तो यहाँ से fourth option होगा, temperature coefficient की बात कर रहा है, ताप गुणा की, जो every 10 degree Celsius में ख 65 में three times, तो two the power three times, temperature coefficient को mu बता दिया, इसकी value कितनी बोली है, इसने double, तो यहाँ आपना two आ गया, two की power three, तो यहाँ से eight r आपको मिलेगा, इसके बाद बेटा, next question की बात करते हैं, question number 61, mass of silver deposited at cathode bypasses of 9.65 ampere current for thousand second days, तो बेटा है, simple आपके faraday law से related है, फेराडे law के accordion के अपन बात करें, first law में, तो w is equal to z i t, आपको मिलता है formula, z आपका electrochemical equivalent होता है, वेद्यूत रासाइनिक तुल्यांग, जो क्या होता है आपका, तुल्यांग की बार upon faraday, equivalent weight upon faraday की बात करते हैं, तो यहाँ से आपन से बात किसकी की है, silver की, ag की की है, तो ag क यहाँ के लिए आपको पता है, इसका तुल्यांग की बार equivalent weight 108 upon f, f का मतलब 965 00 होता है, current आपके ampere में होना चीए, जो already ampere में दी है, time second में होना चीए, जो already second में दिया है, थोड़ा solve कर लेते हैं, w is equal to 108 into 9.65 into 1000 upon 965 00, यहाँ से ही अटाया, 2 0 आ गए, 1, 2, 3, 1, 2, 3, इसको बेटा देखा, यह 10 times गया, तो यहाँ से solve किया, तो simple 10.8 gram अपन को मिल रहा है, directly calculation based question था, simple fee calculation थी, Faraday का first law आपको इधर apply करना था, यहाँ पर यह जरूर याद रखें कि time को अपन को second में लेना होता है, जबकि current को अपन को ampere में लेना है, इस चीज़ का आपको यहाँ पर clear पता होना चीए, चलें बेटा आगे, इसके बाद बेटा आपन next question की यहाँ पर बात कर लेते हैं, question number 62, आपको क्या कह रहा है, which of the following pair don't have the nearly same size, तो भीटा यह अपना periodic table से related है, आपको पता है, ZR, HF, length night contraction के कारण, almost to same size show करते हैं, ऐसा ही NBT है, तो यह तो same size है, यह नहीं होगा, यह नहीं होगा, यह DD contraction परते हैं अपन, 3D series में, तो वहाँ पर बात करते हैं, Fe, cobalt, nickel की, यह भी नहीं है, तो यहां से MN और Fe आएगा, वैसे NCRT के data के according भी आप देखोगे, तो यहां पर 151 और 141, मतलब around 10 से related, इनमें difference आ रहा है, और वैसे आपको पता लग गया, यह दौनों आपके length night contraction, यह आपका 3D series में देखते हो, Fe, cobalt और nickel, almost same size, तो बहुत ज़्यादा difference नह में difference आ रहा है, तो यहां पर आपका 62 का fourth option, बेटा, correct होगा, कैसे, इसकी बात मैंने आपसे कर लिए, यह मैंने आपको यहां पर बता दिया है, इसके बाद में next question की बात करते हैं, question number 63, क्या बोल रहा है, metal which cannot be extracted by smelting process is, बेटा, यहां पर बात की है, कि वैदातु जिसे प्र स्ट्रगलन विदी में आपन बात करते हैं, aluminium, aluminium को नहीं किया जा सकता है, बेटा, समझ में आर यह बाद, direct NCRT का लाइन से उठाया हुआ question है, तो बेटा, यह इस टाइप के question भी एक बार आपको ध्यान रखने होंगे, इसके बाद, बेटा, next question की बात कर लेते है, question number 64, क्या effect याद आगया होगा, वहाँ पर अपन बात करते हैं, कि जब भी metal और carbonyl bond को देखते हैं, तो अपन क्या बोलते हैं, यहाँ पर कई बार, वैसे तो CO ligand है, तो ligand यहाँ से electron pair देगा, तो यहाँ से coordination bond बनेगा, जो sigma bond की तरह treat होगा, लेकिन कुछ cases में कभी-कभी metal का भी भर field orbital, वो अपने electron को carbonyl के empty orbital को दे देता है, तो यहाँ पर एक bonding और हो जाती है, जिसे pi bonding कहते हैं, इससे metal और carbon के बीच में bond order increase हो जाता है, बंद करम, bond strength increase हो जाएगी, stability increase हो जाएगी, जबकि bond length क्या हो जाती है, decrease, तो यहाँ पर चारो option के according बात करें, तो यह देखो, यह neutral, zero charge, यहाँ MN पर प्लस charge दिया है, यहाँ minus, तो इस option में देखो, metal के पास जतना ज्यादा negative charge होगा, उसके electrons उसके पास होने की tendency उतनी ज्यादा होगी, तो जितने ज्यादा इसके पास electron होने की tendency होगी, pi back bonding की tendency उतनी ज्यादा होगी, तो इसका मतलब pi back bonding जैसे जैसे बढ़ेग होगा, यह याद रखना, strength order को अपन यहाँ पे कैसे देख रहे हैं, यह आपको पता होना ची, यहाँ पे आपको बता दिया, bond order बढ़ेगा, तो bond length decrease होगी, और bond order आपके किस के होता है, strength के stability के proportional यहाँ पे होता है, तो जितनी ज्यादा metal के पास electrons होने की tendency होगी, उतनी ज्या अपन यहाँ पे बात कर ली है, इसके बाद question number 65, in which of the following PP bond is present, तो आपको इसमें एक एक को देखना है, मैं आपको direct बता देता हूँ, second वाले option में यदि आपन बात करें, तो यहाँ पे direct अपन को PP bond मिलेगा, एक बार valency वगरा चेक कर लेते हैं, सही है क्या, उसके बाद आप P2 और आपको O6 मिल गया, तो यहाँ पे PP direct bond है, और इसने यही पूछा था, किसमें PP bond direct present है, तो यहाँ से 65 का आपका second option बेटा, correct होगा, ओके बेटा, इसके बाद आगे देख लेते हैं बेटा, question number 66, क्या बोल रहा है, in which of the following pair, both the species have iso-structural, बेटा, बोथ the species के लिए क्या पूछ रहा है, किसमें यह iso-structural है, इसके लिए अपन से बात कर रहा है, तो बेटा, iso-structural के लिए, जैसे first option को मैं देखता हूँ, XEF2, chemical bonding से related है, यह second है आपका BECL2, यहाँ पे बेटा, आपको पता लगा, 2 sigma है, और 3 lone pair है, तो यह कैसी geometry हो गई, linear, lake ही हो गई, जबकि यहाँ पे अपन बात करें, BECL2, तो यहाँ पे भी बेटा, आपको पता लग गया, 2 sigma है, तो यहाँ पे भी अपन को यह कैसा मिल रहा है, linear ही मिल रहा है, तो यहाँ से अपन इसको बोल सकते हैं, first में ही आपका same iso-structural है, अप जबकि आपका linear है, यह भी आपका linear है, जबकि इसमें देखें बेटा, यह आपका linear है, लेकिन यह आपका angular है, यह wrong, इसमें देखें, यह आपका pyramidal है, यह आपका linear है, यह wrong, इसमें देखें, यह आपका linear है, यह आपका angular type मिलेगा, तो यह भी रहा है, तो यहाँ से आपका first option बेटा correct होगा कैसे उसको अपने चर्चा कर ली है okay next बेटा इसमें question number 67 की बात कर लेते हैं क्या बोल रहा है hybridization involved in complex k3 co ox3 बेटा यह oxalator की बात कर रहे है strong ligand इसमें यहाँ पर अपन बात करें एक तरीके से तो यहाँ पर co पर charge कितना आएगा 3 plus x minus 6 is equal to 0 x is equal to plus 3 आएगा co का बेटा plus 3 में configuration देखें वैसे atomic number 27 तो यहाँ से अपन इसको बोल सकते हैं वैसे होता है 4s2 3d7 बट यह है तो इसको अपन क्या लिख देंगे 4s0 3d6 समझ में आ दिया बात बेटा coordination number यहाँ पर 6 है octahedral complex है तो अपन यहाँ पर किसके accordingly बात कर लें अपन यहाँ पर CFT theory के according बात करें तो वहाँ पर अपन को पता है EG orbital ऊपर होते हैं डायरेक्ट लिख रहाँ यह अपना energy diagram वगरह बना के अपन पांचो orbital के लिए बात करते हैं और T2G orbital नीचे होते हैं electrons field starting करें यह आपकी crystal field splitting energy होती है OX के case में बढ़ा हो जाएगा तो यहाँ पर आपन बात करें 3d6 में 1, 2, 3, 4, 5, 6 हमको empty orbitals coordination number के equal चाहिए होते हैं हमें उतने रिक्तकक्षक चाहिए होते हैं जितना उसका sum and way संख्या है तो यहाँ से 2 तो यह आ जाएंगे D2 बाकी आगे वाले sp3 जामिती मतलब जो geometry है वो यहाँ पर अस्टपल किये ही रहेगी आपकी octahedral ही रहेगी तो यहाँ से simple के वल hybridization पूछा है तो D2 sp3 आपको मिल जाएगा simple cft के rule के according electrons fill करना था जो मैंने आपको बताया किस तरीके से होगा ओके बेटा इसके बाद इसमें next question की बात करते हैं question number 68 क्या कह रहा है यह आपके chemical bonding से related आ गया correct order of stability बेटा अभी पीछे भी अपने बात की थी कि आपका bond order proportional to stability मतलब strength के लिए अपन बात कर रहे होते हैं जो inversely proportional होता है bond length के यहां से अपन को species क्या दी है O2 O2 plus O2 minus O2 minus 2 bond order के लिए आपको direct electrons की according trick पता है यहां से electron 16 यहां 15 यहां 17 यहां 18 इनके corresponding bond order देखें तो यहां पे 2 यहां पे आपका कितना आ जाएगा आपको पता है 14 electron के लिए bond order 3 होता है तो 14 के लिए 3 है तो 15 के लिए 2.5 फिर 2 कम होता जाता है फिर 1.5 फिर 1 stability का order पूछा है वो bond order के proportional है बंद करम के proportional है समानुपाती है तो सबसे ज़्यादा आएगा आपका O2 plus उससे कमाएगा O2 उससे कमाएगा O2 minus उससे कमाएगा O2 minus 2 तो इसके according O2 plus O2 O2 minus O2 minus 2 तो यहाँ से आप सीधे बोल सकते हो कि आपका fourth option beta correct है कैसे इसकी बात अपने कर लिए सिंपल सा ये trick आपको यहाँ पर पता होनी चीए और आपको फता है 14 electron के लिए bond order 3 होता है उससे आगे जाओ या पीछे जाओ 0.5 से वो decrease होता है तो 68 का आपका यहाँ से fourth option beta correct है कैसे इसकी बात अपने यहाँ पर कर लिए इसके बात question number 69 की बात करें a shape of NiCO4 and NiCn4 minus 2 beta NiCO4 को अपन चेक करते हैं तो यहाँ से आपको पता है कि Ni0 है मतला neutral state में metal carbon bond में metal carbonyl bond में आपको पता होना चीए metal neutral रहता है धातू carbonyl bond में इसका परमाणुक्रमांग 28 इसको देखें तो बोल देंगे 4s2 3d8 बेटा इसको electrons fill करेंगे तो यह आपका strong ligand है strong ligand आपका pairing करा देगा तो यहाँ से अपन बात करें पहले 8 electrons को अपन ने fill किया यह 2 electron यह 4s2 यह 4p यह 3d because यह ground state है excited state में यह pairing होगी pairing होगी तो अपन को ऐसी position मिलेगी ठीक है बेटा यहाँ पे अब अपन बात करते हैं कि 4s में भी तो electron है इनका क्या करेंगे बेटा जब strong ligand हूँ CO strong ligand है उस case में 4s में यदि ऐसी condition बनती है तो 4s का electron अपने से higher energy में transfer हो जाता है higher energy कैसे देखते हैं n plus l rule के according तो यहाँ से देखेंगे इसके लिए n plus l की value 3 इसके लिए 4 sorry 5 इसके लिए n plus l की value 4 है n plus l की value चेक कर लो 4s में चेक करोगे n plus l की value तो कितना आएगा 4 plus 0 4 जबकि 3d में चेक करोगे n plus l की value क्या आएगी तो 3 plus 2 5 तो higher energy में transmit हो जाता है तो अपन को क्या मिलेगा इधर से electrons फिल करके देखोगे तो यह पांचों orbital इधर बढ़ जाएंगे हमको coordination number के बराबर empty orbitals चाहिए और इधर coordination number कितना है इसका 4 इधर भी coordination number कितना है इसका 4 तो यहां से hybridization मिलेगा आपको इसका sp3 जो कैसी shape का होता है चतुश फल की है tetrahydral तो niCO4 का tetrahydral होगा मतलब यह दौनों option तो wrong वहीं niCn4-2 की बात करूँ तो बैटा पता होना चाहिए आपको niCn4 यहां पे cn भी strong ligand है ni आपका plus 2 में इसका मतलब 4s0 3d8 होगा strong ligand है पेरिंग करा देगा तो अपनको coordination number कितना है इसका 4 तो 4 orbital ची है तो hybridization क्या आएगा DSP2 और shape होगी आपकी square planar तो यहां से आपका पहला tetrahydral दूसरा square planar second option आपका correct है important question है niCO4 कहीं न कहीं यह पूछ लेता है समझ में आगई बात यहां पे 4s का electron यहां क्यों आया क्योंकि strong ligand की presence में n plus l के according higher energy में jump कर लेता है इसके बाद बेटा आपन इसमें आगे और बात कर लेते है next question 70 क्या कह रहा है simple hydrogen से related question है hydrogen वाले chapter से water gas और producer gas क्या होती है water gas तो CO और H2 producer gas CO और N2 direct बेटा theoretical question है इसमें कुछ भी समझाने का नहीं है अब direct बता सकते हो कि इसमें जो options हैं उसके according बात की है तो यहाँ से आपका first option बेटा correct होगा ठेक है बेटा इसके बाद next question number 71 की बात कर लेते है the solubility of following sulfates are in order solubility पूछा है sulfates के लिए बात कर रहे हैं अपन यहाँ पे तो sulfates के लिए बेटा अपन बात करें अपनको पता है top two bottom आने पे size increase होता है size increase होगा तो hydration energy decrease होगी बोलो सही बात है गया और hydration energy decrease होगी तो आपकी solubility भी बेटा क्या हो जाएगी simple decrease हो जाएगी तो बेटा mgca, srba की solubility decrease होगी यही पूछा है अपन से तो यहाँ से 71 का आपका सीधे सीधे fourth option बेटा correct होगा ठेक है इसके बाद बेटा आपन next question की बात कर लेते है question number 72 क्या कह रहा है the ore of iron तो बेटा iron के लिए आपको direct ore बताना है कौन सा है तो इसमें आपको सारे ores बता रखें उनके according लिए अपन यहाँ पे बात करेंगे तो आपने पास में iron का ओर कौन सा होता है hematite ही होता है याद आजाना चीए आपको metallurgy में अपनको ISK के लिए बात किये तो आपने को iron लोहे के लिए बात करें तो इसका ओर क्या होगा hematite direct theoretical based question है तो बेटा ऐसा नहीं theoretical based question भी अपनको अच्छे से देखने है क्योंकि इन में से भी पूछा जा सकता है इसके बात question number 73 neutral oxide आप से पूछा है उदासीन ओक्साइड कौन सा है तो CO2 तो generally अपने अमलिये माल लेते हैं Na2 अपना शारिया आजाएगा Al2O वैसे याद रखना वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर पहले अमलिये होते हैं फिर उदासीन फिर आपके शारिये मतलब ऊपर acidic फिर बीच में neutral amphoteric और फिर लास्ट में आते-आते क्या हो जाते हैं basic तो यहाँ से CO आपका correct है neutral oxide है समझवारी है बात बेटा तो 73 का आपका third option correct है डारेक्ट ध्यान रखने वाला question था Hello friends, myself Nadeem team chemistry तो आज हम लोग solution कर रहे है dungal 9 का और मैं आपको solution कराऊंगा organic chemistry ठीक है तो जैसे question number 74 में organic start है in which of the following compound carbon chlorine bond distance is minimum तो card देखो यहाँ पर इस वाले को देखो आप इस वाले को देखो आप इसमें यहाँ loan pair है loan pair single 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 bond collector यहाँ पर देखो resonance है इसमें क्या जाएगा resonance तो थोड़ा यहाँ पर क्या हो जाएगा CH double bond CL positive negative तो यहाँ partial double bond character आ रहा है यहाँ देखो loan pair single single loan pair single तो बाकी सभी में single bond है carbon chlorine के बीच में और इसमें due to resonance there is a possibility of there is a partial double bond character due to resonance तो इसने पुछा क्या distance minimum तो हम जानते हैं और general order क्या होता है यह क्या होता है triple bond less than double bond less than partial double bond less than single bond order of bond length तो single bond से तो इसमें क्या होगा कमी होगा तो answer कौन सा अपना चला जाएगा यह वाला next चलते हैं the correct order of increasing dissociation constant dissociation constant मत्दाब तो आप जानते हो acidic behavior acidic behavior is directly proportional to ka yes तो अब आप देखो यह तो सबसे ज़्यादा होगा minus r minus r minus r यहां मेटा पर है तो minus r यहां लगेगा minus r यहां लगेगा minus r पहले r पर देख लेते हैं लेकिन यहां पर आप जानते हो कि ortho nitro phenol is little less acidic than paranitro phenol due to intermolecular hydrogen bonding तो सबसे ज़्यादा HD कौन सा होगा third third सबसे ज़्यादा os ו अब देखो third सबसे ज़्यादा oil सबसे कम sd कौनसा होना है 4 कम से कम यहां minus r minus r तो लग रहा है सबसे कम कौनसा होना है 4 यहां पर पर ंश और इन दोनों में ortho nitrogen फिर हो गया सेकेंड फिर हो गया था, ठीक है? next which is most basic, देखो यहां पे जो loan pair है, वो resonance में है, मतलब यह sp2 hybridized है, यह देखो जो यहां, यहां पर एक ध्यान रखना, यह है पहले तो, यह h है, यहां पर n नहीं है, यह क्या है? h, h है यह, ठीक है? तो यह loan pair है यहां पे, and it is sp3 hybridized, यहां पर loan pair resonance में तो नहीं है, बट sp2 है, यह देखो resonance में है, तो localized जो है, localized यह भी है, localized यह भी है, इन में तो delocalization है, तो availability वैसे भी कम हो जानी है, बट यह sp2 hybridized और यह sp3 है, इस character जादा रहता है, तो basic power क्या हो जाता है? कम हो जाता है, तो सबसे ज़्यादा basic कौन सा होगा हमारा second? नेक्स्ट plus r, बट आप जानते हो, इसका minus i plus r पर क्या होता है, dominating होता है, तो most stable, अब आप जानते हो, जो plus r है, ना, कम से कम ऐसे तो लिखी सकते है, plus h है, plus i directly proportional to stability of carbocation, कह सकते हैं इतना, तो अगर इस पे देखा जाए, तो हमारा answer कौन सा चला जाएगा, most stable का कौन सा चला जाएगा, third answer, yes. Next question, which of the following, which of the following alkene, which of the following alkene, has a, alkene has a hyperconjugation structure that shows geometricalizing, एक तो hyperconjugation, hyperconjugation directly proportional to क्या होता है, alpha h, ठीक है, और साथ में gi i भी शो करना चाहिए, gi i भी शो करना चाहिए, मलब restricted rotation, attached with two different group, तो देखो, यहां restricted rotation है, but two different group नहीं है, तो यह gi नहीं शो करेगा, यहां पर restricted rotation है, दो different group नहीं है, तो gi i नहीं शो करेगा, यहां पर restricted rotation है, dेखो, h, इधर से, इधर से c s3, यह gi i show कर रहा है, यह gi i show कर रहा है, अब साथ में hyperconjugation भी शो करना चाहिए, तो देखो, इधर से यह alpha hydrogen, alpha, यहां भी alpha है, यहां भी alpha है, तो यह compound, अब इसमें देख तो आंसर अपना कुन समझाएगा, थर्ड, नेक्स्ट, देखें, वे चार्ड फॉलिंग रेक्शन इस एक्सपेक्टेड टू अकर क्वांटिटेटिवली, क्वांटिटेटिवली, कौन से विक्रिया, गुडात्मा गुरूप से प्रेखो, तो देखो, यह होता क्या, जैसे मा more acidic, और इससे यह क्या है, less acidic है, less acidic, तो less acidic वाले से more acidic तो नहीं बन सकता, तो यह तो गलत हो गया, अब यहां से देखो, क्या बना है, NH3, अब आप जानते हो, अगर आपको याद हो, तो इसकी electronegivity होती है, करीब-करीब 3.2, और इसकी electronitrogen की electronegivity कितनी होती है, 3, तो यहां more polarity है, मतलब यह ज्यादा acidic है, और ऐसे भी आप कह सकते हैं, यह SP hybridized है, तो यह ज्यादा acidic है, और यह वाला क्या है, कम acidic, तो ज्यादा से कम acidic तो बनता है, more acidic compound generate करते हैं, less acidic को, बड़ उल्टा नहीं होता, यह तो है possibility, अब देखो, अलकेन से तो कोई reaction नहीं, यह बेस है, और तो यह सब reaction तो possible ही नहीं है, यह तो possible ही नहीं है, यह तो possible ही नहीं है, यह possible था, बट यह less acidic है, more acidic generate नहीं कर सकता, हाँ, यह more acidic से less acidic generate हो सकता, तो answer कौन सा हमारा चला जाएगा, second. Next, Match the column, R, C, L, यह कौन सा reaction होता है, फिंकल्स्टीन, फिंकल्स्टीन, तो फिंकल्स्टीन कहां पर है, A का हो गया P, AGF, स्वार्ड्स reaction, तो B का हो गया R, B का हो गया R, और यह आप जानते हो, Border, Simony reaction बुलते हैं, Simony नहीं बुलते है, Border, Hans, Dicker reaction बुलते हैं, अगर यहाँ पर I2 ले ले लेते हैं, जब, तो Simony reaction, Ester बन जाता है, फिर वहाँ पर, यह हो गया हमारा, यह, तो name reaction है, याद रखना है, तो A का P, और B का R, A का P, B का R, A का P, B का R इसी में आई रहा है, थर्ड हो जाएगा, yes? Next one, the order of reactivity of the following compound, SN1 reaction बोल रखा है, तो हम जानते हैं, SN1 reaction, SN1 reaction is directly proportional to stability of carbocatine, stability of carbocatine, अब carbocatine बना लेते हैं, यहाँ पर देखो, तो देखो, जैसे C6H5 CH2BR, यह हटाया, यह carbocatine, ठीक है कोई बात में, दूसरा वाला, C6H5, दो C6H5 है, C6H5 मतलब बेंजीन हो गया, यहाँ H हो गया, यहाँ BR हो गया, यह हटाया, यहाँ carbocatine आएगा, फिर है, C6H5 CH, C6H5, CH, BR, CH3, ठीक है, यह हटाया, यहाँ carbocatine आएगा, फिर है, C6H5C, BR, यहाँ है, बच्चे, CS3, और यहाँ पहस, C6H5, यह हटाया, यहाँ carbocatine आएगा, अब देखो, रेजुनेंस है, रेजुनेंस स्टेबलाइज, ज्यादा रेजुनेंस है, यहाँ भी ज्यादा रेजुनेंस है, हारेजुनेंस है, तो यहां एक बेंजीन आप एक वह साथ बोत एक बेंजीन साथ फर और हमार बेंजीन के साथ। जो सबसे यहां गया और एक पाझार अलगार यहां तो अंहीं हो जाएगा छाझाएना। सा 3rd, ठीक है, next, most stable product, तो देखो बच्चे, H, यह हो गया ऐसे, कार्बो केटाइन बन जाएगा यहाँ पे, यह OH2 पॉजिटीव पहले तो बनेगा, और जोनियम आयन, यह इधर गया, यह इधर गया, यह यहाँ पर है, यह इधर गया, तो पहले कार्बो केटाइन बनाते हैं, कार्बो केटाइन बन गया, अब आप देखो, अगर मैं यहाँ से 1-2 मिथाइल कराता हूं, तो यहाँ कार्बो केटाइन बनेगा, और इधर से भी 1-2 मिथाइल करा देते हैं, तो यहाँ कार्बो केटाइन बनेगा, ब तो अब देखो क्या बन रहा है यह इधर यह इधर हो गया यहां पे है यह यहां पे है यह हो गया double bond और यहां पर आगया positive charge है ठीक है heat तो डाला ही है यहां पर आप balance करोगे तो यह चाहेगा elimination कुल मिलाकर हो जाना है यह हमारा final जो product बनेगा major वह कुछ इस type का बनना चलिए अब ऐसा देखो कहां पर है second answer हो जाएगा second answer हो जाएगा next question which are the following reaction will give chiral primary primary as a major product देखो यह है oxy-mercuration demercuration वो मारकुनी cough देता है तो इसमें जो OH आएगा वो यहां आएगा dilute S3PO4 carbocation mechanism के थ्रू जाएगा वो carbocation अपनी यहां बनाएंगे यहां ही आएगा तो देखो यह primary तो बनी नहीं रहा है यह आएगा तो tertiary यह आएगा तो tertiary यह क्या है hydroboration oxidation hydroboration oxidation anti-mercuration का product देता है तो इसमें यहां पर आ सकता है तो हमारा chiral viral तो छोड़ो हां chiral भी देखना पड़ेगा क्योंकि यहां नननो दीज भी answer है तो एक बार यहां पर लगाते हैं तो इसका आजाएगा CH3C C2H5 और यहां पर हो गया H और इधर देखो यहां पर CH2 और नेगेटिव पार्ट यहां पर आ गया अपना इस तो यह primary है बिल्कुल सही है primary alcohol और साथ में देखो यह वाला center यह वाला देखो यह वाला chiral है कि नहीं 1 2 3 4 chiral भी हो गया तो answer कौन सा हमारा चला जाएगा first answer हो जाएगा next question तो इसमें x small of h i consumed x plus y निकालना है तो इस पर देखो आप देखो यह तो कुछ ही stress है अब यहां तो resonance में है यहां तो resonance में यहां partial double bond character रहे है यहां से break होएगा नहीं यहीं से break होगा और इधर आएगा h इधर आएगा i तो पहला वाला जो product बनेगा first जो product बनेगा यह हो गया और c h 3 i यह बनेगा one mole consume हुआ है अब दूसरे वाले में देखो दूसरे वाले में o c h 3 किया इधर आगया h इधर आगया i अब देखो क्या हो रहा है यह हो गया o h yes और बना c h 3 i अभी देखो x से का मिला एक स्मोल मैक्सिमम यहां अभी एक बार और यूज हो सकता है h i से reaction कराओगे यहां देखो lone pair यह इधर यह निकल जाएगा यहां से कुछ carbocation type का बनेगा यहां पर और i हमारे पास माइनस है attack मार देगा final product हमारा हो जाएगा cyclo यह आजाए तो एक मोल यहां use हुआ एक मोल यहां use हुआ एक मोल अब यह फर्दर तो जा नहीं सकता है h i क्योंकि यहां तो resonance stabilized है तो यह break नहीं होने वाला तो x कितना है 1 और यह कितना है 2 तो answer कितना हो जाएगा x plus y का 3 moles next देखो next question which of the following reaction which of the following reaction will not yield phenol will not yield phenol इधर से करते हैं देखो high dough process आपने पढ़ा होगा dough process in CRT में दिया है high temperature and pressure पर तो यह benzyne में नहीं के थुरू जाता है तो यहां पर तो बन जाता है by dough process dough process आपको in CRT में मिल जाएगा doughs process Olium, Olium यहां देखो Olium का मतब H2, H2O7 मतब Sulphonation हो गया Sulphonation हो गया SO3H, base डाल दिया साथ में आपने, base डाल दिया, base डालोंगे तो यह क्या हो जाएगा Sodium Sulphonate type का कुछ बन जाएगा SO3 Na, अब heat कर दिया, heat कर देते हो तो SO3 क्या हो जाता है निकल जाता है, heat करोगे तो SO3 निकल जाएगा और यहां पर क्या है, अलग से H+, भी डाला है H+, यहां आपकर जोड़ी है तो finally यह कुल मिला के क्या बन जाएगा अपना, benzene यह देखो इसका तो यहां से यहां से भी बन जाएगा यहां से भी बन जाएगा यहां से भी बन जाएगा यह हो गया हमारा sorry यह देखो यह बन गया SO3H ठीक है SO3H NaOH बेस भी है, ठीक है, substitution यह निकलेगा किस तरह से Nucleophile की तरह OH- यहां पर आगया OH- जब आएगा यहां पर तो OH- की form में रहेगा नहीं वह होता क्या acid-base reaction करके क्या बन जाता है अपना O-N की form में रहता है अब इसलिए extra H-plus डाला है extra H-plus डालोगे तो phenol देगा इसको क्या बलते है Ipsosubstitution हाँ सही है यह phenol देगा ठीक है और यह तो दे दिया डो process इसका आप देखते हैं तो यह आप जानते हो benzene diisunium salt benzene diisunium salt बन जाता है positive x negative अब आप कर heat किया आपने आप जानते हो यह exist किस पर करता है 5 या below 5 degree centigrade heat करके water डाल दिया यह निकला और water क्या provide करेगा यहां पर OH पर देगा तो ध्यान दखना भाई Ipsosubstitution होगा Ipsosubstitution Ipsosubstitution से OH आएगा इसमें देखो NaOH डाल तो जरूर दिया है H plus भी डाल दिया आपने लेकिन आप जानते हो कि heat डालना पड़ता है because यहां पर क्या है partial double bond करेक्टर ऐसे नहीं निकलने वाला है इसलिए NCRD में देखो कि dose process में यहां पर heat दिया हुआ अगर heat नहीं डालो के तो नहीं निकलने वाला ही है तो which of the following ratio will not yield phenol इसमें best कौनसा हमार आंसर चला जाएगा first answer चला जाएगा ठीक है इसका ध्यान रहे it is Ipsosubstitution Ipsosubstitution Olium बनता है SO3H and OH से क्या होता है वो substitute है heat भी डाला है तो SO2, SO3 महां से क्या होता है निकल जाता है फिर अपने पास में section B में बात कर लेते हैं question number 86 maximum number of electron associated with L is equal to 1, M is equal to 0 in mg atom magnesium परमाणू में L बराबर 1 और M बराबर 0 वाले अधिक्तम electron है magnesium का atomic number होता है 12, 1s2, 2s2 2p6, 3s2 L is equal to 1 तो आपको पता होना चाहिए L की value S के लिए 0, P के लिए 1 D के लिए 2 और F के लिए 3 होती है तो यहां से 1 के लिए अपन बात कने P orbital की बात हो रही है P orbital आपका ये वाला है इसमें आपको पता है Question number 87 pH of tend to power minus 2m CaOH twice aqueous solution is बेटा यहां से अपन बात करें तो ये बेटा आपको पता लग गया है इसमें 2 OH है मैं बोल सकता हूं CaOH का twice break करूं तो क्या होगा Ca plus 2 plus 2 OH minus तो यहां से वही Ce 00 C minus C alpha C alpha 2 के लिए क्या आएगा 2C alpha तो यहां से मैं POH की बात करूं तो वह क्या आएगी minus log OH minus ion की concentration minus log 2C alpha क्योंकि 2 OH है यहां से अपन POH को आगे solve करें तो minus log 2C concentration दिये 10 to power minus 2 alpha बेटा यहां पर यह strong है strong के लिए अपन 1 माल लेते है strong base में consider करके जब तक नहीं बता है अपन 100% आएना इस दुमान के चलेंगे तो यहां से अपने पास में POH आएगी minus log 2 और minus log tend to power minus 2 भाई log m into n log m plus log n होता है यह minus अंदर आ गया यहां से यह आगे आ जाएग log की property से क्योंकि log m to the power n क्या होता है n log m तो यहां से क्या मिलेगा अपन को POH is equal to 2 minus log 2 तो यहां से 2 minus 0.30 तो around 1.7 आएगा POH आपसे पूछा क्या है pH ध्यान रखें वेटा confused नहीं हो देखो पहला option आपको यही दिया है तो आपसे POH नहीं पूछा है आपसे pH पूछा है क्या पूछ रहा है यह चीज आपको पता होनी चीए जिससे इस टाइप के question आप generally गलत नहीं करो क्या पूछ रहा है यह चीज आपको पता होनी चीए उसी के accordingly यहां पे बात की जाएगी तो यहां से बेटा अब आपन यदि इसमें बात करें इसको solve करें तो pH क्या होगा हमको पता है pH is equal to 14-poh क्योंकि दौनों का sum 14 होता है तो यहां से 14-1.7 करोगे तो 12.3 आएगा इसके according third option आपका correct होगा समझ में आती है बात बिटा इसके बाद next question देख लेते हैं क्या बोल रहा है question number 88 if the solubility product of baso4 ba plus 2 की concentration और SO4 minus 2 की concentration solubility product विलेता गुणनफल क्या होता है आयनों की संद्रताओं का गुणनफल संत्रप्त विलेन में saturated solution में ions की concentration उनका product तो यहां पे यह दिया है अपनको अब जब इसमें अपनने 0.1 M BaCl2 add कर दिया पहले मैंने इनकी concentration माल ली की S S जैसे यह add किया तो KSP तो constant ही रहेगा temperature पे fix है अब इतना ही temperature है यह तो fix रहेगा तो change इसमें हो रहा है BaCl2 डाला तो पहले तो S थी 0.1 BaCl2 और डाल दिया तो S plus 0.1 हो गई इसकी और sulfate की S ही रहेगी KSP कितना दे रखा है आपको 1 into 10 to power minus 10 इसको solve किया S square S square plus 0.1 S आपको पता है S की value पहले से ही कम है, sparingly soluble solved है तो उनकी higher powers उच्छ गाते और भी कम होंगी तो इनको अपन negligible मान सकते है 0.1 S is equal to 10 to power minus 10 तो S is equal to क्या हो जाएगा, simple आप बता सकते हो S is equal to, यह 10 to power minus 1 है कम हो गया, तो 1 into 10 to power minus 9 हो जाएगा और solubility की unit, mole पर liter तो यहाँ से आपका first option correct होगा, कैसे इसकी चर्चा मैंने आपसे कर लिये यह आपको logic बता दिया है, किस तरीके से इसको solve किया है इसके बाद बेटा next question की बात कर लेते है question number 89 क्या कह रहा है consider the reaction delta H दिया है, delta U पूछा है, 1.5 mole के लिए तो यहाँ से इस reaction की according delta NG लिखा लूँ तो liquid का आएगा ने, तो इसकी according 6 minus 15 by 2 तो minus 1.5 आएगा delta H और internal energy में relation पता है, delta H is equal to delta U plus delta NG RT तो यहाँ से आपका delta H यह delta U अपनको calculate करना है delta NG minus 1.5 R 8.314 temperature आपको दिया है 27 degree मतलब 300 Kelvin यह kilo में है तो यह भी kilo में लिकालना है तो 1000 का divide कर दो यहाँ से अपन delta U calculate करेंगे, delta U आप calculate करोगे तो यह approximately बेटा जो आपके पास में आएगी वह approximately अपन मानके चल रहे है यह आपका आता है समझ में आरी यह बात बेटा यह यहाद रखिएगा यह कितने के लिए आई है पर मोल के लिए जबकि आपसे कितना पूछा है 1.5 इसलिए इसका first option नहीं होगा माइनस में आएगी क्योंनी होगा first option फिर से सुन ले यह पर मोल के लिए आई है और आपसे 1.5 मोल के लिए पूछा है इसलिए पहला option ऐसा दिया है यहाँ पे ध्यान रखें गलत नहीं करें तो आपनने बोल दिया वन मोल के लिए कितना है डेल्टा यू आपका माइनस 3260 के around approximately बात कर रहा हूं तो 1.5 मोल के लिए कितना आ जाएगा इसको 1.5 मोल से multiply कर लो तो यह 1.5 से जैसे multiply होगा तो आपका approximately बेटा आएगा minus 4900 kilojoule याद रखें important है solve कर ले ना approximately बताया है यह 1 मोल के लिए आया था और हमसे 1.5 मोल के लिए पूछा है इसलिए इसका first option wrong होगा important question है इस type के question बेटा पूछे जाते हैं इसके बाद next question और देख लेते हैं क्या बोल रहा है question number 90 the normality of H plus in resulting solution बेटा acid में acid मिलाया है तो simple आप formula बोल सकते हो N1 V1 plus N2 V2 upon V1 plus V2 क्योंकि acid में acid मिलाया है तो यहां से आपन बात करें N1 कितना दिया है आपको यह देखो 1 into 50 ml फिर कितना दिया है 2 into 100 ml और volume को add करो 100 or 50, 150 आया तो यहां से normality को solve किया 50 or 200 250 upon 150 इससे यह गया इसको आप check करोगे तो बेटा यह 3 यह 5 तो यह 1.66 N आएगा तो यहां से आपका first option correct होगा acid में acid मिला हो या base में base तो यह formula होता है यह आपको यहां से पता होना चाहिए इसके बाद question number 91 chemical formula of washing soda बेटा direct पता होना चाहिए धावन soda का सूत्र दोने वाले soda का direct NCRT based question है छोटा सा formula है आपको पता है तो सीधे अपना answer बता सकते है question number 92 the correct order of ionization enthalpy of group 13 group 13 वर्ग 13 उपर से नीचे जाने पर आपका size भरता है तो IP decrease होनी चीए general trend के according बात करें बट वहां पर कुछ exceptions आते हैं जैसे lengthenide contraction हो गया जैसे DD transition हो गया कि 3rd से 4th आवर्त में जा रहे है तो D कक्षक बढ़ते जा रहे है D orbitals बढ़ते जा रहे है उस कारण इनके trend में थोड़ा सा changes आता जाता है और changes के according फिर जब अपन इसमें बेटा बात करते हैं तो यहां पर अपन को पता लगता है कि बेंगन, आलू, गाजर, इन थैला को देखें तो अपन को यह तो पता लग गया कि बोरून का size सबसे छोटा है तो इसकी IP जादा सबसे जादा आएगी फिर अपन बात करते हैं बेंगन, आलू, गाजर, इन थैला तो वहां पर इन ओर्डर्स में बेटा थोड़ा सा changes आता है और NCRT के data के according यदि अपन इसकी बात करें तो यहां से अपने को इसका direct fourth option मिलेगा समझ में आगई बात मैं फिर समझा देता हूँ, आयन विभाव में आयनिजेशन पोटेंशल में उपर से नीचे जाते हैं, तो अपना ऐस effect increase होता है, तो size increase होता है वहीं पर IP decrease होती है बट, general trend है कुछ exceptions आते हैं, किसके कारण due to presence of lengthenite contraction due to presence of DD transition यह आपन बोलते हैं DD contraction DD संकूचन के कारण इस कारण यहाँ पर size change हो जाता है, और general trend के अलावा, थोड़ा सा हमार को exceptions मिलते हैं, तो values के according आपन बात करें, तो कुछ इस तरीके का आपन को यहाँ पर trend मिलेगा 92 के बाद में next question की बात कर लेते हैं next question क्या बोलता है, question number 93 which of the following is colored due to charge transfer आपन यहाँ पर देखें, तो CR2O7-2 में यह कितने है, plus 6 पर है, और MnO4-7 पर, उनमें unpaired electron तो नहीं है, बट DD transition के कारण भी यह color show करेंगे तो 1 और 3 दौनों करेंगे, तो यहाँ पर यह आएगा, अब आपन जल्दी-जल्दी में क्या कुछ नहीं होता, ध्यान नहीं रखोगे, तो गलती होगी, otherwise बेटा, इसमें कोई भी गलती नहीं होती है, इसके बाद बेटा, आपन next question की बात कर लेते हैं, question 94 क्या बोल रहा है, in 16th group, मतलब oxygen family की बात कर रहा है, minimum negative electron gain enthalpy, पहली बात तो electron gain enthalpy, electron लबधी enthalpy होता क्या है, कि अपन बायतम कोश में, outer motion में, one electron add करते हैं, तो जो energy release होती है वो electron gain enthalpy, सही बात है, यहाँ पे अपनको पता है, second period के elements का size approximately, exceptionally, कम होता है, इसलिए size में variation आता है, जैसे अभी IEP की बात की, वैसे से नीचे जाने पर, size बढ़ेगा size बढ़ेगा, तो अपन क्या बोलेंगे, जो भी electron add हो रहा होगा वो easily add होगा, तो वहाँ पन क्या बोलते है, electron gain enthalpy को वहाँ पे relate कर लेते हैं, वो inversely हो जाता है लेकिन बेटा, अपन क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, second period के elements, जो हैं वहाँ पे, उनके size में थोड़ा सा पंगा रहता है, जैसे oxygen आ गया, उनका exceptionally छोटा size होता है, इस कारण यहाँ पे electron gain enthalpy की बात करें, old style, say, t, po, इनके लिए यदि मैं बात करूँ तो यहाँ पे यह order बेटा थोड़ा सा change हो जाता है, और इस order के कारण oxygen सबसे last में आ जाता है, जो इनका exceptionally छोटा आकार मतलब अपववादित रूप से छोटा आकार इस कारण अपन 2p और 3p orbitals को compare करें, भाई इसका तो 2p orbital और इन सबके 3p orbital, तो इनके electron, इनके आवेश घनत्व को check करेंगे, तो वहाँ पर पता लगेगा कि यहाँ पर electron gain enthalpy का मान minimum negative रहेगा तो यहाँ से आपका fourth option correct होगा, बता दिया है अपवादित रूप से छोटा आकार, तो 2p में अपेक्शाक्रत रूप से समझ में आ रही है बात बता तो यहाँ से इसका fourth option correct होगा कैसे इसकी बात अपने कल लिए इसके बाद next question number 95 अच्छा question है in which of the following statement the correct statement is तो बता NO2 is an odd electron molecule सही बात है, N के valential में 5 electron 2 तो sigma बना लेंगे 2 आपके πाई बना लेंगे last में एक रह जाएगा सही बात है आपने देखा हो अपने इसको इस तरीके से बनाते है कभी यह इधर आ जाता है, मतलब इधर रहता है फिर अपन इसका दूसरा देखते है उसमें अपन क्या बोलते हैं, कभी यह इधर आ गया इस तरीके से देखते हैं, तो 2 यह भी सही है, PF5 octet rule तो यह बेटा आपके question 95 तक अपने discuss कर लिए है next question की बात करें, तो यह आपके organic का है, यह आपसे नदीम sir discuss करेंगे, अपने physical inorganic के सारे questions देखें एक बार आप अच्छे से फिर दुबार questions देखें और थोड़ा सा यह याद रखें कि कई बार inorganic के चोटे-चोटे direct question भी पूछ लेता है, जैसे iron का ओर क्या हुआ, washing soda का formula, water gas, producer gas, तो यह सारी चीज़े आपन को यहाँ पर पता होने चीए ओके, तो बाकी आगे के question मेरे साथ नदीम sir आपसे discuss करेंगे, thank you JCLC, all the very best 96 देखो तो आप जानते हो, this reaction is known as अब तो आपको पता तो लगी गया कि कैनिजारो ही है, option से पता लगए कि कैनिजारो पे ही दिमाग लगाना है तो कैनिजारो के पास alpha hydrogen नहीं होना चाहिए alpha hydrogen क्या होना चाहिए, 0 अपन बोल सकते तो यह कैनिजारो में जाएगा अब देखो इसी का oxidation भी हुआ है और इसी का क्या हुआ है reduction भी है मतलब यह एक redox reaction तो है, मतलब यह क्या है? Redox reaction है और redox reaction में एक type होता है same element का अगर oxidation भी हो उसको और क्या बोला जाता है? disproportionate reaction तो redox तो है, disproportionate भी बोल सकते है अच्छा, कैनी जारो तो है ही, तो answer कौन से चला जाएगा अपना? both इसमें देख लिजे तो, Grignard Regent CH3 CH2 C triple bond N और इधर हो गया C6H5 MgBr, negative यह इधर गया इधर आप कर सकते हैं तो यह हो जाएगा CH3 CH2 C C6 H5 double bond N MgBr ऐसे हो गया Nucleophilic addition reaction हो गया अब आपने इसमें क्या डाला है? H3O positive break कर दो यहाँ पर क्या आएगा? 2OH आएगा यहाँ negative है तो 2H आएगा यहाँ से अब आप देखो क्या बन रहा है CH3 CH2 COH OH C6H5 यह और एक carbon पर 2 hydroxide तुरंत minus of H2O हो जाएगा तो इसको अपन C2H5 तो लही सकते हैं C2H5 हो गया और उधर हो गया double bond O और इधर हो जाएगा C6H5 ऐसा कही है C2H5, C6H5 first answer है first answer चला जाएगा okay 98 complete, देखो यहाँ complete hydrolysis अगर partial hydrolysis होता तो amide बनता है but अभी complete hydrolysis है CH3C triple bond N na 3OH3H तो यह क्या देता है finally CS3C double bond OH अब आप देखो PCL5 तो PCL5 का reaction SOCl2 का reaction यह सब आपने पढ़ा है alcohol में तो वहाँ पर OH की जंगा क्या supply होता है halogen SOCl2 तो OH की जंगा क्या आजाएगा halogen CS3C double bond OCl बन गया अब यह देखो इस वाले पार्ट पर यह B पार्ट हो गया यह B पार्ट हो गया यह A पार्ट हो गया B पार्ट में बेंजीन भी है बेंजीन भी है और साथ में क्या है AlCl3 Friddle Craft Alkylation हो गया Friddle Craft Alkylation यहां आ जाएगा क्यों सा चार्ट पॉजिटीव यह इस पर एटेक करा दो यह हमारा क्या बन जाएगा Friddle Craft Alkylation के थरू Acetophenone Friddle Craft Sorry Acylation Friddle Craft Acylation के थरू क्या बन जाएगा Acetophenone टाइब कुछ बनना चाहिए यह आ जाएगा ठीक है इसमें देखो Which of the following is a Co-polymer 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 में मतलब जो Monomer होने चाहिए वह एक से ज़्यादा टाइप के होने चाहिए Polypropylene मतलब Propylene का ही Polymer बना है तो एकी टाइप का Monomer Polyvinyl Chloride Vinyl Chloride का Polymerization मतलब एकी टाइप का Monomer है Polystyrene Styrene का Polymerization मतलब styrene Monomer एकी टाइप का है Bakelite इसमें क्या होता है Phenol Plus Formal Dehyde तो एक से ज़्यादा टाइप का क्या है इसमें Monomer यूज हुआ है Yes तो हमारा Co-Polymer कौन सा हो जाएगा Second Next question है यह बड़ा important question है बहुत ज़्यादा scope है इसके आने का कोकि यह INCRT में है तो Molecular force of attraction are weakest वैसे तो याद ही करना आप क्या कर सकते है Elastomer rubber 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 और fiber तो आप जानते हो fiber के कपड़े बनते हैं तो इसमें आप समझ सकते हैं खीच के बढ़ा थोड़ी ने सकते हो प्लास्टिक उसके बाद आता है thermoplastic तो इन तीनों का NCRT में दिया हुआ है सबसे कम होता है Elastomer और सबसे ज़्यादा होता है कौनसा fiber बीच में कौनसा आता है Plastic ठीक है तो NCRT में यह लिख्या हुआ है तो उससे एक order आसकता है तो सबसे ज़्यादा Elastomer उसके बार सबसे कम सबसे कम Elastomer थोड़ा ज़्यादा thermoplastic और सबसे ज़्यादा कौनसा होता है इसमें fiber ठीक है तो इसमें answer याद हो जाए विकेस्ट जो होगा वो कौनसा होगा Elastomer ही होगा ओके तो यह था हमारा organic का portion बिल्कुल basic से question बनाए गए थे आपके NCRT से और उम्मीद करता हूँ कि भरके बिल्कुल organic almost सही होगा सही होगा ठीक है तो मिलते हैं फिर next इसी तरह के दंगल में Thank you very much हाँ बचाहों कैसे हो तो आज डंगल नमर 9 I hope आप लोग नच्छा किया होगा फिर भी कोई डाउट रहा है तो हम लोग one by one क्यूशन को डिसकस कर रहे हैं आप लोग जहान से क्यूशन को देख लेना और जो भी डाउट रहा है उसको clear कर लेना एक है शुरू करें बात क्यूशन नमर 101 की हम लोग बात करें मैंसरल साइकल से यह क्यूशन है जिसके अंदर आप जानते हैं अलग अलग फेज़ हैं मैंसेज फेज है फिर फोलिकुलर फेज जो सेकेंड है जिसको प्रोलिफरेटिव फेज भी कहते हैं उसके बाद में और उसके बाद में लास्ट जो है सबसे बड़ी फेज है जिसको लूटियल फेज या सेक्रिट्री फेज भी कहते हैं आप लोगों को इसके अंदर होर्मोन का उडर याद होगा कि सबसे पहले एफसेज का लेवल बढ़ता है उसके वज़े से और फॉलिकल की जो थीका लेयर है उससे एस्टोजन बनता है और वह एस्टोजन एंडोमेट्रिल ग्रोध को प्रमोट करता है और 14 दे से पहले उस एस्टोजन की वज़े से पॉजिटिव फीडवेग जाता है प्रिट्रिट्रि ग्लेंड की तरफ जिससे लह एफसेज का लेवल और बढ़ता है लेट्रिवेग की वज़े से फॉर्टींट दे पर आप्टर ओलेशन तो उस नेगेटिव फीडवेग की वज़े से लेवल जो डाउन चला जाता है तो यही सब जो है इसके अंदर में याद रखना है और इसके अंदर अमें क्या पुछा गया कि यह ओवेरियन और इसके अंदर हमें अलग-अलग स्टेटमेंट जो उनकी स्टडी करनी है और किसको सेलेक्ट करना है इनकरेक्ट को ठीक है देखते हैं तो जैसे सबसे पहले जो स्टेटमेंट है कि इन दा मिड़ साइकल पॉजिटिव फीडबेक एफेक्ट और प्रोजेस्टरोन ओन प्रोजेस्टरोन का नहीं होता है उसका लेवल तो आप लोग देखें कि अप्टर ऑवलेशन ऑवलेशन के बाद में प्रोजेस्टरोन का लेवल फिर बढ़ रहा है तो जो साइकल का मिड़ है उसमें एस्ट्रोजन की वजए से पॉजिटिव फीडबेक जो यहां पर आ र प्रोजेस्टरोन प्रोलिफरेशन ऑफ एंडोमिट्रियम बिल्कुल सही है इसलिए इसको प्रोलिफ्रेटिव भी कहते हैं तो यह वाला स्टेट्मेट्ट जो वो सही है क्योंकि सबसे अफसे बढ़ता है उसकी बज़ेसे फॉलिकल बनते हैं एस्ट्रोजन बनता है एस्ट जो गॉनेटोट्रॉपिन है सबसे पर पर रेलेज होगा उसमें भी FSH, FSH के वज़े से फोलिकल बने और फोलिकल, जो है उसकी ठीका जो रहे जिसे सेगेंडरी फोलिकल से बन जाती है वो अस्तोजन बनाती है , वो वेरियन ओर्मोन है तो यहां पर लिखा कि ovarian cycle is regulated by hormone produced by corpus luteum नहीं, यहां पर यह होता, hormone produced by pars distellis, adeno-hypophysis, FSH और LH, उन से control होता है, तो यह वाला जो है वो रोंग हो हुए है, फिर HCG stimulate the formation of corpus luteum and also stimulate it to release progesterone and estrogen during the cycle, नहीं, जो LH hormone है, उसके वज़े से ovulation होता है और LH की वज़े से जो ovulation हुआ है यह वाला, उसके बाद में इसी LH की वज़े से corpus luteum को promote किया जाता है, उसको maintain रखा जाता है, लेकिन corpus luteum का जो product है estrogen और progesterone वो 14 दे के बाद में इनको negative feedback देता है, जिसके वज़े से LH episodes का level down जाता है, जब LH का level down जाएगा तो corpus luteum को maintain भी किये हैं और LH की down level की वज़े से उसका क्या हो जाता है, regression हो जाता है, समझ रहा है, और regression होते ही पिर जब progesterone का level down होगा तो फिर mensage phase जो है वो अपस्टार्ट हो जाती है, लेकिन जब pregnancy होती है, उस दोरान जो initial जो placenta जो developing stage में है, तो उसकी जो cells हो HCG बनाती है, और वो LH की कमी को compensate करता है, तो यहाँ पर आप लोग देखें, जो D option है, D वाला जो option है, तो उसके अंदर की HCG stimulate the formation of corpus luteum, तो HCG की जगह यहाँ पर क्या आता, LH, ठीक है न, और यह HCG तब होता है, जो pregnancy हो, तो हमें तो इस cycle के respect मे में देखना है, तो इस cycle के दोरां तो आप लोग देखें, कि है न, यह तो normal cycle, जो menstrual cycle इसको represent कर रहा है, तो HCG तब होता है, जो प्रेगनेंसी की बात होती, तो यहाँ पर जो इसको maintain किया जा रहा है, वो कौन कर रहा है, LH, तो इसलिए अपना यह जो statement वो यहाँ पर क्या ह यह सही था, और यह वाला क्या था, in the mid cycle positive feedback by progestone, यह गलत ही यह था, अब यह देखते है, progestone is essential for maintaining of endometrium in luteal phase, बिल्कुल सही है, कि जो proliferative phase था, उसमें estrogen उसकी growth को promote करता है, उसके बाद प्रमोट होती जाती है, और luteal phase में corpus luteum से बना progestone और estrogen, estrogen उसकी growth को और promote करता है, secretion को बढ़ाता है, लेकिन progestone उसमें blood supply को बढ़ा करके, वैसे dilation करके blood supply प्रमोट करता है endometrium में, जिससे वो maintain रहती है, तो endometrium को maintain progestone रखता है, इसलिए pregnancy hormone इसको का गया है, तो E वाला सही हो जाएगा, फिर F देखें, कि negative feedback mechanism of progestone and estrogen decrease the secretion of LH and FSS during luteal phase, यह वाला सही है, आपको उन्हें बताई भी था, कि ovulation से पहले positive feedback था estrogen का, और ovulation के बाद में estrogen position दोनों का कैसा feedback होगा, प्यूटरी के लिए negative, तो यहाँ पर जो सही हो गए, वो कौन से हो गए, अपने को तो इसके अंदर क्या पूचा है, incorrect पूच रहा है, और incorrect की हम लोग बात करें, देखना incorrect, incorrect पूच रहा है, तो हो जाएगा CD, एक मिंट, A, C and D, तो A, C, D, तो option हो जाएगा 4, ठीक है, तो first question जो है, उसके अंदर answer हो जाएगा आपका 4, ठीक है, चले आगे, NCLT-based question था, बस थोड़ा सा conceptual था आपको ध्यान देने की जुरुथे, इसमें, अगला question देखें, जानते हैं कि, compared to spermatos anasis, सुक्रजनन की तुलना में, उसके प्रोसेश जो है, वो बिफोर बर्स स्टार्ट हो जाती है, मदर की वाम के अंदर ही, और स्टार्ट हो करके, उसके अंदर primary follicle बन जाते है, जिनके अंदर primary eucite होती है, लेकिन वो मियोसिस 1, उसके अंदर प्रोफ जाता है, और प्राइमरी फोलिकल हो 60-80,000 पर और रहते हैं, आप लोगों ने नसी एटी में बड़ा है, और आप्तर प्रूबर्टी, FSS की वजए से वो प्राइमरी फोलिकल सेकेंडरी में, सेकेंडरी तर्स्न में गनवर्ट होता है, फिर ग्राफिन फोलिकल बनता है, और तो फिर जब ovulation होता है तो तर्शी फॉलिकल आपको याद होगा तर्शी फॉलिकल में जो मियोसिस बन पोज था वो रिजूम हो जाता है और मियोटिक डिविजन फर्स्ट कंप्लीट हो जाता है तो एक तो बन जाता है प्रामरी उसाइट से से केंडरी उसाइट और एक बन ज होता है तो sperm का contact एक को activate करता है और उसके अंदर जो मेटाफेज second आचा जैसे ही मिजुश सेकंड टूसाइट के अंदर तो मिजुश 2 स्टार्ट हो जाता है मिजोसी तो मेटाफेज अंदर रुख जाता है और उसी फॉर्म में वो में तो मुटीक डिविजन सेकंड कंप्लीट हो जाता है और मियोटिक सेकंड के कमप्लीट होते ही जो फ्रॉक्ट्ट्र है वो उटीट में चेंज होती है जो कि N1C होता है और बन जाता है second polar body क्या बनता है second polar body तो second polar body कब release हुआ है ऐसा कि उसनेट में भी आया हुआ है तो sperm के contact के बाद में और fertilization से पहले second polar body अलग हो जाता है और जैसे ही male और female जो pro nuclei फ्यूज होते हैं तब जाके fertilization complete होता है तो यहां पर के उसने है कि when do the egg cell of human being meiosis जो meiosis है एक के अंदर वो कब शुरू होता है तो वो before she born जब जनम लेती है और male के अंदर जनम के बाद जब puberty अटेन होती है तो उसके बाद शुरू होता है तो फिर male बर्ट से पहले ही शुरू हो जाता है दो बार process रुपता है और दोनों बार resume भी हो जाता है तो वो पोज कब है और resume कब होते है आपको याद रखना है a change in ovum after penetration of sperm है अपनने बात की थे कि वो metaphase second के अंदर arrest होता है और जैसे sperm इसको touch करता है तो metaphase second resume होती है और फिर enaphase second nuclear division second और फिर nucleo cariocyanesis और फिर cyto cariocyanesis दोनों पूरे हो जाते हैं तो cariocyanesis second पूरा होता है तो दो nucleus बनते हैं और फिर cyto cariocyanesis होता है तो इस तरह के से एक cell बढ़ी बन जाती है और एक cell छोटी बन जाती है जिसको बहते हैं second polar body तो ऐसा ही क्यूसन है कि a change in ovum after penetration of sperm age तो formation of first polar body नहीं यह first polar body तो मियोटिक division first जब complete हो जाता है आपके secondary site के अंदर तो उसी दुरान हो जाता है और और यह नहीं होगा second मियोस से start जब होता है तो second फिर formation of second polar body यह देखो कि a change in ovum after penetration of sperm तो जैसे ही sperm इसको penetrate करेगा तो यह जो second polar body है इसका क्या हो जाएगा formation ठीक है इजी सक्रिशन था अब फिमेल के अंदर जो structure है उनके respect में बात की जारी है आप लोग जानते हैं कि इसके अंदर जो external genitalia उनको वल्वा कहते हैं इसके अंदर labia minora बाहर की तरफ labia majora labia minora की अपर जंक्शन के ओपर clitoris और उसके ऊपर की तरफ बॉंस प्योबेस है और यह पूरी की पूरी structure जो है उसको हम लोग क्या कह सकते हैं वल्वा वल्वा यह labia majora और यह वाला labia minora और इसके center के अंदर minora के अंदर की तरफ जो यह space है इसको बोला गया है vestibule vestibule इसमें एक opening उपर है जो यूरिथरल है यह vaginal opening है तो यहाँ पर आप लोग देखें कि जो वेजाइना है vaginal opening जो है वो भी covered रहती है एक incomplete membranes है जिसको hymen कहते है तो external zenitalia के अंदर labia mesura है labia minora है clitoris है mons pubis है और इवन hymen इंक्लूड की गई है वेजाइना जो है वो external genitalia में include नहीं है तो group of structure represent external genitalia of human female है तो labia minora हो जाएगा mesura हो जाएगा लेकिन vaginal external में include नहीं होते है तो mesura minora oviduct भी नहीं है तो cervix भी नहीं है mesura minora और clitoris यह तिनों है और इनके लावा और कौन है mons pubis hymen यह भी external genitalia में include है ठीक है चले आंगे contrastive पर यह किस्टन था और इसके अंदर आप लोग देखें कि barrier method भी है IUD भी है और इसके अलावा यहाँ पर implant भी है जिसके अंदर नौर plant को दिखा रखा है तो barrier method जिसमें condom है यह वाला condom है जो reusable नहीं है और pregnancy को भी रोकता है और STD को भी रोकता है लेकिन इसके साथ जो है chemical methods को यूज नहीं किया जा सकता है और उनको chemical method के साथ भी यूज कर सकते हैं यह तो condom हो गया B copper T है और C वाला इंप्लांट है जो सब dermal ली लगाया जाता है और इससे जो हो progesterone थोड़ा थोड़ा release होता है इसकी success rate भी जादा होती है तो एक जो है उसके लिए copper T दे रखा नहीं tubectomy नहीं वैस्यक्टomy नहीं A condom B copper T और C implant इंप्लांट में इसका जो नाम है वो क्या है नौर प्लांट शुरू करें आगे अब अच्छा क्यूसन है और आई होप आप लोग ने समझते वे इसको सही किया होगा तो जानते हैं कि किस फेज में estrogen के साथ progesterone का level भी ज्यादा होता है और ovulation से पहले तो अब लोग पहले वाला क्यूसन देखो न उसमें प्रोजिस्टोन के लाइन बिल्कुल फ्लेट है और ovulation के बाद में जब corpus luteum बनती है तब प्रोजिस्टोन का level पहली बार बढ़ता है और estrogen का level दो बढ़ता है एक तो ovulation से पहले एक evolution के बाद में इसलिए estrogen को 2p को hormone कहते है तो इसी high progesterone के level से में पता लग गया कि menstrual cycle के luteal phase है और इन दोनों के negative feedback की वज़े से इनका level क्या है कम है तो यही पुचा है कि इस figure के अंदर जो है वो ovarian और gonadotropic hormone जो है उनका blood में simple लिया गया एक normal healthy female में जिसकी age 30 year है और इसमें पुचा कि इस female blood test के दुरान menstrual cycle की किस phase से गुजर रही थी तो simple answer है bleeding phase तो first होती है वो नहीं होगा proliferative phase भी नहीं है वो second वाली है proliferative phase में FSS ज्यादा होता है LH के comparison में और estrogen होता है progestron होता ही नहीं है और ovulatory phase भी नहीं होगी उस दुरान FSS LH का level ज्यादा होता है और estrogen ovulation के दुरान उसका level गिर ज्यादा प्रोजेश्टरान तो corpus luteum के बनने के बाद में बढ़ता है तो secretary phase इस cancer हो जाएगा I hope आपनों सही किया होगा NCRT के यह diagram है fertilization के बाद वाले यह एग है यह blastocyst है और यह जो है four cell stage embryo की और यह जो है वह आपकी six eight cell stage I think three four and three and four eight cell stage है तो eight to sixteen cell stage होती है आपको पता है वह morula है इसमें पूछा क्या है which of the following given stage is embedded in uterus during implantation तो implantation के दुरान तो आप लोग जानते हैं कि जेड़ पी से बाहर आने के बाद में और hatching होती है और जो blastocyst होती है वह implant हो जाती है तो इसके अंदर answer हो जाएगा कौन सा second blastocyst उसका implantation होता है यह भी NCRT का ही figure है और इसके अंदर आप लोग देखिए C जो है वह है अंबलिकल कोर्ड दी जो है वह सर्वाइक सर्विक्स प्लग मुक्स का एक प्लग बनता है बी वाला जो है वह योग शेक है और ए जो है वह प्लेसेंटा वाला प्भाग है जिसको लेस्टीड आप बेसलिस भी कहते हैं पूछ क्या रहा है इंदर फिगर शोन बिलो अब बीच्टीड आप इंडिफाइड अलोंग विद फंक्शन एंड डिस्क्रिप्शन अमें और इंडिफिकेशन जो है उसको सर्च करना है तेखते हैं अ इस्ट्रक्ट्टर ए जो लेबल स्ट्रक्टर ए है इडिफिकेशन प्लेसेंटल विलाई सही है बिलकुल और यह क् जो इन सब एक्टिविटी को करता है इसका मतलब है कि हमें पूछ क्या रहा था इसमें करेक्ट्व होज रहा था यानि बाकी गलत होने चीए तो क्यों गलत है बी की अगर बात करें तो योक्षेक वाला पार्ट है इसको अम्ब्लिकल कोड बता रहा है गलत हो गया और फिर स गलत हो गया फिर डी मुकस्ष ब्लग और फ्लग अफ अंडुम टिशू आउट्रस नहीं यह तो यहां पर सर्विक्ष्षु जो ग्लेंड हो प्रोड्यूश करती है न तो यह वाला ओप्शन भी यहां पर क्या हो जाएगा रहा तो आंसर हो जाएगा फर्स्ट चाले आंगे ब्राइंनिल केंगडम से हैं और अल्म प्लेटीम इनके के रसपेक भी एक ब्लेंटी स्वस्पेंड़्य दोनों ड्रीपलोब्ल्सформण और एक ख्रःग्योल मीटे कर देखे कि flatworm differ from roundworm तो triploblastic तो दोनों है solid mesoderm केवल flatworm में देखना ectoderm उसके बाद यह endoderm और उसके बाद दोनों के बीच के अंदर यह solid mesoderm होती है यह solid mesoderm इनके अंदर होती है तो यह acid triploblastic है जो acylomet है क्यों है क्योंकि इनके अंदर solid mesoderm होती है वाकी आप लोग देखें bilateral symmetry दोनों की है सबसे बहुत bilateral प्लेटील में थीजिए फिर metamorphosis in life history यह दोनों ही होता है दोनों ही है तो फ्लेटफर्म डिफर किसम है तो solid mesoderm तो आंसर हो जाएगा second next देखें वाट इस कॉमन बेट्विन वेल, elephant, tiger and horse and all these are mammals यह सारे mammals है और mammals है तो इनके अदर memory gland होनी चीए देख लेते हैं फिर भी well developed pinna, pinna तो बेटा जो aquatic mammals है उनके अंदर pinna absent होता है और इसके अंदर aquatic mammal whale आ गया इसलिए option अपन नहीं लेंगे body covered with hair अब जो aquatic mammal है aquatic mammal की body hair नहीं होते हैं लेकिन aquatic mammal जैसे dolphin whale उनकी बच्चे होते हैं उनकी warm में उन पर जुरूर body hair life में appear होते हैं अपने ancestor के gene expression करते हैं लेकिन वो birth से पहले remove हो जाते हैं उनका significance क्या है वो तो mother की warm में तो temperature regulation से कोई relation नहीं है लेकिन उनके ancestor में body hair थे तो वो gene आज भी उनमें है और वो life में एक बार express होते हैं तो जिससे embryonic stage में hair आते भी wrong हो गया number of cervical vertebra तो इन सब में अगर देखें तो cervical vertebra का number कितना होता है 7 होता कुछ exception हो सकते हैं जिसमें 7 से कम या ज्यादा हो सकते हैं लेकिन most of जो mammal है उसमें 7 होते है gestation period सब का अलग लोग होता है तो यह भी common नहीं है तो answer क्या हो जाएगा इसके अंदर third symmetry के respect में सबसे पहले पोरी फेरा के मेंबर है symmetrical थे फिर cylindrate जो है वो radial symmetry वाले थे जिनकी बोडी cylindrical थी और वो scycile sedentary life को जी रहते तो scycile sedentary life वाले member जो है वो bottle की तरह जो है उनकी बोडी cylindrical होती है तो किसी भी axis से काटो तो दो मालब किसी भी body plane से कट करो तो दो equal hello दो बराबर पार्ट में वो बनते हैं और हर direction से जो water का flow होता उनकी तरफ हर direction को predation के respect में sense करना food को collect करने के respect में sense करने के लिए इनकी जो ये sedentary life है उसमें सबसे best shooting जो symmetry है वो कौन से मानी जाती है Radial symmetry तो जो Radial symmetry है वो Radial symmetry से इंचरी life जो है उसका advantage है हर direction को sense करने के लिए क्वाड फूड के लिए एक direct direction से एक location से दूसरी पर नहीं जा सकते प्रोच्छन के लिए go d एक साइट से दूसरी पर नहीं जा सकते हैं, तो हर डारेक्शन को सेंस करने के लिए उनके अंदर ये राडियल सिमेट्री वॉल हुई, तो राडियल सिमेट्री इस मोर एडवांटेजियस इन फ्री लिविंग एनिमल, सेडेंट्री एंड श्लो मॉविंग एनिमल, ये ही वाल जब वो ऑशियन से फ्री होकर के मुवमेंट करना सुरू कर दिया, तो जिस डारेक्शन में वो मूव कर रहे हैं, उसको सेंस करेंगे, फूड के लिए, प्रिडिशन के लिए, तो उस डारेक्शन में जानने के दुरान उनके अंदर सिफिलाजिशन हुआ, उनके अंदर और हैड के अंदर ब्रेन डवलप हुआ, सेंसरी ओर्गन डवलप हो गए, तो उस डारेक्शन को सेंस करने के लिए जो है, उनको जो एडवांटेज मिली वो बाइलेटरल की मिली, तो बाइलेटरल सिमेट्री से लिटेड है, और यह जो रैडियल वाली है, वो किसे हो जाए इन बर्ड्स के अंदर रैप्टि लेड़ लेड को फिश एम्फिवियं से रैप्टैल से बड्स और मेमल डोनों बने, रैप्टैल्स का बर्ड्स में फीचर कि अगर में लोग बात करें तो आप्एए, प्रजेंस ऑप स्केल्स ओन लेग, विल्कुल सही है, कि जो रैप्तै रहें three-chambered heart नहीं three-chambered, जो-bURD Teins in every four-chambered heart होता है, poikilothermic नहीं, birds endothermic नहीं, warm-blooded और jaw modified into beak ना, अंके अन्दर तो beak नहीं है, अंका character कैसे हुआ चेक, तो answer हो जाएगा कौन सा हमारा यहां पर, firstamentos है. heyож無ability मैसल, skeleton ऌंचा अंचें़ लौनटेरी है और stoß और और smooth और cardiac muscle की बात करें तो दोनों involuntary है लेकिन cardiac muscle तो स्ट्रियटेड और जो दूसरी है visceral muscle वह स्मूथ ठीक है तो skeletal muscle के बारे में बात की जा रही है तो skeletal muscle एक तो multi-nucleated होती है और voluntary होती है और strated भी होती है uninucleated नहीं है multi-nucleated है लेकिन branching skeletal muscle में नहीं होती है और multi-nucleated है लेकिन involuntary नहीं है तो आंसर हो जाएगा फस्ट अफ्रेंट प्रोसेस ओप नियूरोन की अगर हम लोग बात करें तो जैसी यह cell body वाला तो जो डेंडराइट्स है यह efferent process है एक जो है वह efferent process है और डेंडराइट और एक जोंस यह combined ली जो है वह नियूराइट्स कहलते है तो आप लोग देखें कि efferent process of neuron are then answer will be dendrites है ना क्योंकि और नियूराइट्स के अंदर तो फिर एक जोन भी हो जाएगा और वह efferent है साइनेप्टिक नॉब का यह से कोई लेना देना नहीं हो तो लास्ट के अंदर होती है और एक जोन जो है वह यह वाला नियूराइट है और एक जोन तो efferent है और इसके अंदर क्या पुचा है तो efferent क्या हो जाएगा डेंडराइट्स नॉर्मल जो ब्लड प्लेटलेट्स काउंट है आप लोग जानते हो कि वह 1.5 से 3.5 लाग पर mm क्यूब ऑफ ब्लड होती है आर बीसी 5 से 5.5 मिलियं पर mm क्यूब मैक्शिमम ब्लड जैल तो आर बीसी मैक्शिमम नुक्लियेटिड तब आंसर देना है न्यूट्रोफिल या दोने चाहिए और डील सी भी आना कॉक्रोस से लिटेड कि उसने नीट के अंदर एक दो क्यूशन आ जाते हैं और यहां पर उसके जो स्क्लेराइट्स हैं उनके अपर कि उनके रेस्पेक्ट में जो उनके अंदर जैनाइटल पाउ करते हैं तो आंसर आपका यहां पर हो जाएगा कुंसा थर्ड एंसी आइटी के अंदर ही दे रखा है आप लोग वहां पर भी इसको चेक आउट कर सकते हैं ठीक है न ब्लड पिग्मेंट इन कॉक्रोच कॉक्रोच जो है उसका जो ब्लड है वो कलर लेस होता है क्योंकि उसक मुझे प्लड में कोई भी पिग्मेंट नहीं होता है वो क्रम लेस होता है इन के बीच में जो जो जब्लाइस होता है वह इम्मोवेवल परफेक्ट टाइप का होता है और वो फाइबरस जोइंट होता है ते जहानसर हो जाएगा फाइबरस देख शूचर परजेंट बिट् करता है ATP और ATP की ये साथ में जो creatinine phosphate है वो भी वर्क करता है उसके बाद में glycolysis और उसके बाद में oxidative phosphorylation मतलब mitochondria में होने वाला TCA cycle और electron transport chain ये तीन वर्क करते हैं लेकिन सबसे पहले ATP वर्क करता है पार्ट ऑप ब्रेंट वेर सेंटर फॉर हंगर एंद थ्रस्ट के लिए आप लोग जानते हैं कि जो पार्ट होगा वो कौन होगा हाइपोथेलमस तो 120 जो आपका क्यूशन है NCID से लेटेट है तो सेकिंड आंसर आपको इसके अंदर याद रखना है लिए आप लुक जानते हैं कि अपफलमस शके अंदर ऑस्मोरेश्यप्टर भी है और जब भी बोड़ी के अंदर पानी की कमी होती है तो ब्लड जो है उसकी औसम अस्मुलिटी बढ़ जाती है और ब्लड की असमीलिटी बढ़ती तो ब्लड जब उफर जाएगा तो और तब पानी को पीने की इच्छा होती है, क्यों? क्योंकि वहाँ पर Osmo Receptor हैं और वो A-D-H के लेवल को भी बढ़ाते हैं, जिसके बज़े से जो नेफरोन है उनसे वाटर को री एब्सूर्र किया जाता है, बढ़ियांगे? Okay, which of the following? एक मिनटी, cancel करता हम इसको, which of the following statement is true? Okay, true statement देखना है, आप लोग देखें, दो टाइप के नियूरोन है, एक तो ऐसा है, जिसके उपर myelin C तो मुझोद हो, ऐसे, यह तो myelinated है, और यह वाला myelinated नहीं है, तो इसके अंदर node of anywhere है, लेकिन यह पर node या इंटर node नहीं है, यह तो node है, और दो node के बीच में, यह वाला, यह तो node, यह node, दो node के बीच में, यह इंटर node, तो यहाँ पर saltatory conduction होगा, fast होगा, लेकिन यहाँ पर fast conduction नहीं होगा, तो ऐसा इसके अंदर में दिया है, और true find out करना है, तो saltatory conduction is seen in non-myelinated, नहीं, यह तो myelinated के होता है, तो गलत हो गया, nasal granules are found in muscle fiber, नहीं, nasal granule neuron के cell body और dendrite में होता है, और वो RER और free ribosome के बने होता है, और वो anti-mzoeum से सब्मन्द, protein का formation करते है, non-myelinated nerve fiber do not possess node of anywhere, विलकुल, यह non-myelinated है, और इस पर node of anywhere नहीं पाई जाती, सही लिखा है, इन्होंने, फिर non-myelinated nerve fiber are completely, इसमें एक line missing हो गई गया, यहां पर क्या लिखा है, इसमें देख लेते हैं, इसमें यह लिखा हुआ है, कि non-myelinated nerve fiber are completely covered with myelin seed, तो यह गलत हो जाएगा, यहां पर कुछ missing है, लेकिन इस से आप लोग इसका idea लगा सक्यों, आपके बास paper भी होगा, कि अच्या देवेहिन इसके अंदर भी यह चीज मिसिंग हो गई है, तो आप लोग इसके अंदर यह लिखें, कि non-myelinated nerve fiber are completely covered with myelin seed, इसके अंदर यह लिखावा है, तो आप लोग English medium वाले इसको इंदी से पढ़के इसको कर सकते थे, लाइन यह इसके अंदर missing हो गई है, तो यह completely myelin seed से covered नहीं होती, इसलिए यह वाला भी आपर wrong हो गया, ठीक है, तो इसके अंदर अपने को क्या पुछा था, true, तो true अपना कौन सा हो जाएगा, third, ठीक है, तो 121 था ना, तो 121 के अंदर आपका third answer, perfect हो जाएगा, 122 देखें, कि mark the odd one about the structure of membranous labyrinth, तो देखो, कि जो internally ear उसको labyrinth कहते हैं, और labyrinth जो उसमें बाहर के तरफ bonny labyrinth है, bonny labyrinth, और उसके अंदर की तरफ जो है, वो है membranous labyrinth, और bonny और membranous के बीच में perilymph बाहरा होता है, perilymph, और अंदर की तरफ इसके अंदर बाहरा होता है, endolymph, sorry, तो जो, sorry, तो जो membranous labyrinth है, तो इसके अंदर दो पार्ट है, एक तो है vestibular apparatus, जिसके अंदर semi-circular canal है, और इसके लाब़ों autolith organ होते हैं, और एक है आपका दूसरा, जिसको cochlea का गया है, तो जो semi-circular canal है, वो तो तो तीन है, और उसके अंदर क्रिस्ट एंपलेरिस होता है, जो डाइनेमिक बैलेंस को कंट्रोल करता है, और उसके अंदर मैक्यूली जो फरिजेंट होती है, जो जो membranus महीं आता है, लेकिन जो malleus है वो तो बोन है ना, वो इसका पार्ट नहीं वो तो middle ear के अंदर होती है, तो odd one कौन सा हो जाएगा, थर्ड, रेस्टिंग मेंब्रेन पोडेंशिल की अगर हम लोग बात करें जिसको कौन मेंटेन करता है, तो आप लोग देखें, जैसे यह नोड ऑफ रेनियूर वाला पार्ट है, वहां पर शोडियम पोडेंशियम पंप जो मौजूद है, यह मानलों शोडियम पोडेंशिय का लेवल ज्यादा है, वह बाहर की तरफ सोडियम ज्यादा, पोडेंशियम कम, तो होता क्या है, कि जो लीक चैनल है, जैसे यह सोडियम लीक चैनल है, तो इससे सोडियम अंदर आजाता है, और यह पोडेंशियम लीक चैनल है, तो इससे पोडेंशियम बाहर चला जाता है, क्योंकि Pot сами जयदा बार कम है। sodium बाहर ज्यादा अंदर कम है तो लिटो चैनल के वजए से अंदर की तरफ sodium का लेवल बढ़ने लगता है और बाहर की तरफ potassium का लेवल बढ़ने लगता है मेरे इसा नहीं देता hy sodium potassium pump ये क्या करेगा अंदर जो sodium आया और में से तीन सोडियूम को एक्टिवली बाहर पंप कर देता है और जो बाहर पोडेशियम गए उनमें से दो पोडेशियम को अंदर ले आता है इस तरीके से इनों ने जो गडबड की उसको किसने इंब्रू कर दिया पंप ने और इसी वज़य से यहां पर माइनस 70 मिली वोल्ट मेंट कर दे तो क्या होगा तो अंदर तो बढ़ जाएगा कौन सोडियम और बाहर कौन बढ़ जाएगा कोटेशियम यह चीज ज्याद रखना समय रहे हो तो रेस्टिंग पोडेशियल जो है वो यह पंप मैंटेन करता है इसके अंदर उसके बोड़ी से यूरीन बहुत जाद आ रहा है लेकिन उस यूरीन के अंदर गुल्कोज नहीं यह निए डाइबिटीज मेलाइटिस तो नहीं है लेकिन उसके नेफरों से वाटर एबजोर्ब कम हो रहा है इसका मतलब उसके अंदर वैसोप्रेशियल एडि तो देखें कि अंडर और सिक्रेशन तो नहीं लेंगे अंडर सिक्रेशन आफ पॉस्टेवियर प्रिटिट्री होर्मोन और कौन सा एडिएच वैसोप्रेशिन एंटिडायूरेटिक होर्मोन उसके कमी की वज़े से यह होता है और उसकी कमी उस पर्शन में है तो इसको बोल अश्चेशन के अंदर मिलेणी बनता है और उसके वज़े से जो आपिनेफ्रीन और ऑपिनेफ्रीन वह भी बनते हैं और रहना वह मेलेटोनिन पेणल गेंड वाला वह वो ट्रिप्टोफेन से बनता है तो आप लोग देखें कि टाईरोशन से बनने वाले और वर्मोन यह वह proteinious है लेकिन यह है यह गड़ब्ड हो गया इसकी बज़े साफ ने तरो सब रहिए और Ed Isabinephrine घृरियोंस यह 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 लेकिन यह लेकिन यह नही Report सोब देन आंस्यर बी-स सेकिड है यहा पर एक हॉर्मोन की मेकनिसम दिखा हिए और Primary ही रीचेप्टर है इसका मतलब ओरमॉन के अंदर नहीं आ रहा है लब सेल मेंब्रेंट को अन्दर नहीं जा रहा है तो यह ओर्मोन जो हएडिरी है पोलर है जिसको सेल मेंब्रेन अंदर नहीं जाने दे रही है, तो इसका जो रिशेप्टर वो सेल मेंब्रेन पर ही होगा, तो यहां पर क्या पुछा है, कि तो यहां पर हमें ऐसी ओर मौन देखने हैं, जो स्टिरोइड निचर के नहीं another, यह देखना है, इसका रिशेप्टर भी अंदर ही थाए Kia 20 मी डिधन स्कूस कर जाता है, और यमिधी स्टिरोइड है तो यह तो हो गाई नहीं तो आंसा और कौन सा हो जाएगा, second, urge to inhale, मतलब हम लोगों कि कब इच्छा होती है कि हम लोग inhale करें, जब हमारे body के अंदर PCO2 का level बढ़ जाए, हम लोग ज्यादा sensitive है, बढ़े वे CO2 के लिए, और कम sensitive है घटे वे O2 के लिए, तो पहले breathing किस के लिए बढ़ेगी, बढ़े वे PCO2 के लि और यह animal kingdom को respiratory system से connect किया गया है, तो respiratory organ के लिए, अर्थवों में respiratory organ होता ही नहीं है, तो वो अपने moist cuticle से cutaneous respiration करता है, most aquatic orthopods वो गिल्स को use करते हैं, और fish भी किसको use करती है, गिल्स को, और birds और reptile में क्या है, lungs, और insect के अंदर tracheal system है, इस तरीके से आप लोग इसके अंदर answer मेच कर सकते हैं, आयोप कर लोगे आप लोगे, ठेक है, oxygen hemoglobin dissociation curve के respect में बात हुई है, और आप लोग जानते हैं कि उसके अंदर curve जब इस तरफ सिप्ट होता है, तो उसको बहुर एफेक्ट कहते हैं, और यह tissue level पर होता है, और right तरफ जब सिप्ट होता है, वो क्यों होता है, PCO2 के बढ़ने पर, PO2 के घटने पर, H+, के बढ़ने पर, और pH, H+, बढ़ेगा, और इसके लावा temperature जो है उसके बढ़ने पर, और यह curve left direction में कब आएगा, तो लेप डारेक्शन के अंदर जब वो आएगा, तो PO2 बढ़ जाएगा, PCO2 घट जाएगा, pH बढ़ जाएगा, और temperature जो हो भी reduce हो जाएगा, तो इसमें पुच्छा क्या देख लेते हैं, last में यह देखो, which of the following factor will shift the curve to right, right वाला पुच्छा है, तो decrease in partial pressure of O2, ठीक है, increase in partial pressure of CO2, ठीक है, decrease in hydrogen, decrease नहीं, इंक्रीज होगा, increase in pH नहीं, decrease in pH होगा, increase in body temperature हो जाएगा, तो इसका answer होगा, 1st, 2nd and 5, 1st, 2nd and 5, 3rd answer हो जाएगा, right direction के अंदर shift करने के लिए, ठीक है, digestive system से है, और last में क्या पूच रहा है, enzyme acting upon it and end product, which one of the following is correct matching डेखनी, okay, substrate और enzyme दे रखे हैं, तो small intestine के अंदर protein जिस पर pepsin तो stomach में काम करता है, small intestine नहीं होगा, answer गलत हो जाएगा, stomach में fat, lipase, micelle नहीं, ऐसा नहीं है, micelle का formation small intestine के अंदर होता है, और यह bile salt वगरे की help से होता है, तो stomach की वज़े से गलत हो गया, dodenum में triglyceride पर trypsin थोड़ी करता है, lipase करता है, तो यह गलत हो गया, फिर small intestine में starch के उपर L5-myelase वर्क करेगा, और उससे disacred मतलब maltose का formation हो जाता है, तो यह वाला मारा answer हो जाएगा, फिर से digestive system से ही है, और matching कर लेते हैं, goblet cell तो mucous produce करते हैं, तो यह हो जाएगा, second lysozyme जो है, वो आपकी जो salivary gland है, जैसे sublingual gland, वो produce कर रही है, और saliva, टेक में, टेक में, थोड़ा सा, यहां पर एक option यह भी दिया, तो हम लोग क्या करता है, इसको एक विल रटाते हैं, गॉबलेट cell mucous हो गया, लाइसोजाएम एंटी बैक्टेरियल एजेंट हो जाए, बैक्टेरिया को मारता ह है, और saliva, जो है, वो sublingual gland से प्रोडूस हो रहा है, और oxygenatic cell, जो है, यह parietal cell, और intrinsic factor को भी बनाती है, तो यह match जो आपका perfect हो जाएगा, उसके according, आप लोग में ला लेना, answer आपका बैट जाएगा, ठीक है? Which of the following is incorrect? हमें इसके अंदर incorrect जो उसको find out करना है, ठीक है, बामेन capsule जो वो ग्लोमेरूलर फिल्ट्रेशन के लिए वर्क करता सही है, DCT absorption of glucose नहीं, glucose का absorption तो 100% PCT के अंदर हो जाता है, यह गलत हो गया, helly loop concentration of filtrate करता है, PCT में absorption of any plus k plus होता है, तो हमें इसमें पूस क्या रहा है इनकरेक्ट, तो इनकरेक्ट हो जाएगा second. Which of the following pair of organism are uricotelic, जो ऐसे habitat में हो, जहां पर water काफी ज्यादा हो, ammonia को release करेंगे, water को खर्च करेंगे, और energy बचाएंगे, ureotelic, water को बचाएंगे, कुछ energy को खर्च करेंगे, terrestrial habitat है, और uricotelic, बहुत dry environment में होते हैं, water को करते हैं, और ATP को खर्च करते हैं, तो uricotelic, जो है, वो reptiles, birds होते हैं, reptiles भी है, terrestrial insects भी होते हैं, जैसे cockroach भी होते हैं, तो uricotelic की बात करें, तो यहां पर देंगे, cartilaginous fish to ureotelic है, और mammal भी ureotelic है, तो यह answer तो गलत हो जाएगा, reptiles and mammal की वज़े से गलत हो गया, reptiles हो uricotelic का मतलब है, uric acid का excretion करने है, bonifest जो है, वो तो amonotelic होते हैं, और lizard जरूर uricotelic होता है, तो यह भी answer गलत हो गया, तो answer हो जाएगा, 133 की अंदर 3, ठीक है न, 133 में आपका answer बेट जाएगा 3, अब अपनी skin के respect में कि human skin poses sweat and sebaceous gland, which eliminate some waste in their secretion, अच्छा, इसमें हमें क्या देखने है, कि कुछ correct statement देखने है, चलो ठीक है, कि human skin poses sweat and sebaceous gland which eliminate some waste in their secretion, यह तो सही है, sweat is a vexi, नहीं sweat, vexi काया है, vexi तो sebaceous वाला है, जिसमें hydrocarbon, sterol बगर होते हैं, sebum is an aqueous fluid नहीं, यह भी गलत हो गया, यह तो sweat के लिए होता है, फिर क्या पूछ रहा था, correct पूछ रहा है, तो correct तो इसमें एक ही हो गया, तो only first, 134 के अंदर आपका answer first हो जाएगा, इसमें के विल एक सही है, second और third जो गलत हो गया, आप लोग NCRT से मिम्याच कर लो इसको, NCRT की statement से, which of the following mark the end of systole आप लोग जानते हैं, ECG के अंदर यह auricular systole के लिए है, यह देखो, यह तो auricle के systole के लिए है, और फिर P, Q, R, S और T, और Q जो है, वो दोनों ventricle जो है, उनके septum का depolarization है, Q वाला यह है, और फिर R जो है, वो ventricle का जो यह main part है, इसके contraction को शोग कर रहा है, इसे दुरान ventricle में maximum contraction होता है, और S जो है, वो इस upper part के depolarization को represent कर रहा है, तो overall Q, R, S complex हो, ventricular systole के लिए है, और यह ventricular systole लगबग यहां तक होता रहता है, यहां तक होता रहता है, और T जो wave है, वो क्या है, वो represent करती है, repolarization of ventricle, लेकिन जब तक यह पूरा यहां तक repolarize होगा नहीं, तब तक systole होता रहता है, इसलिए T wave का end, जो है, वो ventricle के systole के end को represent करता है, तो इसमें क्या पूचा है, which of the following mark the end of systole है, तो Q, R, S complex नहीं, ST wave नहीं, T wave, यह तो T wave जो है, वो ventricle के systole के end को represent करता है, ठेक है, यह section नहीं के थे, फिर भी वाले देख लेते हैं, कुछ animal दे रखें, और क्या पुचा है, इसमें complete four chambered है, तो fish की बात करें, तो two chambered, लंग fish में जरूर गरम लोग देखें, उनके अंदर three chambered hurt होता है, दो auricle, एक ventricle, amphibian में three chambered, दो auricle, एक ventricle, reptile में 3.5, exception crocodile, उसमें four chambered है, और birds में four chambered है, mammal में four chambered है, तो इसमें क्या पुचा है, complete four chambered hurt है, तो इसमें है, crow, पक्षी है, चमगादर, बेट, mammal है, ये reptile है, ये amphibian है, इसमें three chambered, 3.5, इसमें three whale mammal है, इसमें four chambered है, crocodile four chambered है, ये 3.5, alligator 3.5 है, ये sea or fish है, इसके अंदर two chambered है, और human four chambered है, तो 1, 2, 3, 4 and 5, second answer हो जाएगा, पांच ऐसे हैं, जिसके अंदर completely four chambered hurt मौजूद होता है, अब जनेटिक से लेटेर क्यूसन देख लेते हैं, लास्ट टाम भी अम लोगों डिसकस किया था ना, autosomal dominant, autosomal recessive, x-linked recessive, x-linked dominant, y-linked cytoplasmic, ये सब, तो in the given pedigree chart, you suggest which cannot be possible disorder, इन में से तीन तो हैं लेकिन एक नहीं है, तो चलो देख लेते हैं, x-linked dominant को चेक कर लेते हैं, x-linked dominant, ओके, x-linked dominant की अगर हम लोग बात करें, तो यहां पर आप लोग देखें, कि x और x, capital D, और small d भी हो सकता है, यानि अगर ये dominant है, तो एक जिन की वज़े से भी हो सकता है, तो हो सकता है, तो फादर जो है, वो normal है, यानि फादर में x-y और ये normal d है, recessive form है, तो फादर normal है, तो mother से इन सब में आया होगा, इसमें disease नहीं है, यानि x, y and small d है, तो आप लोग देखें, कि यहां mother से इस sun के अंदर disease आ गए, और mother इसका मतलब है, तो फादर से इस small d और फादर से एक्स small d तो डोटर सही है, फिर यहां पर mother normal है, और mother normal है, तो यानि small d small d और दोनों लड़के normal ही होंगे, इसका मतलब x-link dominant होगा, फिर y-autosomal dominant किये कर भी बात करें, तो autosomal dominant जो है, देख न, कि small a small a, capital a capital a भी होशकता, और capital a small a भी होशकता, यानि इन सब के अंदर कम से कम एक तो capital a हो गई होगा, एड़ एड़ी की एगर हम लोग बात करें तो कि इस डॉटर के ंदर डिजीज है डॉटर में डिजीज है यानि recessive form small d small d तब डॉटर में डिजीज होगी ना और एक recessive तो चलो अच्छा मदर में डिजीज है तो small d small d लेकिन father तो normal x y capital d लेकिन father अगर normal है तो फिर बेटी में डिजीज कहां से आ गई क्योंकि बेटी में एक small d तो father से आना है तो father तो normal है इसका मतलब कि यह x-linked recessive नहीं हो सकता क्योंकि normal father के इसके अंदर जो possibility नहीं है वह हो जाएगा तो इसके अंदर जो possibility नहीं है वह हो जाएगा थर्ड बन 37 जो हो है उसके अंदर आप का अंसर हो जाएगा थर्ड क्योंकि x-linked recessive possible नहीं है तो इसके लिए अपने को इनकरेक्ट डेखना है तो इसके अंदर chronic inflammation होता lymphatic vessels में swelling होती है scrotum में degeneration हो जाता है external genitalia का लेकिन salivary gland से related इसका कोई relation नहीं होता है तो फूर्थ आंसर हो जाएगा फिर meri melon जो हो है वो टाइफाइट से related है सिंपल सा क्यूसर है NCAT का और यह ब्रिडिंग से related है और hissardel देखो in-breeding out-breeding out-breeding में out-crossing और cross-breeding यह cross-breeding का example है जिसके अंदर जो दो different bread के बीच में cross होता है तो यह hissardel एक new bread है सिपकी और वो merino ramp और विकानेरी एव जो है उसके cross से जो डवलप की गई है ठीक है NCAT का यह याद कर सकते हों ओके alpha interferon biological response modifier होते हैं कई बार immune system cancer cell को detect नहीं कर पाता है तब इसको body के अंदर दिया जाता है तो पेसेंट as it is है न तो immunosuppression नहीं है biological response modifier which activate the immune system to help in destroying tumor बिलकुल second answer हो जाए एनलजेसिक नहीं होता है antistamine वगरना ऐसा भी कुछ नहीं होता है NCAT से ही इसको बनाएवा है ओके फिर early symptom of most of STD early symptom जो STD के हैं तो उसके अंदर itching होगी, fluid discharge होगा, हलका सा pain होगा और swelling भी होगी लेकिन यह देखना PID और still birth यह late condition के अंदर होंगे इस दोरन अबोर्शन भी हो सकता है infertility भी हो सकते हैं even cancer भी हो सकता है वो late के अंदर है NCAT के अंदर दे रखा है तो इसके अंदर क्या इचिंग, discharge, slide fan and swelling जेक है, second answer, in a pea plant how many contrasting traits from the following expressed only in homozygous तो जो recessive होता हो केवल homozygous में होगा है और dominant homozygous में भी है, hetero में आप लोग जानते हैं तो axial जो flower है वो dominant है तो यह homoetro दोनों में होगा, terminal जो केवल homo में होगा yellow pod की अगर बात करें तो yellow pod जो है वो recessive है तो यह हो जाएगा green seed जो है अगर उसकी बात करें यह भी recessive होए, यह भी हो जाएगा यह केवल homozygous में एक्सप्रेस होगे, inflated dominant है, inflated pod यह homoetro दोनों में होगा round भी dominant है तो इसके अंदर आंसर होगा B & C यानि 2, 143 के अंदर आंसर हो जाएगा आपका third, ठीक है न, 143 तो आंसर third, और कौन से तो B & C क्योंकि आप लोग जानते हो कि यह यह यलो seed dominant है और green seed जो है वो recessive है और green pod dominant है और yellow pod जो हो recessive है तो जो recessive होता है वो केवल homozygous में ही express होता है true breeding line जो है वो homozygous होती है और वो कप अंते हैं जब continuous cross pollination नहीं self pollination anxiety line है वो stable trait inheritance शो करते है यह वाला सही है लेकिन यह वाला गलत हो गया expression of unstable की जगे क्या हो जाएगा stable है न, unstable की वज़े से गलत हो गया तो how many of the above are related with given statement true breeding के लिए न, तो उसके लिए तो किवल B हो जाएगा only B ठीक है तो 144 जो है उसके अंदर आप का अंसर only B धर दे रखा है कि यह अंदर भी सही है गेमेट का जीनो टाइप तो आप लोग जानते कि गेमेट की अगर बात करें तो गेमेट हमेशा pure होगा प्योर गेमेट हमेशा pure होगा तो उसके अंदर या तो यह combination होगा या फिर उसके अंदर जो है वो यह combination होगा या फिर यह combination होगा और या फिर यह combination होगा यानि किसी एक जीन का एक ही अलिल होगा तो इसमें देखें पी क्यू टी दो आ गया तो यह तो नहीं होगा तो प्योड लग रहा है सबस्जावर ने इसके अंदर एकू आलिया तो यहां हो यह मिल्याओ को एक उज्सें को आप। यह कर यहां ऌप्लत आपप्योड व्लाइब होता and capital B small B capital C small C है और इसके लिए पुछा completely heterozygous capital A small A capital B small B capital C small C है आप लोग देखें इन दोनों combination से इसके आने की probability जो होगी वो क्या होगी 1 by 2 फिर इनकी वज़े से जो है वो इसके आने की probability क्या होगी 1 by 2 आप लोग देखें ऐसे कर सकते हैं capital A capital A capital A और उस तरब capital A small A तो हमें तो क्या चीए capital A का साथ small A चीए तो हमें तो यह लिखना है न अशन मेलब capital A small A capital A small A, 1 by 2 capital A small A. इसी तरीके से मतलब इसको mono hybrid करके पिर इस से हमें यह चीए तो रहे इनसे हमें यह वाला चीए तो देखें कि यह capital C, small C, यह भी 1 by 2 हा जाएगा और तीनों की probability को जब करेंगे तो यह हो जाएगा 1 by 8 तो answer हो जाएगा अपना second, ठीक है, फिर conventional religious literature के respect में यह कि उसने, evolutions के respect में, तो यह जो तो NCRT के अंदर अपने evolution के respect में special creation वाला है और इसके लिए जो statement NCRT ने दे रखे हैं, उन में से पुछा कि कौन सा इन से related नहीं है तो इस theory के coding जो बताया गया है कि जो अर्थ पे nature ने organism create किये थे, वो आज भी वैसे के वैसे हमने कोई बदलाव नहीं आया है तो all living organism were created in such, तो यह तो इससे related है, diversity भी हमेसा सेम रही है, उसमें भी कोई बदलाव नहीं है, diversity was always the same since creation and will be same in future, यह भी उससे related है, earth is about 4000 year old, यह भी इसके coding बताया गया है, लेकिन यह देखना, earth is about 4.6 million year old नहीं, यह से लिए नहीं है, तो आंसर रोजाएगा, 4. हम, first human-like hominid, तो यह NCRD दे रखा है, यह Homo habilis, अच्छा कि उससे नहीं, natural selection की जो तीन टाइप थे, stabilizing, directional और disruptive हैं, तो आप लोग देखें कि यहां पर जो है, यह तीन phenotypic trait है, A, B और C हैना, तो A में देखें कि mean character value को ज्यादा सेलेक्ट किया दा रहा है, यानि A होना चिए कौन सा, stabilizing, और इसमें stabilizing कौन सा है, Z वाला, तो यह तो हो जाएगा, Z, B में peripheral character select हो रहे है, या तो यह होगा, या फिर कोई यह होगा, तो B में कर वो किसी एक direction में shift होगा, या तो इसमें, या इसमें, तो B का होना चाहिए, X, फिर इसमें देखना, इसमें peripheral character value तो बढ़ र आ रहा है, तो इसका मतलब यह disruptive, और disruptive हो जाएगा आपका यह वाला, इसमें तो curve नीची आ रहा है, तो C का हो जाएगा, Y, S option देखना है अपने को इसके अंदर, तो S option, X, Y, और Z के लिए respectively पूछा है, तो X के लिए तो होना चाहिए, B, तो X का B, यह रहा, और फिर Y का जो ह होना चाहिए, C, यह रहा, C, और फिर Z जो है, उसका होना चाहिए, A, यह रहा, A, तो इसका अंसर हो जाएगा, 3rd, तो 149 जो है, उसके अंदर, अंसर 3rd होगा, तो आप पाई हो, आप लोग ने किया होगा question, और अच्छा भी है question, यह selection के बाद में करेक्टर को देखके, इस की जो स्कल है, वो बेबी चिंपेंजी से ज्यादा सिमिलर है, और अडल्ट जो चिंपेंजी है, उसका लोग जो जो उसका साइज बड़ा होता है, यह बेबी चिंपेंजी है क्योंकि इसके अंदर शूचर नजर नहीं आ रहे है, अपनी स्कल जो है, उसमें शूचर है, यह यह बेबी चिंपेंजी है और यह अडल्ट चिंपेंजी तो अपने को इसके लिए करेक्ट देखना है तो देखते हैं कि A is the skull of baby चिंपेंजी which is less like to adult human नहीं यह तो more like है उसके तरह है less like नहीं है तो गलत हो गया B is the skull of baby चिंपेंजी नहीं तो यह कुछ क्यूशन थे और आप लोगों ने एंजोई करके कुशन पेपर किया होगा आप लोगों तैयारी भी अच्छी रही होगी है बस अब तो आपको इन पंदरा दंगल के है और जो weakness है वो weak topics है रटने वाली जो चीजे है NCRT के जो data-based चीजे है बस उनको ध्यान दूबा कि पढ़ना है वो तो आप लोगों में पूरा कर लिया है ना टेक है best message Hello students, myself Yogindra Bhagdiya, Team Botany CLC Shikr, बच्चो स्वागत है आपका दंगल एपिसोड 9 के अंदर, बोटनी का अपना जो paper है उसमें 50 questions है और neat pattern based है जिसमें section A और section B में रहेगे उमीद है आपने बहुत अच्छे से paper attempt किया होगा और maximum question जो है वो write किये ठीक है फिर भी अभी बच्चो time है अगर कोई question जो wrong हो गया है तो उसको अपन यहाँ पे video solution के अंदर देखेंगी ठीक है तो start करते हैं बच्चो question number 151 Taxonomical keys are generally and are based on characters वर्गी की कुंजी सामान नेता है तथा लक्षनों पर आधारी थे देखो taxonomical keys की बात करें तो अपन जानते हैं कि कोई भी organism में है वो character के basis पे जो है वो define किया जाता है जैसे taxon होता है तो उसके अंदर अपन किसी भी character के basis पे जैसे species है जीनस है तो उनको अपन character के basis पे क्या करते हैं define करते हैं तो यहाँ पे जो characters होते हैं वो similar character हो सकते हैं और dissimilar character भी हो सकते हैं तो यहाँ पे कुछ similar character है और dissimilar characters है तो जो similar character है उसके basis पर अपन taxon के अंदर आगे organism को लेके जाएंगे और जो dissimilar characters है उसको अपन जो है वो नहीं देखेंगे तो similar character के basis पर देखेंगे तो इस तरीके से जो taxonomical key है उस taxonomical key को अपन क्या बोल सकते हैं ये अपने आप में एक क्या है analytical key है या विसलेश नारत्मक की है दूसरी बात जो characters जो अपने को दिखाई दे रहें जैसे कोई भी organism में है उसके जो characters अपने को दिखाई दे रहें तो उसी के basis पर या उसी के आधार पर जो है वो अपन किसी भी जीव को वरगी करत करेंगे तो यह जो character है वो क्या होने चाहिए बचो contrasting होने चाहिए या वी परियासी होने चाहिए मतलब जो अपने को आसानी से दिखाई दे जाए तो जो taxonomical key है वो analytically होती है और contrasting character पर क्या होती है आधारित होती है या best होती है तो अपना जो answer जाएगा वो answer क्या चला जाएगा fourth option क्या हो जाएगा right हो जाएगा non analytically नहीं होगी contrasting हो सकती है बट non analytically नहीं होगी नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अपन। इनकी जो पर्तिशत मात्रा होती है वो 8 से लेके 13 पर्तिशत या उससे कम होती है तो इनको अपन सीधे रूप से बिना डिस्टेल्ड किये या बिना आश्वन किये जो है वो प्राप्त कर सकते हैं लेकिन जो रम है उसके अंदर जो पर्तिशत मात्रा जो होती है वो 13 पर्तिश जाएगा तो इसके लिए प्रकृया होगी जिसका नाम क्या है distilled process तो यहां पे beer नहीं होगा wine भी नहीं होगा यहां पे answer क्या चला जाएगा third option क्या हो जाएगा अपना right हो जाएगा क्योंकि इसमें यह पूछा गया है कि distilled के द्वारा या आश्वन के द्वारा प्राप्त किया जाता है ठीक है तो third option अपना क्या हो जाएगा right हो जाएगा next अपन आगे बढ़ते हैं बिलकुल NCRT based है और NCRT के अंदर जो statement दे रखे हैं उनी से जो है वो सारे question frame किये गए हैं अब 153 नंबर की बात करें in the five kingdom classification of vitaker there is no mention of some organism like vitaker द्वारा दिये गए पांत जगत वर्गी करण में कुछ जीवों को उलेख नहीं किया गया है तो clearly NCRT के अंदर mention है कि ऐसे जीव जिनके अंदर जो है वो आपके या तो उनके कोश्च के संगटन पूर्ण रूप से नहीं होगा या फिर उनमें किसी ना किसी प्रकार का जो है वो संबन्द दिखाई देगा जैसे अगर अपन बात करें bacteria no doubt bacteria जो है वो आपके देखने को मिलेगा है ना monera kingdom के अंदर आता है animalia kingdom के अंदर animals आते हैं तो ये जो है वो आपके रहेगा वहलब five kingdom में mention किया जाएगा ठीक है फिर उसके बाद में आते हैं वाइरियोइड और लाइकेन तो जो वाइरियोइड है और जो लाइकेन है लाइकेन एल्गी और फंगी जो होता है ठीक है उसका क्या है symbiotic association है या सहजीवी संबंध है तो ये नहीं होगा अब अगर आप आगे question में बढ़ना चाहते हो तो बढ़ सकते हो और देख लेते हैं यूगली ना प्रोटिस्टा के अंदर आता है फंगी फंगस कवक जगत के अंदर आता है तो ये भी होगा five kingdom में समलीत किया जायेगा plant और mushroom mushroom कवक है अगेरिकस है ठीक है ना इसको भी समलीत किया जाएगा तो ये भी होगा तो अपना यहां पर यह पुछा गया है कि पांच जगत में समलीत नहीं किया गया है तो अपना option क्या च स्टेटमेंट्स दे रखें, उनको अपने को देखना है, NCRT-based statement है, कि इसमें से आपको, एक सेटिमेंट, इसमें आपको जो है वो राइट और रॉंग स्टेटमेंट्स चुनने हैं, सही और गलत कथन कौन-कौन से, देखो, Asexual Spore are generally absent in Basidiomycetes, बिल्कुल सही बात है, जो Basidiomycetes, जो कवक जगत के अंदर वर्ग आता है, उसके अंदर A-Legic जो जनन है, वो क्या होता है, अनुपस्तित होता है, बिल्कुल सही बात है, Asexual Spore are exogenous prepared in Asexual Spore, Asexual Spore में बहिर जात प्रकार से Asexual Spore बनते हैं, तो ये बहिर जात नहीं होते हैं, बच्चों, ये अंतर जात होते हैं, एंडोजीनस होते हैं, तो ये अपना statement wrong हो गया, Both Ascomycetes and Bacidiomycetes have Dicarion phase, दोनो Ascomycetes तदा Bacidiomycetes में द्वी केंदर की अवस्था होते हैं, बिल्कुल सही बात है, जो Phycomycetes होते हैं, उनके अंदर Dicarion अवस्था देखने को नहीं मिलती, लेकिन Ascomycetes और Bacidiomycetes के अंदर ये अवस्था देखने को मिलेगी, Since CTM condition and juice spore formation is a characteristics of Phycomycetes, बहु केंदर की अवस्था तदा चल भी जानू निर्माण Phycomycetes का लक्षन है, तो बिल्कुल सही बात है, ये NCRT के अंदर क्लिरली statement दे रखा है, अब आप देखिएगा, यहां पे A, C और D जो है, वो अपना क्या है, राइट है, A, C and D जो है अपना क्या है, और जो B और जो E है, वो अपना क्या हो जाएगा, रॉंग स्टेटमेंट आजाएगा, तो इसके अंदर अगर आपन देखें, ठीक है, तो अपना option जो है, वो क्या जाएगा, second option क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, A, C, D राइट है, और B और E आपके क्या हो जाएगा, रॉंग हो जाएगा, ठीक है, आगे बढ़ते हैं अपन, 155 नंबर में, Manitol is a reserve food of following algae, निम्न में से कि शेवाल में संग्रहित भोज्ये परदार्त Manitol, अब अपन जानते हैं, Manitol लेमिनेरीन जो है, वो आपके ब्राउन algae के अंदर या भूरे शेवालों के अंदर जो है, वो देखने को मिलता है, अब भूरे शेवालों से संबंदि कौन से उदारने, Graselia, Red algae है तो ये नहीं होगा, Polysiphonia, Ectocarpus अगर अपन बात करें, तो ये भी आपके क्या हो जाएगा, Red algae हो जाएगा, Ectocarpus और Dictiota ये बिल्कुल सही बात है, Polyphora, Porphyra और Polysiphonia ये भी नहीं होगा, तो अपना answer क्या चला जाएगा, 155 के अंदर, तीसरा option क्या हो जाएगा, Right हो जाएगा, बिल्कुल NCRT के examples है, जो Green algae है, जो Brown algae है और जो Red algae है, इनके examples दे रखें बच्रों, तो इन examples को आप अच्छे से याद कर लें, क्योंकि exam के अंदर जो है, Neat exam के अंदर जो है, ये examples के आधहार पे भी जो है, कभी कबार, Class के बारे में, वर् option क्या चला जाएगा, Third option, Right हो जाएगा, फिर उसके बाद में आगे बढ़ते हैं अपन, 156 के अंदर, Presence of Gemma Cup, Two row of appendicular leaves on main plant body and branched assimilatory filamentous are characteristics of Gemma Cup की उपस्तिती का होना, और मुख है पादप काय पे दो कतारों में उपांगे पत्तिया, इसमें शाखित प्रकास संसलेश्री का होना, तो ये अपन अच्छे से जानते हैं कि इस तरीके से जो सरचना दिखाई देती है, ठीक है, इस तरीके से ये इसके राइजोइड हो गए, ठीक है, और इस तरीके से जो, तो यहाँ पे क्या होगा, बिल्कुल कतार पे जो है वो आपके क्या होगा, पत्ति नुमा सर सरचना देखने को मिल सकती है लेकिन वास्त पत्ती देखने को नहीं मिलेगी वह स्टार्ट होगे कहां से टेरिडोफाइटा से यहां पर आप देखो यह जो विशिस्ट था है पति नुमा सरचना यह लिवर वर्ट के अंदर देखने को मिलती है क्लियरली जो है वह आपके मेंशन कर रखा है ब्रायोफाइटा में आपके कौन सा है लिवर वर्ट जो है वह आपके हो जाएगा इसके अंदर ठीक है तो यह लिवर वर्ट के अंदर जो है वह देखने को मिलेगा टेरिडोफाइटा के अंदर नहीं देखने को मिलेगा इसके लावा जो mosses है, mosses के अंदर आपके क्या आते है, funeria, तो funeria के अंदर भी इस प्रकार की, जो NCRT का clearly statement दे रखा है, यह कुछ liver word के अंदर जो है, वो इस प्रकार की विवस्ता जो है, वो देखने को मिलती है, तो अपना answer क्या जाएगा, first option क्या हो जाएगा, right हो जाएगा, ठ खित पोदों में होती है, देखो, NCRT के अंदर clearly mention कर रखा है, अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, तो जिंको byloba, एक plant का जो है, वो example दे रखा है, और जिंको byloba जो है, वो किसे संबंदित है, जिम्नो स्पॉम से, जिम्नो स्पॉम से आपके क्या है, संबंदित हो जाएगा, तो इसका 157 वे का answer जाएगा, वो क्या चला जाएगा, यह नहीं होगा, यह नहीं होगा, और यह भी नहीं होगा तो एंसर किया चला जाएगा second option क्या हो जाएगा राइट हो जाएगा एक सो सथायावन वागा जो है वह आपके option क्या हो जाएगा students और सेकिन्ड option क्या हो जाएगा ठीक है आगे बड़ें ठीक है बचो 108 number question match the following column first and second which are related with funny तो फ्यूनेरिया से संभन दित अपने कुछ स्टेटमेंट दिये गए और इन स्टेटमेंट को अपने को मिलान करना है देखो गेमिट्रोफाइट फेज ओ फ्यूनेरिया ठीक है इसके अंदर अपने को देखना है कौन-कौन से पार्ट है तो राईजाइड होगा इसके सरचना होगी या हैपलीड सरचना होगी इसके लावा अगर आपन देखें तो स्पोर जो है वह भी आपके नोडाउट टैपसूल के अंदर बनेंगे लेकिन किसके द्वारा बनेंगे इस पोर मदर सैल से आपके क्या बनेंगे इस पोर का निर्मान हो जाएगा ठीक है तो यहां पर सेकंड थर्ड और इसके अंदर आपके क्या आगया फिर एसिक्स नंबर और इस पोर अगया जबकिस पोरोफाइट के अंदर अगर आपने देखें तो सीट आ जाएगा इसके अलावा कैपसूल भी आगया जाएगा जैसें से अडिकें आपके अंधर मेंशन भी कर रख है फूट फूकरूट अजायेगा और स्फोर मदर सेंट रशकेंऑ धाने किन्हें एग उनीत वातस भाफस का बनेंगी सपोर का क्या होगा निर्मान हो जाएगा बिजानु का क्या हो जाएगा निर्मान हो जाएगा तो यहां पर एंसर जो है 2nd 3rd 4th 5th 6th और जो 8 नंबर जो है ठीक है ना वो जाएगा किसको गेमिट ओफाइट फीज को और जो first और तो फॉर्थ है फिफ्ट है और सेवन नंबर जो है वो किसको जाएगा इस पोर फाइटिक फेज को यहां पर ऑप्शन क्या चला जाएगा पॉर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट हो जाएगा ठीक है आगे बड़े है अपन एक सो गुण सट के अंदर इन एक्जार्ज कं कंडिशन किसमें होती है रूट के अंदर किसके अंदर होगी रूट के अंदर होगी रूट के अंदर अपन जानते एक्जार्ज जाइलम कंडिशन पाए जाती है तो उसमें अपन देखें तो इस तरीके से तो जो प्रोटो जाइलम है वो तो बाहर की तरफ बनता है और जो जो answer है वो protozylem lightward peripheral सही बात है और metazylem lightward center तो यह बिल्कुल सही है both lightward center यह नहीं होगा both lightward peripheral यह भी नहीं होगा और none of these है ना इस में से कोई नहीं जो यह भी नहीं होगा तो अपना option क्या चला जाएगा first option क्या हो जाएगा right हो जाएगा 159 के अदर क्या अपना first option क्या हो जाएगा right हो जाएगा अब अपन आगे बढ़ते है एक सो साथ नंबर phloem parenchyma absent phloem parenchyma जो है वो आपके इसमें देखें एक सेकिंड कि अदर अनुपस्तित होता है तो किसके अंदर अनुपस्तित होता है जैसे NCRT के अंदर क्लियरली मेंशन भी कर रखा है कि जो phloem parenchyma होता है वो mostly जो यह monocode leadon plants के अंदर क्या होता है absent यूपस्तित जाएगा एंचीयो स्प्रेवरी पालत है जायेगा टीक है आगे बढ़ें मिल्कुल NCRT-based statement ए 111 potato is modification of अलू रुपान्तरन है ठीक है यह ना अलू किसका रुपान्तरन है देखिएगा तो जैसे आपन जानते ही यह root का रुपान्तरण आलू नहीं होता है leaf का भी रुपान्तरण नहीं होता है stem का जो है वो क्या देखने को मिलेगा ये रुपान्तरण देखने को मिलेगा और flower का भी क्या होगा रुपान्तरण नहीं होगा इसलिए इसका answer क्या चला जाएगा थाइर्ट option क्या हो जाएगा राइट है हो जाएगा तो 161 की अगर अपन बात करें तो यहां पर क्या होगा ? 3rd option क्या हो जाएगा राइट हो जाएगा ठीक है क्योंकि स्टेैम का modification है फिर उसके बाद में अपने आगे बड़ें 162 की respiratory route is found in श्रशन मूल किस में पाई जाती है ठीक है ना तो श्रशन मूल किस के अंदर पाई जाएगी देखो कैरट के अंदर गाजर की बात करें तो गाजर के अंदर जो है जो मुसला मूल है वो रुपांतरित होती है और उसमें बोजन का संग्रह होता है राइजोफोरा जो है उसके पाई जाता है श्वशन मूल जो है वो देखने को मिलती है किस तरीके से तो ये उस एरिया में पाई जाते हैं जो मार्शी एरिया होते है जो कछ एरिया होते है जो दलदली छेतर होते हैं जैसे अब बात करें वैस्ट बेंगोल की किसकी बात करें को वैस्ट बेंगोल कि अगर आपन बात करें तो सुंदरवन जो है वहां पर इस प्रकार के जो है वनस्पति देखने को मिलती है या प्लांट देखने को मिलते हैं ठीक है ना तो उनके अंदर क्या होगा इस पूरी जड़ पे जो मुल पे जो इस तरीके से क्या हो जाएंगे रंद्रू जाएंगी और इनको किया जाएंगी और इनको क्या बोलते हैं शरश्नी रंद्रू या न्यूमेटो फ् Vienna जो टेया हो ना जो Biz ट्रक्टर ठीक करएग ना नूमेटो फोर तो जहां पर याद आरित होते हैं और इनको बोलते हैं नूमेथोर्स तो इनको क्या बोलेंगे अपने नूमेथोर्स बोलेंगे एक सेकेंड ठीक है इनको क्या बोलेंगे नूमेथोर्स बोलेंगे तो यह किसमें देखने को मिलेगा राइजोफोरा के अंदर शुगर के अंदर जो है, वो इस प्रकार की विवस्था देखने को नहीं मिलती है, और फाइकस के अंदर भी देखने को नहीं मिलती है, इनमें अपस्थानिक जड़े देखने को मिलेगी, जो यांतरिक साहेता इनको प्रदान करेगी, लेकिन इस प्रकार की विवस्था देख देखने को केवल और केवल इन option के according जो किसमें मिलेगी second option के अंदर मतलब राइजो फोरा के अंदर जो है वो देखने को मिलेगा ठीक है आगे बढ़ते हैं अपन 163 के अंदर अब देखो 163 के अंदर अगर अपन बात करें यहां पे तो यहां पे कुछ symbol दिये गए और यह family से यह वाला तो यह जरूर मेच करेगा अब यह वाला है अगर यह इस तरीके से होता प्लस का है ना त्रिज्या सम्मित तब आपके क्या हो जाता है यह सम्मित कर जाता है लेकिन यह क्या है एक व्या सम्मित है तो यह नहीं होगा ठीक है इसके अलावा यह जो सम्मित है यह इनों फेमिली की बात करें तो इनके जो पुष्प शुत्रे जो फ्लावर फॉर्मूला है वो आप अच्छे से याद कर लें इनमें कभी का बाद जो है पुष्प शुत्र भी जो है वो पूछे जा सकते हैं ठीक है यह भी नहीं होगा इसके अंदर तो इसलिए यहां पर 163 के पिर उसके बाद में 164 की बात करें चूजदा मिसमेच पेर ऐसुमिलित यूगम का चुनाव कीजिए देखो यहां पर दे रखा है कि जो माइक्रो बोडीज है वो नॉन मेंब्रेनस बाउंड वैसिकल्स पर्जेंट इन बोथ प्लांट एनिमल्स सुक्षम काई जिली से अन गलत हो गया अब चार में से एक ही गलत हो सकता है तो आप इसको जो है वो टिक करके जो है वो अगर आगे बढ़ना चाहो तो आगे बढ़ सकते हो और देख लो सैटेलाइट नौन स्टेनिंग सेकेंडरी कंस्टिक्शन एट कॉंस्टेंट लोकेशन बिल्कुल सही बात है कि जो गुण सुत्र होता है उसे गुण सुत्र में अगर अपन देखें तो इस तरीके से क्या होगा इस तरीके से क्या रहेगी सरचना रहेगी और यहां पर आपके क्या देखने को मिलेगा नुकलियोलस या केंडरी का देखने को मिलेगी और इसी को अपन क्या बोलेंगे बोलेंगे ठीक है ना जो कैसे होता है नॉन स्टेनिंग सेकेंडी कंस्टिक्शन एट कॉंस्टेंट लोकेशन इनकी इस्तिति क्या रहेगी फिक्स रहेगी सेंट्रोमर प्राइमेरी कंस्टिक्शन बिल्कुल सही बात है, Lysosome optimal activity at acidic pH बिल्कुल सही बात है, एक optimum pH पे ही जो hydrolytic enzyme है, वो hydrolytic enzyme क्या करते हैं, कारिये करते हैं, तो ये भी सही बात है, इसलिए 164 का जो answer आएगा, वो आपके क्या जाएगा, first option क्या हो जाएगा, 164 का राइट हो जाएगा, clear है यहापे, फिर आगे बढ़ते हैं, अपन 165 की बात करें, which one is not found in zygotin of meiosis, अर सुत्री वाजन की zygotin अवस्था में कौन सा एक नहीं होता है, देखो, जाइगोटीन के अंदर क्या synapsis पाया जाएगा, क्या निश्ची तुरूप से पाया जाएगा, synaptonymal complex पाया जाएगा, क्या निश्ची तुरूप से पाया जाएगा, bivalent या tetrad condition किसमें पाया जाती है, जाइगोटीन स्टेज के अंदर देखने को मिलती है, बट क्रोसिंग ओवर जो है, वो किस के अंदर देखने को मिलेगा, पैकाइटीन स्टेज के अंदर, तो इसमें पूछा है कि not found in, तो यहाँ पर answer क्या होगा, fourth option क्या हो जाएगा, यह clearly जो है, आप अगर देखो 165 के अंदर, तो clearly mention कर रखें, NCRT के अंदर statement, तो यहाँ पर चोथा option क्या हो जाएगा, अपना right हो जाएगा, ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं अपन, 166 के अंदर, if a deployed cell of an animal contain 2N number of chromosome in G1 phase, so what is the chromosome number in G2 phase, अगर किसी द्वी गुणित कोशिका में, गुण सुत्रों की संख्या G1 phase में 2N है, तो उसी कोशिका के G2 phase में, गुण सुत्रों की संख्या क्या होगी, तो अपन जानते हैं, अगर गुण सुत्रों की संख्या, deployed cell की बात हो रही है, तो 2N है, तो G1 phase के अंदर, आपके क्या रहेगा, गुण सुत्रों की संख्या 2N रहेगИ, क्लियर है याँ पे, हा änd़ा, तो G1 phase के अंदर, अगर 2N है, तो G2 phase के अंदर, गुण सुत्रों की संख्या, आपके क्या होगी, समान रहेगी, अब रही बात यहाँ पर जैसे अपन बात करें, कि भाई यह mitosis division है कि मियosis division है, तो भाई mitosis division में गुण सुत्रों के संगय समान रहेगी, लेकिन यहाँ पर मियosis के अंदर अगर अपन देखें, तो फिर आपके किस के अंदर आजाएगा फिर मेटाफेस के अंदर फिर आगया आएगा लेकिन G2 फेस तक तो गुण सुत्र की संक्या आपके क्या रहेगी समान ही रहेगी तो यहाँ पे जो 166 है उस 166 के अंदर जो एंसर चला जाएगा वो क्या होगा भाई 2N हो जाएगा, यहाँ पर मैं common बात कर रहा हूँ, G1 phase से लेकर के G2 phase तक, चाहे वो समसुत्री विभाजन हो, चाहे वो आपके क्या हो, अर्सुत्री विभाजन हो, ठीक है ना, तो उसके अंदर आपके क्या देखने को मिलेगा, गुण सुत्र के संग्या आपके कितनी रहेग NCRT के अंदर clearly mention भी कर रखा है, कि अगर G1 phase के अंदर, diploid cell के अंदर 2N है, तो उसके G2 phase में गुण सुत्र के संग्या क्या रहेगी, समान रहेगी, हाँ, DNA की संख्या जो है वो आपके अगर 2C है, तो आपके क्या हो जाएगी, 4C हो जाएगी, ठीक है, तो यहाँ पर first option क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा इसके अंदर, ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं, 166 के अंदर, which is the characteristics of diplotene, diplotene अवस्था का कौन सा लक्षन है, ठीक है न, अब देखो, यहाँ पर आप देखना कुछ statement दे रखे हैं, it can last for month or year in some invertebrates, देखो, यहाँ पर 1 कशेरुकी दे र हो जाएगा, काईज मेटा आर अपसेंट इन इट, काईज मेटा जो है, वो diplotene के अंदर आपके क्या होगा, देखने को मिलेगा, अपसेंट नहीं होगा, तो यह भी गलत है, it is recognized by its dissolution of the syneptonimal complex, तो yes, syneptonimal complex जो है, वो आपको यहाँ पर जो है, वो डिजोल होते हुए दिख ही देंगे, और crossing over अगर अपन देखें, ठीक है न, diplotene के अंदर, it can characteristics, तो crossing over जो है, वो आपके किस के अंदर हो गया, pacotene stays के अंदर, किस के अंदर हो गया, pacotene stays के अंदर हो गया, तो यहाँ पर option क्या चला जाएगा, third option क्या हो जाएगा, right हो जाएगा, ठीक है, आगे बढ में 168 की बात करते हैं, which of the following nitrogenous base is derived, निम्न में से कौन सा nitrogen, छार purine का व्यूत्पन है, तो purine देखो, DNA के अंदर, अगर अपन देखें, तो जो purine होते हैं, ठीक है, वो purine होते हैं, क्या, adenine और guineine होते हैं, और जो pyrimidine होते हैं, क्या होंगे, एक बार में लिख देता हूँ, purine जो है, वो तो क्या होंगे, adenine और guineine होंगे, और जो pyrimidine होंगे, वो क्या होंगे, cytosine, uracil और thymidine, तो यहां पर cytosine, uracil और thymidine जो है, वो दे रखा है, और वो किस से सम्बंदित है, pyrimidine से क्या है, सम्बंदित है, त तो गौाइनीन हो जाएगा, अपना, fourth option क्या हो जाएगा, right हो जाएगा, तो 168 के अंदर अपना जो answer हो जाएगा, वो 168 के अंदर क्या चला जाएगा, fourth option क्या हो जाएगा, right हो जाएगा, 169, अब देखो, enzyme divided how many classes, enzyme निम्न कितने वर्गों में विबाजित किये गए, तो clearly NCRT के अंदर mention कर रखा है जो enzyme होते हैं वो 6 class के अंदर क्या किये गए हैं वर्गी क्रत किये गए तो fourth option जो है वो 6 classes जो है हना enzyme वाले chapter के अंदर दे रखी है 169 के अंदर तो वो जो है वो आप अच्छे से याद कर लें जो 6 classes कौन सी है ठीक है आगे बड़े 170 अब देखो 170 अब यहाँ पर यह पुछा गया है कि in following diagram of lac operon identify ABC lac operon के दिये गए चित्र में A, B तता C को पहचानिये तो clearly mention कर रखा है NCRT के अंदर जो A होता है वो क्या बनाता है beta galactosidase B जो है वो क्या बनाता है permeage बनाता है और C ऑनाता है आपकe trans acetylase बनाता है तो beta galactosidase तो क्या करेगा कि जैसे यह E-coli है ठीक है तो इस E-coli के अंदर वो क्या करेगा जैसे ही lactose जैसे आएगा तो इस lactose को तोडने के लिए आपके कौन सा है beta galactosidase है इस cell membrane के थूँ या कोश का जिली के थूँ इसको परवेश कोन करवाएगा इसके लिए एक enzyme है जिसका नाम क्या है परमीज हो गया और transacetylase क्या करेगा जो एक सब्सक्राइब तो यहां पर अपना 170 है उससे 170 के अंदर जो एंसर हो क्या हो जाएगा थाड ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट हो जाएगा प्रूस के बाद में अपना आते हैं 173 दबल हेलिकल मोडल ऑफ डी एन ने वाज प्रपोस्ट बाइव वाट्सन इंट्री बैस्ट ओन वाट डाटा दे प्रोड्यूस दिस बोडल डी एने का द्वी कंडली नमूना वाट्सन तथा क्रिक ने किसके आकडों के अधार पर द्वारा प्रतिपादित किया था तो हाइबरडाइजिशन नहीं होगा डी एने सिक्वेंसिंग भी नहीं होगा संकरण नहीं होगा डी एने नुक्रमन नहीं होगा लेकिन यहां पर फ्रेंकलीन और विलकिन्स दो वेगयनिक थे जिनके पास में यह टेकनीक थी एक्स रे डिफ्रेक्शन तो इस टेकनीक के आधार पर ही इन्होंने जो है वो क्या दिया था डबल हैलिक्स मोडल जो है वो परतिपादित किया था ट्रांस्फॉर्मेशन भी नहीं होगा तो यहां पर एक सोगेतर की अगर अपन बात करें तो एक सोगेतर के अंदर अपना एंसर जो हो क्या चला जाएगा थार्ड ओप्शन क्लियरली मेंशन कर रखाएं सियार्टी के अंदर टेकनीक के बेस्ट पर ही जो है वो डिएने का डबल हैलिक्स मोडल जो है वो आपके दिया गया था तो यहां पे अगर अपन देखें तो अपना ओप्शन क्या होगा थार्ड ओप्शन क्या हो जाएगा राइट हो जाएगा ठीक है आगे बढ़े और आगे बढ़ते हैं एक सो बैतर के अंदर इन यू केरोटिक जीन एक सो बैतर की बात करें तो अपने इने एक सेकेंड हाँ in eukaryotic gene coding sequence are called eukaryotic gene में coding anukram कहलाता है हना तो coding sequence जो eukaryotic होता है introns जो होते हैं वो non-express होते हैं जबकि exons जो होते हैं वो expressed होते हैं और उन्हीं को अपन क्या बोलते हैं coding gene बोलते हैं क्या बोलते हैं coding anukram या coding sequence बोलते हैं eukaryotic के अंदर जो है कर दिया जाता है तो यहां पर जो X-zone है वो क्या होते हैं कोडिंग सिक्वेंस होते हैं regulatory sequence नहीं repetitive DNA यह भी नहीं होंगे यहां पर answer क्या जाएगा second option क्या हो जाएगा याद रखना है आपको X-zone जो होते हैं वो coding अनुक्रम होते हैं तो 172 की अगर अपन देखें, तो 172 के अंदर आपके आगे आएगा, second option right हो जाएगा, ठीक है, आगे बढ़ें अपन, 173 के अगर अपन बात करें, तो match the column, निम लिखित इस्तंब को सुमेलित कीजिए, तो अपने को यहां पर जो है, वो इस्तंब को क्या करना है, सुमेलित कर अब देखो यहां पर, NCRT के अंदर क्लिए लिमेंशन कर रखा है, कि भाई जो photolysis of water है, तो वो photolysis of water किसकी परजैनस में होता है, मेंगनीज, यहां पर MN plus 2 जो है, वो क्या होता है, काम में आता है, MN plus 2 क्या होगा, काम में आएगा, nitrogenase के लिए आपके क्या होता है, molybladinum, ठीक है, redox reaction की अगर अपन बात करें, तो redox reaction जिसमें oxidation भी होता है, reduction भी होता है, oxygen भी होता है, तो इसके लिए आपके कौन सा हो जाएगा, copper हो जाएगा, और biosynthesis of oxygen, तो biosynthesis of oxygen के लिए क्या रहेगा, zinc रहेगा, तो अब आप देख लो, यहां पे अगर अपन 173 की बात करें, तो A के अंदर क्या मिलान कर रहे है, आपके third सही बात है, B के अंदर क्या मिलान कर रहे है, चोथा नंबर सही बात है, C के अंदर क्या मिलान कर रहे है, आपके C के अंदर second option सही बात है, और D के अंदर first option, तो यहाँ पर क्या चला जाएगा second option क्या हो जाएगा राइट हो जाएगा आपको बिल्कुल straight forward जो है यह जो statement अच्छे से क्या करने है याद करने है ठीक है फिर उसके बाद में अपन देखते हैं क्या एक सो चोतर glycolysis, oxidative decarboxylation, krab cycle और ETS ठीक है glycolysis, oxygen decarboxylation, krab chakra और ETS है ना अब इन में से कितने जो process होते हैं वो mitochondria के अंदर होते हैं तो clearly mention कर रखा है glycolysis को छोड़ दो वो cytoplasmik के अंदर होगा इसके अलावाद जितने भी oxidative decarboxylation, krab cycle और ETS है यह कहाँ पर देखने को मिलेंगे mitochondria, कुछ जो है वो matrix में देखने को मिलेंगे और कुछ जो है inner mitochondrial जो membrane जिसको अपन क्या बोलते हैं, crystal इस तरीके से structure और इसके अंदर जो है वो यह वाली structure है इसमें आपको देखने को मिलेंगे, तो इस पे आपके क्या होंगे, इस तरीके से structure और यह matrix है इसमें, दोनों भा के अंदर जो है वो देखने को मिलेंगे, matrix में भी देखने को मिलेंगे और crystal structure पे भी देखने को मिलेंगे, यहाँ पर एक, दो और तीन, तो एक सो चोहतर के अंदर जो अपना option जाएगा, वो क्या चला जाएगा, तीन, ठीक है, next, एक सो पिछेतर की बात करें, ठीक है, diffusion, यहाँ पर देखना आप, diffusion, facilitated diffusion, osmosis, imbibition, viseran, सुसाध्य viseran, परासरण और अंत्रचूशन, अब इन में से कितने process जो passively perform होते हैं, यह निश्करी रूप से क्या होते हैं, देखने को मिलते हैं, तो सीधी सी बात है, यह सारे क्या सारे किसके हैं, passive transportation के है, चाहे वो diffusion हो, चाहे वो facilitated diffusion हो, चाहे वो osmosis हो, चाहे वो आपके क्या हो, imbibition हो, इसलिए यहाँ पर 145 के अंदर जो answer आएगा, 4 ही आ जाएगे, मतलब यहाँ पर अपना option क्या चला जाएगा, बिलकुल जो concept based जो है, वो आपको paper देखने को मिल र जा रहा है, और आपने जो है, यह 100% यह question जो है, वो write किया है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अपन, 176 के अंदर, ठीक है, mycorrhiza helping pinus plant, pinus में कवक मूल सहायक होता है, ठीक है ना, तो water absorption बिलकुल सही बात है, mineral absorption बिलकुल सही बात है, food translocation नहीं होगा, अब first और second है तो fourth option चला जाएगा, pinus की जो root होती है ना, उस root के अंदर यह कवक देखने को मिलेगा ही मिलेगा, अगर pinus का जो बीज है, वो बीज अगर अंकुरित हो गया, तो फिर आगे वो व्रदी नहीं कर पाएगा, जब तक उसके साथ में fungus या कवक सही जीवी संबंध के रूप में देखने क को नहीं मिलता, इसलिए यहाँ पे 176 के अंदर अपना क्या चला जाएगा, 4th option क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, फिर अपना आगे बढ़ते हैं, 177 के अंदर, ठीक है, match the compound given column first with the number of carbon atom present in them, which are listed under column first, है न, यहाँ पे कुछ जो है, वो दे रखे हैं, और यह बच्चों बहुत ही important और बहुत ही महत्वपून जो है, वो cycle है, जिसका नाम है crab cycle, अब इस crab cycle में अपने को हर एक compound के carbon number भी जो क्या करने हैं, याद रखने दिमाग के अंदर, फीड कर लेने हैं, तो अब आप देखो, यहाँ पे देखते हैं, oxaloacetate, है न, तो अपन जानते हैं, कि ज स्टार्ट होता है, oxaloacetate होता है, प्लस यहाँ पे जो है, वो क्या react करता है, acetalcoate, तो यह oxaloacetate कितना होता है, four carbon होता है, और यह कितना होता है, two carbon structure होता है, होता है गी नहीं होता, ठीक है, आगी बास समझे, तो oxaloacetate जो है, या oxaloacetic, या acid भी बोल सकते हो आप, तो यह कि कितने carbon structure है four carbon structure है ये लो फोस्फोग्लाइसरेड ये तीन carbon glycolysis के अंदर बनता है 3PGAL हना 3PGAL होता है ये कितने होती है तीन carbon structure होता है citric acid की अगर अपन बात करें तो citric acid जो होता है वो क्या होता है आपके oxaloacetic acid से acetalco enzyme जब react करता तो क्या करता है citric acid क्या करता है पोर्मेशन करता है तो ये कितने carbon structure हो गए 6 carbon structure हो गए और alpha keto gluten which एक है वापके कितना है 5 carbon जो है वापके structure हो गया ये लो अब देखो इसके अंदर क्या मेंच कर रहा है एक अंदर तो इसका answer क्या जाएगा, 177 के अंदर आपके क्या हो जाएगा, second option क्या हो जाएगा, right हो जाएगा, ठीक है, है ना, मिलकुल याद रखने हैं आपको, 178, अब देखो, RQ of यहाँ पे जो दे रखा है, उसी को अपन देख रहे हैं, ठीक है, RQ of यह सुत्र है किसका, try-pamitine का, किसका सुत्र है, try-pamitine का सुत्र है, ठीक है, तो try-pamitine में अपन जानते हैं, जैसे NCRT के अंदर दे भी रखा है, ठीक है ना, तो जो fats होते हैं, उनका जो RQ होता है, respiratory equivalent जो होता है, श्वशन गुणांक जो होता है, वो हमेशा एक से क्या होता है, कम होता है, एक glucose का होगा एक से ज्यादा जो है, वो acid का रहेगा, ठीक है ना, एक से ज्यादा, और यहाँ पे 0.7 है, और यह भी ज्यादा है, तो यहाँ पे option क्या जाएगा, 178 के अंदर अगर अपन बात करें, तो option क्या चला जाएगा, third option क्या हो जाएगा, clearly NCRT के अंदर mention कर रखा है, ठीक है, आगे बढ़ गए, अपन 179, अब देखो, primary CO2, primary CO2 acceptor in C3 plant, C3 पातपों में पर्थम CO2 ग्राई होता है, देखो, पैब जो होता है, वो C4 plant के अंदर होता है, ठीक है न, पैब जो हता है, वो क्या होता है, C4 plant के अंदर होता है, ठीक है, और अपन oxaloacetic acid की बात करें तो यह न को मिलेगा, जिससे वो oxaloacetate जो है, वो आपके जो चार कारवन अभी अपन ने बात किया था, वो acetalcoe के साथ में अभी एकरिया करता है, तो पैब जो है, वो नहीं होगा, ठीक है, आर यूवीप, राइबलोस बिस फोस्फेट यह राइबलोस 155 फोस्फेट, यह 5 कारवन स structure होंगे, तीन कारवन जिसका नाम क्या रहेगा, PGA, क्या नाम रहेगा, मैलिक एसीड होगा नहीं, तो यहाँ पर answer क्या चला जाएगा, 179 का आपके answer क्या हो जाएगा, third option क्या हो जाएगा, right हो जाएगा, ठीक है, फिर उसके बाद में अपन आगे बढ़ते हैं, अब देखो, यहाँ पर, given graph, ठीक है, given graph, ठीक है, graph दे रखा है, एक graph दे रखा है, और उसमें यह पुछा गया है कि A, B, C, और यहाँ पर दे रखा है, एक तो size, और A क्या दे रखा है, time, तो time के respect में जो है, वो size जो होते है, जो growth जो है, वो growth किस तरीके से दिखाई देग की, तो clearly mention कर रखा है, इंसी R2 के अंदर is phase को अपन क्या बोलते है, lag phase, हएना, क्या बोलते है lag phase और इस phase को अपन, ex-potential phase, क्या बोलेंगे, ex-potential phase, और this phase को अपन क्या बोलेंगे, stationary phase, क्योंकि, जैसे-जैसे कोशिका यह cells जो है, वृद्धि करती है, तो वृद्धि करने के स साथ-साथ उनकी संख्या में बढ़ोतरी होती है लेकिन अप्टू ए लिमिट एक समयावदी तक ही है ना साइज बढ़ेगी फिर उसके बाद में क्या हो जाएगी बिल्कुल स्टेबल हो जाएगी स्थेरे हो जाएगी अब देखो यहां पर एक अपने का है क्या स्टेशनरी तो स्टेशनरी फेज यह रहा ठीक है बी को अपने का है क्या मतलब फस्ट को लेक फेज और इसको क्या का अपने एक्स पोटेंशियल फेज है तो यहां पर अपना जो एंसर है एक सुसी के अंदर जो है वो क्या चला जाएगा सेकिन अब आप देख सकते इसके अंदर स्टे ठीक है बोल्टिंग में प्रमोट बाए बोल्टिंग प्रेरित की जाती है देखो बोल्टिंग किसके द्वारा प्रमोट की जाती अब यह के द्वारा नहीं साइटोकाइनिन के द्वारा नहीं आई एके द्वारा नहीं होती है किसके द्वारा होती है जिब्रेलीन के द्व होते हैं वह क्या होते हैं संग नित करने के लिए किया जाता है उप्योग किया जाता है टो यहाँ पर अपना option जैसी के अंदर clearly mention कर रखा है ठीक है आगे बड़े और आगे अपने देखते देखो the given figure show development of an embryo that undergoes two phases A and B select the correct option regarding दिया गया चित्र भृून के परिवर्दन जो दो प्रावस्था A और B में दिया गया अब देखो इसके अंदर अपने को पैचान है कि इसके अंदर कौन सी phase है तो मैं आपको बता दूँ ये जो phase है first वाली ठीक है और ये जो phase है B है ना NCRT के अंदर clearly जो है वो इसका जो है वो diagram mention कर रखा है तो ये phase किसको परदशित करती है geometric phase अब इसका मतलब क्या है इसका मतलब ये ये कि जो कोशिका परदशित हो रही है। अब इसमें से क्या होगा कि ये वाली जो dark कोशिकाए हैं ठीक है ना ये आपके क्या होगी तो इसका अपना एंसर जाएगा वो क्या चला जाएगा फर्स्ट ऑप्शन और इसमें मेच नहीं कर रहा है तो इसका अपना 182 के अंदर जो एंसर जाएगा वो क्या चला जाएगा फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट हो जाएगा फिर उसके बाद में अपना आगे बढ़ते हैं 183 के अंदर Read the following statement निम्न लिकित कतनों को पढ़िए अब इसमें कुछ statement पढ़ने अपने को Asexual reproduction occur without fusion of gamits बिल्कुल सही बात है जो एलेंगिक जनन होता है वो बिना युगमक salient द्वारा होता है Sexual reproduction involve only male gamit लेंगिक जनन में केवल नर युगमक संबलित होते हैं नर्व मादा दोनों युगमक क्या होते हैं संबलित होते हैं गलत बात है यह Conidia structure present in Hydra Hydra के अंदर Conidia सरचना पाई जाते हैं नहीं Conidia structure पाई जाती है किसके अंदर आपके fungus के अंदर पाई जाती है Aspergillus के अंदर पाई जाती है Agaricus के अंदर पाई जाती है ठीक है ना तो वो भी नहीं होगा आदेकिर मेद यह को पूरा जाएगी स्पॉंजर के अंदर देखने को मिलेगी पोरिफेरा जो है इस्वें 31 वो क्या हो जाएगा राइट हो जाएगा और सारे क्या है गलत है फिर उसके बाद में आगे बढ़ते हैं कि 184 रमेश चंद्र डागर हैस क्रियेटिड रमेश चंद्र डागर ने गठित किया था देखो क्लियरली मेंशन कर रखा अंदर उन्होंने जो है वो क्या बनाया था हर्याना किसान वेलफेर क्लब बनाया था क्योंकि हर्याना से बिलोंग कर रहे थे तो इन्होंने जो हर्याना किसान क्लब वेलफेर बनाया था Central Pollution Control जो बोर्ड है है ना वो नहीं है यह कहता है कि 2.5 2.5 माइक्रो मीटर से कम साइज वाले जो पार्टिकल्स है वो अपने श्वशन तंत्री के लिए रेस्पारेटी सिस्टम के लिए क्या होते हैं हामफुल होते हैं तो यह नहीं है जोइंट फोरेस्ट मेनेजबेंट भी नहीं होगा ठीक है और फ्रेंड्स ओफ आर्क्टा मार्स भी नहीं होगा फॉर्म जिसको अपन बोलते हैं ठीक है तो इसके रेस्पेक्ट में जो अपना एंसर जाएगा 144 के अंदर इसको अधर क्या हो जाएगा भाई सैकंड ऑप्षिन क्या हो जाएगा राइट हो जाएगा ठीक है आगे बढ़ते कि 1685 के अंदर है अब देखो instead Preston कर दो is state में गिलो डाइग्राम निमलिकित कि अंदर जो कुछ कथन दीए अब पहले तो आप यह जो डाइग्राम है वो किसको इंडिकेट कर रहा है clearly जो है वो mention है NCRT के अंदर जो electrostatic precipitator है ठीक है ना तो उसके अंदर यह दिया गया है ठीक है इट परजेंट टो एन electrostatic precipitator बिल्कुल सही बात है यह वेद्यूत अवशेपी को परदशित करता है बिल्कुल सही बात है electrode wire of such device are maintained and very high voltage बिल्कुल सही बात है थाउजेंड्स के अंदर आपके क्या किया जाता है इसको maintain किया जाता है और इसके चारों तरफ जो dust particle है उसके थ्रू क्या बनाए जाता है जो है क्या बनाए जाएगा एक सरचना Corona जो सरचना है उसका निर्मान किया जाएगा ठीक है इट यूस्ट तू रिमूव दा यह होता है स्क्रबर का काम होता है यह electrostatic precipitator का काम नहीं होता है तो यह सही है यह भी सही है the velocity of air between the plates always kept low इसमें प्लेट के मद्य वायूव एक सदेव क्या रखा जाता है धीमा रखा जाता है लो रखा जाता है कम रखा जाता है इससे वह आसानी से जैसे dust particle यहां से जाए तो यहां पर क्या किया जाएगा positive charge जो है आवेशित कर दिया जाएगा और यह positive charge क्या करेंगे इससे dust के particle जो रिडात्मक आवेशित है या negatively charged है इसके साथ में क्या हो जाएंगे चिपक जाएंगे और dust particle settle down हो जाएंगे और air जो होती है वो दीरे दीरे यहां से क्या हो जाएगी filter हो जाएगी यह बोलना भी बिलकुल सही बात है तो correct statement अपने से पुछ है यहां पर first हो जाएगा और B हो जाएगा और क्या हो जाएगा आपके D हो जाएगा तो यहां पर 185 के अंदर अपना जो answer जाएगा वो answer क्या चला जाएगा भाई 185 के अंदर first option क्या हो जाएगा right हो जाएगा क्योंकि यहां पर A, B और D, C नहीं होगा वो किसके लिए होगा scrubber के लिए होगा ठीक है फिर उसके बाद में आपा जाओ next 186 की बात करें अब देखो given below is the diagram of filamentous blue green algae in which of the following option two part labeled as A and B are correctly identified नीचे दिये गए चित्र में नीली हरी शेवाल का आरेक है निम्न में से किस विकल्प में यह label किया गया है तो clearly mention कर रख है यह किसका उदारन है आपके साइनो बैक्टीरिया का किसका उदारन हो जाएगा साइनो बैक्टीरिया का उदारन जाएगा यह BGA blue green algae का उदारन जाएगा इसमें से जो first है वो तो म्यूसिली जीडियस शीट को क्या करेगा रिपर्जेंट करेगा तो म्यूसिली जीडियस एक रिस्पेक्ट में कौन सा है वाई यह भी है तो इसका मतलब यहां पर आप यह देखो यह नहीं होगा यह यह नहीं होगा बात कित अब बीसेकेंड और साइनो बेक्टेरिया सभी जीवानू से संबंदिते नहीं है किसके संबंद्ध में रखा है हेट्रोसिस्ट आफे नॉस्टो तो अपना option क्या चला जाएगा second option क्या हो जाएगा प्राइट है और जए हैट्रोशिस्ट क्या करती नायट्रोजन इसस्थीर करन या नायट्रोजन फिक्ष इसे क्या करती है विदेखने को मिलता तो यहाँ पर option क्या फेल सेकिंड जाएगा इसके इनतर फिर आगे वरते अपन के एक सो सथाइशी वीच एक सेटन डिंच to produce 25 10 of protein hana ncrd me clearly mention karukha hai no doubt spirulina करता है but 25 10 जो है वो protein कौन produce करेगा methylophilis methylotropes यह भी करेगा but 25 10 के respect में spirulina नहीं होगा chlorella के respect में और methaino vector जो है methyl vector वो भी नहीं होगा तो यहां पर answer क्या चला जाएगा यह इतना जो है वो protein क्या करता है produce करता है तो 187 वे जो एंसर है वो क्या हो गया फॉर्ट ऑप्शन हो गया ठीक है पिर आगे बढ़ें आगे बढ़ते हैं विच मिसमेच हाइब्रिड वेराइटी फोर देयर डिजीज रेजिस्टेंट निम्न में से कौन सी संकृत प्रजाती उसकी रोग परती रोदक्ता के साथ सही नहीं है देखो पूसा सुरनिम बिल्कुल सही बात है ठीक है पूसा कोमल हिमगीरी और पूसा सदाबार तो जो पूसा सदाबार ये भी सही बात है लीफ एंड स्टीप रस डिजीज है बट पूसा कोमल से समंदी जो है वो ये नहीं देखने को मिलेगा ठीक है ना ये नहीं होगा तो second option इसका क्या हो जाएगा wrong हो जाएगा तो यहां पर option क्या जला जाएगा second option क्या हो जाएगा गलत हो गया इसमें mismatch पुछ है अपने से ठीक है अब आगे बढ़ते हैं अब देखो which of the following palindromic sequence is recognized by echo our first palindromic sequence का मतलब क्या होता है कि जिसको अगर आप three to five read करो तब भी और इधर से three to five read करो तब भी same pronunciation आए हाना जैसे example दे भी रखा है NCRT के अंदर Malayalam तो Malayalam को आप starting से end read करो या end से starting में read करो उच्छारण जो है pronunciation एक यान है तो यहां पर आप देखिएगा इको आर्फरस्ट का होता है गार टी से याद रख लो जी ए ए टी टी सी ठीक ना च्छे नाइट्रोजन क्रम होते हैं तो यह हमेशा यहीं पर कट करता है NCRT के अंदर clearly mention भी कर रखा है ठीक ना तो यहां पर अपना option क्या चला जाएगा 189 के अंदर जो है वो option क्या जाएगा फास्ट option आजएगा और को देखने की दूरत नहीं है अब मैं आपको यह चीज़ बता रहा हूं हाना आप बिल्कुल दिहान से गोड़ से सुने अब मैंने second, third or fourth option क्यों नहीं देखा क्योंकि अब देखो fourth option है तो उसमें एक ही या तो 189 के अंदर जो है वो आपके कहा जाएगा first option आजएगा ठीक है हाँ cry endotoxin obtained from bacillus thrygenesis are effectively against cry endotoxin जो bacillus thrygenesis से प्राप्त किया जाता है किसके प्रती प्रभावशल यह होता है देखो यहाँ पे insect आते हैं क्या आएंगे insect ने birds आएंगे इनने fish आएगा ने reptiles आएगा क्या आएंगे insect आएंगे insect baby आपके क्या होता है lepidopteron, coliopteron और diptera यह तीन insect के जो है वो आपके variety है उसके अंदर आपको देखने को यह मिलेंगे तो उसके against जो होता है यह क्या करता है कार यह करता है तो इसलिए यहाँ पे बिल्कुल आप याद रखें 190 के अंदर जो अपना option क्या जाला जाएगा first option right हो जाएगा ठीक है आगे बड़े 101 इंसरस्टेशनल inactivation is related to निवेशी निश्क्रेंड किससे सम्मधित है तो अब यहाँ पे देखिएगा कि जैसे मैं कहता हूं इसको मैं थोड़ा सापको बता देता हूं कि यहाँ पर एक जीन है यहाँ पर भी एक जीन है यहाँ पर हो गया आपका tetracycline resistant और यहाँ पर क्या हो गया एंफिसलीन resistant तो अब इसके अंदर मैं जो है कोई भी desirable जैसे यह कोई segment है इसको क्या कर रहा हूं add कर रहा हूं ठीक ना तो इस segment को मैंने add किया तो मेरे add नहीं किया है और एक बार test कब करूँगा जब मैंने इसके अंदर क्या कर दिया है add कर दिया गया है तो add करने के बाद करने से पहले मैं जो है दोनों ही case में जो है वो emphysilin से इसको treat करूँगा तो अगर मैं यह कहूं कि यह अगर emphysilin से treat किया गया और यह nest नहीं हुआ destroy नहीं हुआ इसका मतलब recombination की process नहीं हुई है और अगर यह destroy हो गए इसका मतलब recombination की process हो गई है तो इसके लिए term किया जाता है selection of recombinant आप यह पहचान पाओगे कि जो पुनर योजन का जो चुनाव है वो किस तरीके से किया जाए कौन सी विदीद्वारा incertational inactivation तो यहाँ पर option क्या जाएगा बच्चो फॉर्थ option आ जाएगा है ना बिल्कुल concept based जो है वो आपके question है incertational inactivation चौथा option आ जाएगा आगे बड़े एक सो बराण में ठीक है बच्चो एक सो बराण में number question which method can help direct pathogen in the liberty in early stage कौन सी विदी परियोक शाला में रोक कारग को प्रारंबी कवस्ता में पहचानने में मदद करेगी तो ncrd में clearly mention कर रखा है recombinant dna technology भी करेगी enzyme linked immunosorbent assay जो है वो भी करेगा और PCR polymerase chain reaction उसमें अगर अगर अपने पास में एक भी अगर dna हो तो उसकी अपन प्रतिकरती या जो copies है वो तयार कर सकते हैं और more than one option तो अपना right option क्या हो जाएगा fourth option तो एक सो बराण में के अंदर अपना जो answer जाएगा हो क्या चला जाएगा चोथा चला जाएगा ठीक है फिर उसके बाद में अगला अपन बढ़ते हैं एक सो तराण में की तरफ हाव मैनी statement एक सेकेंड हाव मैनी statement are correct कितने कथन सही है देखो गोजे जर्नलाइज इस अबाउट competition तो गोजे की सामा नयावदारन पर्टिस परदास संबंधिता बिल्कुल है इन्होंने यह बताया था कि अगर किसी भी आवास के अंदर कोई भी organism अगर परजेंट होता है तो वो दो condition में जीवित रह सकता है अगर एक ही जाती के संबंधित जो जीव है या तो उनके बीच में competition हो तो जो ज़्यादा आपके बलशाली होता है चाहिए वो आपके अंतरा जाती हो चाहिए अंत्य जाती हो बलशाली होता है तो वो आपके वहां पर जीच जाएगा या फिर अपना जो बोजन का जो श्रोथ है जो food source है वो ही क्या कर ले change कर ले तो इन्होंने एक बिलकुल तो एक अवधाना जो है वो बताई थी तो यह बिलकुल सही बात है इंट्रे स्पेसिफिक कॉंपेटिशन इस पोटेंड पोर्स फॉर और्गेनिक इविलोशन बिलकुल सही बात है जो इंट्रे स्पेसिफिक है उसमें जैसे आपके परतिस परदा होगी अब इसमें से जितेगा तो वो ज्यादा से ज्यादा क्या करेगा मैटिंग मैंक रेफ्रोडब्स ँन करेगा री-्प्रडρη्चं करने से उसके दोरा जो नहीं प्रोजेह डेवलप कि जाए जैगी या न्यूज आफम्परींग डेवलप किया जाएगा उसमें वह लक्षन जो है इस्व्भ दोनों के association से बनता है प्रीडेशन इसे content of energy flow बिलकुल परभक्षन उर्जा प्रवाका साधन करते हैं तो प्रीडेशन और परभक्षी और परभक्षन परभक्षी और परभक्षन तो यह क्या करते हैं आपके उर्जा का क्या करते हैं संचरन करते हैं तो बिलकुल जो है वह आ option आजाएगा इसके इंदर कि उसके बाद में 104 में की बात करें देखो दा चेंज इन population size at a given time interval T is represented by following equation यहां पर कुछ equation दे रखी एंसरी बेस्ट यहां पर पुछा गया IBD क्या है तो आई आपको बता दू क्या है immigration है ना क्या हुजाएगा immigration clearly mention कर रखा है यह एक टी टाइम पर जो है एक population थी अब population बढ़ेगी कैसे बढ़ेगी कि अगर अगर अपन कहें कि जैसे birth rate जनमदर है और अगर कोई जीव जो है वह पारी तंत्र के अंदर क्या कर रहा है प्रवेश कर रहा है दूसरा जो मृत्य उदर है और उस पारी तंत्र को छोड़ कर कि वह दूसरी जगह दार है जैसे अपन फॉर एक्जामपल यहां से बाहर विदेश में जाते हैं तो अपन क्या बूलेंगे सब इसागा birth rate ठीक है न तो यह भी आपके क्या हो जाएगा natality और यह क्या हो जाएगी आपके mortality क्या हो जाएगे आपके natality और mortality जो है वापके देखने को इसके अंदर मिलेगा डीफोर क्या हो जाएगा मोटलिटी जाएगा तो 194 का जो एंसर आएगा वह आपकी क्या जाएगा सेकंड ऑप्शन आ जाएगा इसके अंदर ठीक है क्लियरली मेंशन कर रखाएं सी आइटी के अंदर कि फिर उसके बाद में आगे बड़े अपन एक सो पिचान में के अंदर identify the correct match from following column first or second यहां पर कुछ है वह मिलान करने को बोले गए अब यूरो थर्मल जो होते हैं वह एक हाई रेंज को क्या कर सकता है टोल रेट कर सकता है तो यहां पर आबल टो टौल्रेट वाइड रेंज of temperature यूरो थर्मल यह जाएगा च्टेन संचेर तो वह एक है कर सकते हैं तो इसका option ही जा एगा काउन फोर्मर जो पर पूइचर को पसकित्याटि जेसे हैं चेंज कर लेते हैं और दाइप ज जैसे फंगी या कुछ फाइटो प्लैंक्टॉंस वगरा जो होते हैं वो क्या करते हैं निश्क्री हो जाते हैं परतिकूल परिस्तितियों में स्टेज ओफ सस्पेंडेड डेवलप्मेंट इलंबित परिवर्दन की एक अवस्ता है तो यहां पर आप देखना एक सोपिचाड में कि अगर अपन बात करें तो कौन सा जो है वो ए जो है वो डी मिलान कर रहा है डी है क्या इसके अsllagen ऑब दे क्या तेला जाएगा एक सो पिचांड में के अंदर क्या हो जाएगा फिर उसके बाद में आगे बड़े बिल्कुल एक सीनुन निकानि कानी के रेट इट विच विच सोलर एनर्जी स्ट्रेब्ड टू प्रोड़क्टिविटी स्नोन ऐस वहे दर जिस पर शोर अपाद रहता है तूँ ग्रेंज की जाती है कहा जाता है देखो क्लिर लिए दे रखा है कि कोई भी plant उते हैं या जो producers होते हें क्या करते हैं निर्मान करते हैं अब इस गरोस productivity में से वो कुछ मात्रा जो है वो शोर्शन के लिए कामें ले लेते हैं तो इसको प्रोड küні जा एक हो जाएगा अगर आपके कॉंसेफ्ट क्लियर है तो आप बिलकूल इसको जो है इसके अंदर है ना अब देखो आगे विच इस नोट पार्ट ऑफ एकसी टू कंजर्वेशन कौन सा कंजर्वेशन का पार्ट नहीं है बाही इस्तानिय का मतलब क्या होता है किसी भी जीव को यह किसी भी और्गेनिज्म को उसके प्राकरतिक आवास से निकाल करके उसको कृति निकल कड देन निश्यत रूप से अपन बोटनिकल गडन बनाते जिसमें आतन जो पादब जो होते हूं का क्या क्या जाता है अध्यने क्या जाता है तो बिल्कुल सभी बात है टीशू कलचर भी आपके रहें इसथाने एक इसीट्व का उधारन है लेकिन आपके लिज्व to conservation के respect में not नहीं होना क्या चला जाएगा और तो उप्षिन क्या हो जाएगा राइट हो जाएगा इसके अदर ठीक है अब आगे बढ़ते हैं एक सो ठ्याड में और वो क्या है इन species area relationship on a logarithm जाती है च्छतर संबन में लगू गुनक है ना तो इसमें आपको पता है कि इस तरीके से जो है वो आपके दे रखा है ठीक है ये species richness दे रखी है और ये जो है वो आपके क्या दे रखा है area दे रखा है अब इसमें दो ग्राफ दे रखे हैं इस तरीके से ठीक है और इ ये graph तो किसा रहेगा rectangular hyperbola लेकिन आप याद रखें यहां पे जो log scale है इस log scale पे जो हमेशा ही log scale पे कैसी आएगी बिल्कुल straight line जो है वो आपके आएगी इसका answer क्या जाएगा straight line मतलब इसका क्या हो जाएगा जैसे इसमें ये बोला गया है इस परियोग के अंदर ये बोला इसमें आप hyperbola ना करें क्यों ना करें क्योंकि यहां पर दे रखा लोगर्थम scale पे क्या आएगा NCRT के अंदर clearly mention कर रखा है कि जो लोगर्थम scale पे होता है वो क्या होता है बिल्कुल straight line होती है पर उसके बाद में एक सो निन्याड में the cell of tapitum poses and generally have condition देखो tapitum की जो कोश्का होती है वो आप अच्छे से समझ ले उसके अंदर dense cytoplasma बिल्कुल tick around point पे क्योंकि NCRT के अंदर clearly statement दे रखा है है ना तो dense cytoplasma होता है और more than one nucleus होता है अब आपको और देखने की जूरत ही नहीं होगा इसके अंदर light नहीं होता है यह भी नहीं होगा और यह भी नहीं होगा और यह भी नहीं होगा और यह भी नहीं होगा तो राइट हो जाएगा तो एक सो निन्याड में का जो एंसर कहा जाएगा थार्ड ओप्शन ठीक है फिर अपना आगे बढ़ते हैं लास्ट क्रिश्चन पर कोली अप्टाइल एंड कोली और राइजा और प्रोटेक्टिव शीट कवरिंग एंड रिस्पेक्टिवली कोली अप नो देखो सीदी सी बात आपको इस तरीके से के डायगराम अपने देख रखा है इस तरीके से और इस तरीके से बता रखा है कैना मोनो toss का यह आम इस को बोलते हैं अगर ऑनने इसको में कोली ऑप्रोप्रै और क्या बहुतुंचिछित करने के लिए और रेडिकल को सुरक्षित करने के लिए क्या कहलाता है बिल्कुल NCRT के अंदर जो यह वह आपके क्या है mention कर रखा है अब देखो प्लिम्यूल होगा लेकिन एपिकोटाइल एपिकोटाइल जो है वो आपके नो डाउट किसका भाग होगा प्लिम्यूल का ही भाग हो यह आगे चल करके शूट निर्माण में जो है वो भागीदारी निवाएगा लेकिन यहाँ पर यह नहीं है रेडि निभाएगा तो यह भी नहीं होगा तो टू हंड्रेड का जो एंसर आएगा वो क्या जाएगा स्टूडेंट थार्ड ऑप्शन आजाएगा आई बास समझ में है ना इस तरीके से अपने सारे क्विश्चिन जो है वो सौल किये हैं ठीक है और यह सारे के सारे जो हैं वह एं अगर मैं आपसे कहूं कि आपको बिल्कुल जम के जितना भी टाइम बचा है अब ठीक है बिल्कुल जम के मैंनत करनी हैं और सारे एपिसोड जो धंगल की हैं वह यहां पर आपको देखने हैं है ना और जो भी मिस्टेक रहती है वह आप यहां पर क्लियर कर ले ठीक है बैस बेस्ट ओफ लव